Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 7th history का चैप्टर। चैप्टर है rulers and buildings. जी हां, आप सोच रहे होंगे सर इतने मुस्कुरा क्यों रहे हैं, तो मुस्कुराहट के पीछे का कारण ही ये चैप्टर है। क्यों? देखो, class 7th के जो बच्चे हैं उन्हें तो रेगुलर कोर्सेज में अपना चैप्टर पढ़ना ही इंपॉर्टेंट है, बाकी जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैप्टर आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आर्ट एंड कल्चर वाला जो सिरदर्द है ना, तो सिरदर्द के लिए आपको एक टैबलेट मिलने वाली है यहाँ पे, मतलब इससे आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। मैं पूरे एफर्ट्स लगाऊंगा कि दोनों चीजों को बैलेंस करके पढ़े हम और अच्छे से पढ़े। क्लियर? ncert के पर्सपेक्टिव से आर्ट एंड कल्चर के लिए ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब 7th वाले बच्चे सुनो, इस चैप्टर में आपको बहुत सारी अच्छी चीजें जानने को मिलेगी। क्या कि अभी तक आप हिस्ट्री, इसके पिताजी, इसके बेटे, ये सब कुछ पढ़ते आए थे ना, तो अगर उससे बोर हो गए तो थोड़ा सा अब आपको अलग चीजें जानने को मिलेगी। अब आपको बिल्डिंग्स के बारे में जानने को मिलेगा, अब आपको जानने को मिलेगा कि किस तरह से किस राजा ने कौन सी बिल्डिंग बनवाई, क्यों बनवाई, ये सारा सब कुछ। तो इसमें हिस्ट्री का एक थोड़ा सा अलग फेज देखने को मिलेगा। बिलीव मी, मजा आएगा सभी को। ठीक है, तो अब देखो, पहला video lecture basic introductory video lecture है। चैप्टर की थीम समझाऊंगा, कुछ इश्यूज है जो आपकी बुक में है, कुछ टॉपिक्स हैं वो समझाऊंगा और आपको बताऊंगा कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जैसे अभी तक हम जितने चैप्टर्स पढ़ते हैं, उत-, अ, अभी तक जैसे जो हमने 4 चैप्टर कंप्लीट करे हैं, तो उसी हिसाब से हम रखने वाले हैं इस चैप्टर को भी। सारे टॉपिक्स को वन बाय वन कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ेंगे, मजे से पढ़ेंगे। फाइन। देखिए, तो सबसे पहले क्या है, understand the theme of the chapter. क्या है? Rulers and buildings. अब देखो, दोनों चीजों को अगर अलग-अलग देखें तो आप मिडिवल हिस्ट्री की बात करते हो पूरी, तो हमने मिडिवल हिस्ट्री में जैसे चैप्टर 2 में क्या पढ़ा था, मतलब जो चैप्टर 2 हमने देखा था न्यू किंग्स एंड किंगडम्स वाला, तो उसमें हमने देखा समझा कि किस तरह से साउथ इंडिया में चोलास वगैरह का एम्पायर फ्लरिश हुआ। ठीक है, फिर, अ, चैप्टर 3 में हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ा। तो हम क्या कर रहे हैं, मिडिवल हिस्ट्री में हम अर्ली मिडिवल हिस्ट्री को पढ़ रहे हैं, फिर दिल्ली सुल्तान्स आ गए, फिर दिल्ली सुल्तान्स के बाद में हमने अभी मुगल एम्पायर पढ़ा पिछले चैप्टर में। अब अगर आप देखोगे तो आपने क्या कर दिया, एक बड़ा पीरियड, मतलब मुगल एम्पायर 1857 तक ही चलता रहा ना, तो आपने पूरा का पूरा मिडिवल, अ, हिस्ट्री जो है, मिडिवल हिस्ट्री के rulers को देख लिया। तो ये वाला पार्ट आप पढ़ चुके हो, ये वाला पार्ट आप पढ़ चुके हो, समझ चुके हो। ठीक है, मिडिवल हिस्ट्री आप पढ़ चुके हो, समझ चुके हो। आगे ना यहां तक ध्यान रहेगा। अब क्या है, बिल्डिंग्स। तो ये जो rulers आए थे इन्होंने सिर्फ मारकाट नहीं करी थी, मतलब इसको हराया उसको जीता, ये सब कुछ के अलावा भी क्या किया था, कुछ कंस्ट्रक्शन करवाए होंगे। ठीक, अब क्या बचा है, तो अब आपने उनकी लड़ाइयां देख ली है, किसके बेटे कौन थे, किसने किसको हराया, वो सब कुछ देख लिया है। अब जरा देखते हैं कि जब वो रूल कर रहे थे तब क्या किया उन्होंने, बिल्डिंग्स बनाई नहीं बनाई, बनाई तो कैसी बनाई, क्या हमारे यहां के पहले के कल्चर में और बाद में क्या डिफरेंस आया। आप देखेंगे कि जो अर्ली मिडेवल rulers थे, चोला एम्पायर, ठीक है, राजा राजा राजेंद्र, ये लोग जो थे, तो इन लोगों का बिल्डिंग बनाने का तरीका कैसे अलग था मुगल्स से, मुगल्स ने क्या नया लाया जो दिल्ली सल्तनत से अलग था। तो वो इंटर रिलेशन जो है ना, पूरी हिस्ट्री जो पढ़ी ना अभी तक, उसके बीच में इंटर रिलेशन करना है आपको। ये चैप्टर की थीम है, सिंपल सी, आया समझ में? ठीक है, तो ये चैप्टर की थीम होने वाली। तो हम क्या करेंगे, rulers और rulers के द्वारा जो बिल्डिंग, ठीक है, जो कंस्ट्रक्शन वर्क किया गया उसे देखेंगे। तो हिस्ट्री एंड इट्स सिग्निफिकेंस, और ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आप बोलोगे सर उन्होंने बनाया, वो चले गए, आधी बिल्डिंगें चली गई है, अब हमें क्यों सिरदर्द दे रहे हो? तो इसके सिग्निफिकेंस समझो। देखो सिग्निफिकेंस क्या है कि उस समय का कंस्ट्रक्शन जो है, उस समय के आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट को बताता है कि उस समय पे आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट कितना डेवलप्ड था, उन लोगों की सोच कहां तक थी, कैसे बनाया। अब ताजमहल आप देख रहे हो, मुगल मुगल ताजमहल बना के चले गए। आज आज हमारे पास इतनी मशीन्स, इतने टूल्स, ये सारी चीजें, लेकिन प्रैक्टिकली आज पॉसिबल नहीं कि आप उतना बड़ा ताजमहल बना पाओ, वैसा ताजमहल बना पाओ, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो वही चीज है कि उन्होंने कैसे कर दिया रिसोर्सेस की कमी में। अभी आपको मैं अभी कुतुब मीनार के बारे में कुछ बताने वाला हूं, तो उसमें आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट इंटरप्रिटेशन बताऊंगा जो आपकी बुक में दी है, ठीक है। तो हिस्ट्री एंड इट्स सिग्निफिकेंस ये हमें बताता है कि उस समय पे उनका आ, मतलब उस समय पे जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज थी वो कितनी डेवलप्ड थी, लोग कैसे चीजें करते थे, ठीक है। आज उस तरह के पत्थरों से इतना बड़ा बड़ा मेंशंस बनाना, इतने फोर्ट बनाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। देखो करना चाहे तो सब कर सकते हैं, लेकिन आज वो एक बहुत बड़ा काम लगता है, इतना बड़ा काम कैसे किया होगा, वो सारी चीजें जो है तो इस चैप्टर में आपको जानने को मिलेगी, एक पर्सपेक्टिव मिलेगा कि rulers रूल के अलावा क्या कर रहे थे, ठीक है। तो ये थीम है चैप्टर की। चैप्टर में हम इसी थीम को, इसी चीज को ध्यान में रखते हुए देखेंगे कि क्या क्या कब कब कंस्ट्रक्ट हुआ, किस किस तरह से हुआ, आज हम उसे हिस्ट्री में कैसे पढ़ते हैं। आर्ट एंड कल्चर वाले बच्चे इसी पे से डायरेक्ट क्वेश्चन लेने वाले हैं, और ठीक है। अब what you are required to do, you are required to relate with the previous chapters, ठीक है। अब आपको क्या करना होगा कि जो चैप्टर पढ़ोगे ना, तो इस चैप्टर को पढ़ते समय जितने प्रीवियस चैप्टर्स आपने पढ़े हैं, मैंने बता दिया आपको कि पूरी मिडिवल हिस्ट्री हमने जैसे पढ़ ली है अभी तक, दिल्ली सल्तनत, मुगल एम्पायर और उससे पहले का भी पढ़ लिया सबको, दिल्ली सल्तनत से पहले का भी। तो वो rulers के आपको एक फ्रेम लाइन तो पता हो गई है कि कैसे पहले हमारे अपने rulers थे, ठीक है, अर्ली मिडिवल इंडिया में एट्थ सेंचुरी से अगर बात करें, नाइन्थ सेंचुरी से, तो ठीक है, हमारे अपने इंडिजीनियस rulers को हराया गया, जैसे पृथ्वीराज चौहान वगैरह को हराने के बाद में फिर धीरे धीरे क्या होता चले गया, दिल्ली सुल्तान आ गए, एक लंबे समय तक रूल करते रहे। फिर दिल्ली सुल्तान को हराने के बाद में कैसे मुगल एम्पायर स्टैब्लिश हुआ। तो आपको rulers तो पता है, अब किसके टाइम पीरियड में क्या हुआ तो वो रिलेट करते चलना प्रीवियस चैप्टर से, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। और जिन लोगों ने अभी प्रीवियस चैप्टर नहीं देखे हैं तो विनम्र निवेदन है कि पहले पुराना पढ़ो, ठीक है, ताकि क्या हो, ताकि आप ये नया जो है तो उसमें कनेक्ट कर पाओ। चढ़ती ट्रेन में कैसे चलोगे बताओ, तो वो जहां स्टेशन पर रुकी थी ना वहीं से बैठ के आओ, ठीक है। अब क्या है आगे देखो, तो जैसे मैं आपको एक ऑब्जर्वेशन ही बता रहा था, ये कुतुब मीनार है, अब बोलोगे सर पता है, ठीक है, तो हमने ऊपर नीचे का छोड़ दिया है, बीच का जो बताने वाली चीज है उसका इमेज है हमारे पास में, ncert में भी आपका ये।
कुतुब मीनार किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है। इसकी पूरी कहानी मैंने आपको बताई थी कहां पे, चैप्टर 2 में। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्टार्ट किया था, ठीक है, एक सेंट थे उनके लिए स्टार्ट किया था। कौन थे वो सेंट, नाम बताया था मैंने शायद, मतलब, अ, किसके नाम के ऊपर इनका नाम, इस मीनार का नाम कुतुब मीनार रखा है, तो वो कमेंट सेक्शन में आप होमवर्क बताएंगे, ठीक है। आपका ये होमवर्क हो गया, आपको बताना है कौन थे वो सेंट। अ, काकी कुछ नाम था, ऐसा हिंट दे दिया मैंने, चलो आपको, ठीक है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो अब जैसे तो Qutub Minar is a 5 storey high, the band of inscription you see are under its first balcony, ठीक है। अब आप यहाँ पे इंस्क्रिप्शन देखो, मतलब पत्थरों पे ये जो लिखावट है, अब मुझे पता नहीं आपको कितना क्लियर विजिबल है या नहीं है, आप आपकी बुक में जरूर देखिएगा ये इमेज, ठीक है। तो कुतुब मीनार में क्या ये इंस्क्रिप्शन है, मतलब पत्थर पे कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। अब पत्थरों पे कुछ लिखा हुआ है, क्या है वो बताता हूं, देखो। तो the first floor was constructed by Qutubuddin Aibak, Qutubuddin Aibak ने, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक जैसे देखें दिल्ली सल्तनत जो स्टार्ट करता है तो उसने पहली फ्लोर नीचे की बनवाई, एंड द रेस्ट इल्तुतमिश, ठीक है, बाकी के ऊपर की फ्लोर्स इल्तुतमिश ने बनवाई अराउंड, uh, 1229। फिर क्या होता है, अ, इल्तुतमिश कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक का सन इन लॉ, अ, था, ठीक है। तो ये सब सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं दिल्ली सल्तनत वाले चैप्टर में, चैप्टर 3 में। Over the years it was damage by lightning and earthquakes. अब क्या देखो, उतनी पुरानी बिल्डिंग है, लगभग लगभग आप देखोगे तो, अ, एक, हाँ, 1000 साल बोल दो चलो, ठीक है, अभी नहीं हुए 900 साल बाद चल रहा है। तो, अ, क्या है कि इतने पुरानी बिल्डिंग में आप कितने ही उसने क्या वियर एंड टीयर सहन किए होंगे, लेकिन आज भी है, देख पा रहे हो, खुशकिस्मत है, ठीक है। तो क्या है, हमने देखा कि लाइटनिंग, अर्थक्वेक वगैरह इन सारी चीजों को सहन करती गई है वो। बीच बीच में क्या होती है, बीच बीच में उसमें, अ, तोड़ फोड़ भी होती है, सारी चीजें होती है। अब क्या होता है, लेकिन आगे आने वाले rulers ने उसमें किसी न किसी तरह का कंस्ट्रक्शन वर्क चलाते रहे वो। तो, अ, repaired by Alauddin Khilji, Mohammad Tughlaq, अ, फिरोज शाह तुगलक, इब्राहिम लोदी, और इसमें आगे अगर नाम ऐड करो तो, अ, शेर शाह सूरी, ठीक है, मुगल एम्पायर वाले चैप्टर में बताया था। तो जब हुमायूं को हरा के शेर शाह सूरी जिस टाइम पीरियड में रूल कर रहे थे ना, उस टाइम पीरियड में भी क्या हुआ है, उस टाइम पीरियड में भी उन्होंने भी क्या इसमें एंट्रेंस वगैरह का काम करवाया है, तो लोगों ने इसको प्रिजर्व करके रखा है, ठीक। अब आपको एनालाइज क्या करना है इसमें, तो देखो ये जो इंस्क्रिप्शन है, ये इंस्क्रिप्शन जो है, इस इंस्क्रिप्शन पे जो लिखा हुआ है अरेबिक में लिखा है, मुझे नहीं आती है, ठीक है, आपको आती तो बहुत अच्छी बात है, पढ़ना क्या है। अब आप अगर देखोगे ऑब्जर्व करने वाली चीज क्या है, ऑब्जर्व करने वाली चीज है कि एक ये मान लो एक ये वॉल है, इस पे लिखना अरेबिक में कोई बड़ी बात नहीं, आज भी लिख लेंगे हम, ठीक है। आ, लेकिन अब इसमें भी आप क्या देखोगे तो इसमें कर्व्स हैं, ठीक है, ये सर्कल है, ये रेक्टेंगल है, इस तरह के कर्व्स हैं। अब आप ये कर्व्स देखोगे, कर्व्स पे उस समय लिखना जब आपके पास कोई लिफ्ट वगैरह नहीं है, तो ये क्या है, ये बहुत बड़ा आर्किटेक्चरल अचीवमेंट है। उस समय पे कैसे किया गया होगा सोचो, ठीक है। और मतलब फिर क्या है, आज आप देखते हो, आज तो कंस्ट्रक्शन में मशीन्स वगैरह का इस्तेमाल किया जा सकता है, उस समय पे इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाना, अब इसमें क्या है, हर चीज में नक्काशी है, हर चीज में बालकनी के देखोगे आप, ठीक है, आर्चेस देखोगे, ये अलग अलग, ठीक है, आर्चेस देखो, ये सब कुछ बना हुआ है। अब इतनी फिनिशिंग के साथ बनाया, कैसे बनाया गया होगा, ठीक। उस समय पे जिस इंसान ने ये चीज देखी होगी तो उसके लिए तो आँखें खुली की खुली रह गई होगी, क्योंकि उस समय पे क्या है, मिट्टी के घर होते थे और मिट्टी के घरों में इस तरह का एक आ, मतलब इस तरह का एक नमूना बना देना, वो क्या है, अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। तो ये बताता है कि आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट की पीक को दर्शाता है कुतुब मीनार। उस समय पे इतना ज्यादा डेवलपमेंट, ठीक है, पीक को दर्शाता है, एकदम क्या पैरामाउंट है ये उस समय का, क्लियर। तो ये वही चीज है, मतलब आपको मैं आपको क्या कर रहा हूं, फूड फॉर थॉट दे रहा हूं कि अब आपको सोचना चालू करना है कि ये जो हमारा चैप्टर है rulers and building, तो उसमें किस तरह से बिल्डिंग्स की सिग्निफिकेंस है, सिर्फ इसलिए नहीं कि बना दिया, उस समय पे बनाया इसलिए उसकी सिग्निफिकेंस है, ठीक। तो इस तरह से आपको क्या करते चलना है, चीजों को एनालाइज करते चलना है, सिर्फ जो लिखा है पढ़ के रट के नहीं निकलना है। देखो रट के निकलने से कुछ काम नहीं होगा, आपको क्या करना होगा, आपको उसकी गहराई में जाना होगा कि क्या मतलब सोचना क्या है उस पर, पढ़ना नहीं है, पढ़ने के बाद में सोचना है, ठीक। अब देखो आगे, तो अब यहां पे क्या होता है, अब थोड़ा सा थ्योरी पार्ट जो है तो उसमें यह बताया गया है कि ये जो टाइम पीरियड रहा, ठीक है, पूरी मिडिवल हिस्ट्री का जो टाइम पीरियड रहा, तो यहाँ पे बहुत सारी बिल्डिंग्स बनी। एट्थ से एटीन सेंचुरी तक की अगर बात करें तो बहुत सारी बिल्डिंग्स बनी, ठीक है। ब्रॉड कैटेगरी अगर बना है तो between the eighth and eighteen centuries kings and their officers built two kind of structures. दो तरह के स्ट्रक्चर्स बनाए किंग्स ने, उनके ऑफिसर्स ने, ठीक है। तो कुछ तो प्राइवेट बिल्डिंग्स होती थी, प्राइवेट बिल्डिंग्स में क्या बनाएँगे वो, तो forts, palaces, garden, residences and tombs, इस तरह से कुछ प्राइवेट बिल्डिंग्स बना रहे हैं अपने लिए वो, ठीक है, किले बना रहे हैं, पैलेसेस बना रहे हैं, गार्डन वगैरह बना रहे हैं, रेसिडेंसेस रहने के लिए बना रहे हैं, टॉम्स बना रहे हैं। टॉम्स मतलब क्या होता है, तो कब्र वगैरह जैसे राजाओं की भी बनती थी, ठीक है। फिर जो सेंट्स होते थे, सेंट्स की भी बनाते थे। ये क्यों बनाते थे, ताकि ये मतलब एक तरह से safe, protected and grandiose places of rest in this world, ठीक है, ताकि वो आराम कर सके, अपने शौक पूरे कर सके, तो उसके लिए बिल्डिंग्स बनवाई। साथ ही साथ में राजाओं ने क्या किया कि राजाओं ने उनके मतलब फिर जो ऑफिसर्स थे उन लोगों ने they build buildings for public activity also. Public activity मतलब आम जनता के लिए भी बिल्डिंग्स बनाई गई, जैसे टेम्पल्स बनाए गए, मॉस्क बनाए गए, टैंक्स बनाए गए, वेल बनाए गए, ठीक है, कारवेनसरीज बनाई गई है, बाजार्स, तो यहाँ पे मतलब जो कारवान्स वाले मतलब जो राहगीर लोग रहते थे उनके आराम के लिए क्या धर्मशालाएँ वगैरह, इस तरह से सारी चीजें बनाई गई हैं, बाजार्स बनाए गए। अब अगर आप देखोगे तो देखो टेम्पल्स भी बनाए गए, मॉस्क भी बनाए गए। ये क्या बताता है, ये बताता है कि हाँ रिलीजियस चेंज भी हुआ है। पहले आप अगर आप देखोगे तो जैसे यहाँ पे मैंने ये फोटोग्राफ लगाया है, चलो एक और होमवर्क दे ही देता हूं ना। तो अब ये गंगईकोंडा चोलापुरम है, ये मंदिर है, ठीक है। अब आगे आप देखोगे तो रेड फोर्ट है, तो ये क्या है, मंदिर नहीं है, लेकिन ये क्या दर्शाता है, ये एक तरह से दिखाते तो मुगल आ, आ, मुगल एम्पायर को दर्शाता था। अब ये तो आपको पता है, ये जरा मुझे बताना, मैंने आपको डिस्कस करा था चैप्टर टू में, ये गंगईकोंडा चोलापुरम किसने बनाया है, ये आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। तो क्या बताना चाह रहा हूं मैं कि पब्लिक एक्टिविटी के लिए बिल्डिंग्स बन रही थी। अब पब्लिक एक्टिविटी की बिल्डिंग्स भी क्या होते गई है over the period of time, जैसे जैसे rulers बदले होंगे चेंज हुई होगी, ठीक है। अब rulers बनवाते क्यों थे जनता के लिए, देखो आज भी वही चीज है, पॉलिटिकल पार्टीज अगर जीत रही है तो वो ध्यान में रखती है कि जिन्होंने वोट दिया है वो उनकी डिमांड्स को समझे, उन्हें खुश रखने की कोशिश करे, ठीक है। तो वैसे ही राजा के लिए भी क्या है, प्रजा सब कुछ रहती थी, तो वो प्रजा के लिए इस तरह की पब्लिक बिल्डिंग्स वगैरह, पब्लिक एक्टिविटीज के लिए कंस्ट्रक्शन करवाता था, बाजार बनवाना, ठीक है, वेल बनवाना, आ, आ, पानी के और सोर्सेज बनाना, बावड़ी वगैरह बनवाना, ताकि क्या हो, ताकि जनता उनको प्रेस करे, बोले कि यार हमारा राजा तो बहुत अच्छा है, ठीक है, उसने हमारे लिए क्या आ, मंदिर बनवा दिया। मंदिर बनाना क्या है, और मंदिर पता है अभी आप आगे चैप्टर में पढ़ोगे कि मंदिर पे हमले होते थे। अब मंदिर पे हमला इसके लिए नहीं कि भगवान से लड़ाना चाह रहे थे वो, मंदिर पे हमले इसलिए होते थे क्योंकि मंदिर जो बनाए जाते थे ना, तो मंदिर क्या होते थे, उस राजा की पावर का सिंबल होते थे, पहले भी बताया मैंने आपको, तो उस पर ही हमले होते थे, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि ये सारे पब्लिक एक्टिविटी वाले कंस्ट्रक्शन इसलिए किए जाते थे ताकि क्या कर सके, जो भी रूलर है, ठीक है, जो चाहे सुल्तान है, चाहे राजा है, चाहे मुगल एम्परर है, वो क्या कर सके, जनता का जनता का सपोर्ट ले सके, जनता को खुश करने के लिए किया जाता था। ये सारी चीजें हो रही थी। वाई आया समझ में इसका कि क्यों काम हो रहा है ये सब कुछ, ठीक है, ये तो खुद के लिए और ये जनता के लिए, ताकि जनता का सपोर्ट ले सके, ठीक। अब ऐसा नहीं कि सिर्फ राजा तक ही कंस्ट्रक्शन वर्क सीमित था, बिल्डिंग्स वगैरह सिर्फ राजा तक ही सीमित थी, उसके अलावा भी लोगों ने बनाई। तो construction activity was also carried out by others including merchants, ठीक है। तो अब क्या होता है कि दूसरे लोग जो है, मर्चेंट्स, ट्रेडर्स वगैरह जो होते थे, वो लोग भी कुछ ना कुछ बिल्डिंग बनाए थे, ठीक है। तो वो धर्मशालाएं बनवा देते थे, वो हवेलीज बनवाते थे अपनी, तो उनकी हवेली अभी तक सर्वाइव नहीं कर रही है, ठीक है। तो जैसे उन्होंने टेम्पल्स वगैरह बनाए, मॉस्क बनाए, वेल्स वगैरह बनवाए, लोगों के लिए कुएं वगैरह भी बनवाए, लेकिन उन्होंने क्या हवेलियां भी बनवाई अपने खुद के लिए रहने के लिए। तो मिडिवल टाइम की हवेलीज तो अब सर्वाइव नहीं कर रही है, ठीक है, अटैक हो गए, पुरानी थी, टूट गई, सारी चीज हो गई। लेकिन उसके बावजूद जैसे अगर आप देखोगे जो बाद में मिडिवल टाइम के एंडिंग पीरियड में जो हवेलीज बनी एटीन सेंचुरी सेवनटीन सेंचुरीज में, तो वो आज भी सर्वाइव करती है, ठीक है। जैसे पुरानी दिल्ली वगैरह में आप देखोगे तो आज भी क्या है, लोगों की कोठी वगैरह है। तो वो क्या है कि डोमेस्टिक आर्किटेक्चर जो था, तो लार्ज मेंशंस, हवेलीज जो होती है, तो of merchants has survived only from the eighteen century. तो एटीन सेंचुरी के बाद की ही सर्वाइव कर पाई है, क्योंकि वो रिसेंट टाइम में बनी है, तो इस कारण सर्वाइव कर गई है, पुराने टाइम वाली खत्म हो गई है। एक लाइन थी ncert में तो क्लियर कर दिया मैंने। बाकी ये चीज आपको समझ में आई है यहाँ पे कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी भी हिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, और इसीलिए अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स भी पूछती हैं। बच्चों आपको भी समझना है सेवंथ क्लास वाले सभी स्टूडेंट्स को। तो अब हम क्या करेंगे, हम इस चैप्टर में इन सारी चीजों को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। मुझे पता है इंट्रोडक्टरी वीडियो इतना बड़ा नहीं होता, बड़ा हो गया, लेकिन उसमें कंसेप्ट थे जानने वाले। अब हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, what we are going to study in this chapter, तो ये टॉपिक्स है जैसे इंजीनियरिंग स्किल्स एंड कंस्ट्रक्शन। अब कंस्ट्रक्शन ऐसे हवा में थोड़ी ना कर देते थे कि बस बना दो यार, ईंटें रख दो एक के ऊपर एक, उनके पास स्टाइल था कंस्ट्रक्शन का, ठीक है। तो वो स्टाइल बदला भी है, ठीक है। तो जैसे आप आर्चेस की बात करते हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे तो ट्रू आर्चेस होती थी, तो फॉल्स आर्चेस क्या होती थी, वो सारा सब कुछ मैं आपको वीडियो में ही बताऊंगा, ठीक है। यहीं पे अभी ट्रेलर देता हूं ना मैं आपको, पिक्चर पूरी हम क्या देखेंगे, अलग अलग वीडियोस में देखेंगे। फिर क्या है, Building temples, mosque and tanks. तो यहाँ पे क्या है कि और भी बहुत सारे काम होते थे। जैसे आप देखोगे तो टेम्पल्स बन रहे थे कब, अर्ली मिडिवल टाइम पीरियड में, जब क्या है हमारी कंट्री पे हम देखेंगे तो मतलब ऐसा नहीं कि बाद में बने नहीं टेम्पल्स, बाद में भी बन रहे थे, लेकिन फिर डोमिनेशन आ गया मॉस्क वगैरह का, ठीक है, क्योंकि rulers के क्या है रिलीजन बदले ना, हिंदू rulers से अब इस्लामिक rulers आए तो उन्होंने कहीं ना कहीं अपना अपने पॉइंट ऑफ व्यू को, अपने इंटरेस्ट को प्रायोरिटी दी। फिर क्या है टैंक्स वगैरह, तो ये सारी चीजें, टैंक्स मतलब क्या है तो पानी पीने के लिए जो व्यवस्था की जाती है वो बावड़ी वगैरह, इसके बारे में पढ़ेंगे हम। और फिर क्या है temple construction in early eleventh century. Early eleventh century मतलब क्या है कि स्टार्टिंग टाइम पीरियड में जो टेम्पल कंस्ट्रक्शन चल रहा था तो उसकी स्टाइल क्या थी, ठीक है, ये मैं आपको बताऊंगा स्पेसिफिकली कि क्या किस स्टाइल से कंस्ट्रक्ट किया जाता था, अलग अलग चीजें उसमें, ठीक है, गर्भगृह क्या होता है, मंडप क्या होता है, ठीक है, शिखरा वगैरह। तो ये क्योंकि क्या है कॉम्पिटिटिव के पर्सपेक्टिव से जरूरी है, वो हम देखेंगे। फिर क्या है, why were temples targeted, temples पे हमला क्यों किया जाता था, अभी मैंने बताया था आपको, ये टॉपिक को स्पेसिफिकली पढ़ेंगे, कहां कहां टेम्पल्स पे हमले हुए, किसने किए, क्यों किए, क्योंकि वो सिंबल होता था, सिंबल ऑफ पावर होता था, तो हमला कर दिया जाता था उस पर, ठीक है। अब क्या है गार्डन्स, टॉम्स एंड फोर्ट्स। अब देखो गार्डन्स एक नई चीज आई मुगल एम्पायर में, अगर आप देखोगे तो एक नई चीज क्या देखने को मिली, गार्डन्स बनाए गए, ठीक है, टॉम्स, फोर्ट्स, तो ये भी जो जो कंस्ट्रक्शन हुआ, क्या खास थी, कहां क्या बना, वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। रीजन एंड एम्पायर, अब ये जो आपका टॉपिक रहने वाला है रीजन एंड एम्पायर, तो रीजन एंड एम्पायर में क्या है कि किस रीजन में स्पेसिफिकली किस एम्पायर के टाइम पीरियड में क्या कंस्ट्रक्शन हुआ, लास्ट टॉपिक रहेगा ये आपका, मतलब आ, फिर उसके बाद में जैसे ये भी है तो ये क्या है churches that touch the skies, तो ये एक्स्ट्रा डिटेल में, लेकिन पढ़ लेना क्योंकि चर्चेस के बारे में जब आप पढ़ोगे तो आपको एक और अलग स्टाइल के बारे में पता चलेगा बिल्डिंग्स के कंस्ट्रक्शन के बारे में, जो कि इंपॉर्टेंट है, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और लास्ट में ncert सोल्यूशन, तो ncert सोल्यूशन के साथ हमारा चैप्टर जो है तो क्या हो जाएगा, पूरा कंप्लीट हो जाएगा। फाइन, तो ये पूरी हमारी मैदान है, इस मैदान में हम क्या करने वाले हैं, अब जंग छेड़ने वाले हैं, तो Next Video लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। I hope you enjoyed it, सारी चीजें आपको समझ में आई है, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। डाउट है तो feel free to ask in comment section. मिलते हैं Next Video लेक्चर में, till then stay connected, keep learning with Magnet Brains. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंजीनियरिंग स्किल्स एंड कंस्ट्रक्शन के बारे में। पहला टॉपिक है, पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया, पिछले वीडियो में एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया चैप्टर का, चैप्टर की थीम समझाई है, ठीक है। तो जिन लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है please do watch that video, क्यों? क्योंकि वहां से आपको कनेक्ट करने में आसानी रहेगी, ठीक। वही चीज है, चलती हुई ट्रेन में मत बैठो, जहां स्टेशन है वहां से बैठ के आओ, ज्यादा मजा आएगा, ठीक। अब क्या है देखो, तो यहां पे हमारा टॉपिक क्या बताता है, engineering skills, engineering skills and construction. जोड़ दो जरा दोनों शब्दों को, मतलब आप देखोगे कि जो पूरा rulers and buildings वाला चैप्टर है तो उसमें हम मिडिवल हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे कि मिडिवल हिस्ट्री के टाइम पीरियड में कंस्ट्रक्शन कैसे हुए थे, अब वो कंस्ट्रक्शन कैसे हुए थे, तो उन कंस्ट्रक्शन में हम ये भी देखेंगे कि कंस्ट्रक्शन ऐसा तो नहीं ना कि बस कुछ भी, बस ईंटें रखना है और बना देना है। आपको किसी ना किसी तरह की स्किल्स तो चाहिए रहेगी ना, इंजीनियरिंग स्किल्स तो चाहिए रहेगी, मतलब ये टेक्निक है ऐसे बनाएंगे, ठीक है। आज भी आप देखते हो तो घर बनाते तो ऐसा तो नहीं कि बस ईंटें जमा दो, उनकी एक काम करने का तरीका होता है। तो उस समय पे क्या इंजीनियरिंग स्किल्स थी, क्या तरीका था, कब, जब आप कुछ भी कंस्ट्रक्ट करते थे तो, तो वही चीज आपको इस पूरे वीडियो में जानने को मिलेगी। अब इंपॉर्टेंट चीज सुन लो, क्या कि इसमें हम अलग-अलग टेक्निक्स भी देखेंगे। क्यों? क्योंकि जैसे उस समय के जो मॉन्यूमेंट्स हैं, ठीक है, उस समय के जो भी मॉन्यूमेंट्स हैं, तो those monuments, those buildings provide us insight into the technologies used for construction. जैसे फॉर एग्जांपल, अब मान लो उस समय पे क्या है कि कुतुब मीनार बनाया गया। अब कुतुब मीनार उस समय पे ना क्रेन थी ना कुछ था, उस समय पे कुतुब मीनार कैसे बनाया गया होगा, ठीक है। थॉट प्रोवोकिंग है ये, मतलब सोचने पे मजबूर करता है ना हमें कि यार क्या टेक्निक लगाई होगी उन्होंने। वैसे ही क्या है कि अगर आप देख लोगे क्या कि आज आपने बुर्ज खलीफा देख लिया तो आज आपको पता है कि हाँ ये, ये टेक्नोलॉजी क्रेन वगैरह होती है वो बना देती है, लेकिन उस समय में इतने भारी भारी पत्थर वो ऊपर तक कैसे ले जाते होंगे। तो उस तरह से क्या है कि जो मॉन्यूमेंट्स हैं, मैं वही कह रहा हूं कि हिस्ट्री में इस चैप्टर की सिग्निफिकेंस क्या है, ये मत सोचना सर बिल्डिंग वो बना के चले गए, अब बिल्डिंग भी नहीं रही है फिर भी हम पढ़ रहे हैं। लेकिन आपको इस चीज को समझना है कि उनके जो मॉन्यूमेंट्स हैं वो बताते हैं कि उस समय पे टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट कितना था, उनका दिमाग कैसे दौड़ता था, ठीक है। तो monuments provide us an insight into the technologies used for construction, ठीक। हाउ, तो उस चीज का ध्यान रखना। जैसे क्या है कि सिंपल क्या है, अगर आपको एक रूफ बनाना है, ठीक है, एक रूफ बनाना है, एक छत बनाना है, बच्चे बना लेते हैं क्या, चार लकड़ी खड़ी करते ऊपर घास डाल देते हैं, वो बन गई है। लेकिन अगर इस रूफ के ऊपर कुछ सुपर स्ट्रक्चर निकालना है, मान लो ये रूफ की एंट्रेंस पे आपको एक ऐसा आर्च बनाना है, तो कैसे बनाएंगे, ठीक है, तब क्या टेक्निक इस्तेमाल करते थे, तो उनकी टेक्निक क्या होती थी, क्या टेक्नोलॉजीज होती थी उनके पास में, वो सारी चीजें हमें कहां से मिलेगी जानने को, वो सारी चीजें हमें जानने को मिलेगी कि वो किस तरह की इंजीनियरिंग स्किल्स पोजेस करते थे, क्या तरीका रहता था उनका। मजा आएगा, ठीक है, आगे समझते जाओ चीजों को। तो क्या है, engineering skills used during the construction work specially in arches. क्या होता है आर्च, पहले समझो क्या है, तो जैसे ये गेट है, ये सिंपल गेट है, आप निकल जाते हो उसमें से। अब बोल रहे हो नहीं यार थोड़ा सुंदर होना चाहिए कुछ, तो आप क्या बोलते हो कि इस गेट को अपन ऐसा करते हैं कि ऐसा डिजाइन रहेगा, ये शानदार सा डिजाइन, ठीक है, यहां से निकलेंगे अंदर से तो फील आएगा थोड़ा। तो उस तरह से अब ये आर्च बनाने की अगर बात होती है, ठीक है, अब वो विंडोज पे भी बनाते थे वो, ठीक है, डोर्स पे भी बनाते थे, बड़े-बड़े जो एंट्रेंस गेट्स होते थे उन पे भी बनाते थे। तो उस समय की इंजीनियरिंग स्किल्स जो थी, तो use during the construction work, तो जो भी कंस्ट्रक्शन वो करते थे तो दो तरह थे, मतलब दो इंजीनियरिंग टेक्निक्स थी उनकी। क्या दो टेक्निक्स थी, तो एक तो ये थी कि वो ट्रेबिएट या फिर कोरबेल टेक्निक के थ्रू क्या करते थे, आर्चेस कंस्ट्रक्ट करते थे, बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट करते थे। क्या है ये समझाऊंगा मैं आपको। फिर दूसरा था आर्क्वेट। अभी समझ लो, तो अगर आप पहले की बात करते हो, अर्ली मिडिवल पीरियड की बात करते हो, ठीक है, एट्थ सेंचुरी की बात करते हो, फ्रॉम एट्थ टू थर्टींथ सेंचुरी, तो उस टाइम के जो स्ट्रक्चर आज बच गए हैं, ठीक है, आज जो स्ट्रक्चर बच गए हैं उस समय के, तो उन स्ट्रक्चर्स को अब जब हम देखते हैं, जब ऑब्जर्व करते हैं, तो हमें समझ आता है। ऐसा नहीं बस देख के जाके वहां पे एक सेल्फी लेके आ जाओ। आप कभी जाओ ना पुरानी बिल्डिंग्स पे, जैसे कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क दिल्ली में जो बच्चे हैं तो जाओ घूमने, और अब ये वीडियो देखने के बाद में जाओगे तो ऑब्जर्व करना, मैं जो आपको बताऊंगा वो चीजें, ठीक है, वो चीजें ऑब्जर्व करना। देखो क्या है, तो यहां पे बताया गया है कि ये जो ट्रेबिएट और कॉर्बेल टेक्निक है, देखो ट्रेबिएट कह लो या फिर कॉर्बेल कह लो, तो हम अभी के लिए एक ही शब्द लेते हैं, बार बार दो बोलते हैं ना तो मेहनत ज्यादा होती है। ट्रेबिएट टेक्निक जो है, अब ट्रेबिएट टेक्निक में क्या है कि roofs, doors and windows were made by placing a horizontal beam across two vertical columns, ठीक है। अब ये टेक्निक जो है तो ये पुरानी है, मिडिवल पीरियड में इनिशियली इस टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता था, बाद में ये वाली टेक्निक आएगी, ठीक है। तो trabeate style was used between eighth and thirteen century, इस टाइम पीरियड में यूज किया जाता था। चलो अब जरा थोड़ा तुम्हें मिस्त्री बनवाता हूं मैं, चलो ठीक है। तो देखो कैसे कंस्ट्रक्शन होता है, ठीक है, कंस्ट्रक्शन कैसे होता था। अब ये ड्राइंग की क्लास नहीं है तो फॉरगिव मी फॉर दिस, अगर ऊपर नीचे कहीं ड्राइंग जाती है तो। पहले क्या होता था, तो इस तरह से कंस्ट्रक्शन होता था कि placing horizontal beam across two vertical columns, तो जैसे दो ये वर्टिकल कॉलम्स हैं तो इनके ऊपर हॉरिजॉन्टल बीम लगाए जाते थे, ठीक है। तो ऐसे कंस्ट्रक्शन होता था कि आप यहां पे डाल दोगे एक, एक यहां पे डाल दोगे, फिर एक यहां पे ऐसा बीम डाल दिया, यहां पे एक ऐसा बीम डाल दिया, फिर यहां पे एक ऐसा बीम डाल दिया, तो इस तरह से अब ये आर्च बन गया आपका। दिखा दोगे कि हाँ आर्च बन गया, सुंदर गेट है, इसके अंदर से निकल सकते हो आप। आया ना समझ में? तो ये क्या है, ट्रेबिएट टेक्निक है। अब ट्रेबिएट टेक्निक में डिफॉल्ट है कुछ, खुद समझो जरा, थोड़ा सा अपना आर्किटेक्चरल दिमाग लगाओ इसमें। आपने क्या करा, कॉलम के ऊपर इस तरह से बीम्स रखना स्टार्ट करें तो आप ये एक के ऊपर एक सुपर इंपोज करते चले जा रहे हो, सुपर स्ट्रक्चर बनाने की प्रयास जो है आपका इस तरह से चल रहा है। अब यहां पे आपने ऊपर एक रख दिया। अब आप मुझे बताओ ग्रेविटी जो है, ठीक है, तो थोड़ा सा साइंस के साथ जोड़ो। अब ग्रेविटी क्या बोलती है, ग्रेविटी बोलती है कि यहां बहुत ज्यादा वेट होने वाला है यहां पे, ठीक है। और ये जो दूसरे आपने स्ट्रक्चर्स रखे हैं, दूसरे जो आपने क्या रखे हैं, बीम्स रखे हैं, ये क्या है, आधे हवा में है और आधे टिके हुए हैं। तो मतलब जो ऊपर से प्रेशर आ रहा है, ठीक, थोड़ा सा साइंटिफिक समझना, थोड़ा सा इसको फिजिक्स के साथ जोड़ना, though I am not a physics teacher, लेकिन कोशिश करते हैं। तो अब क्या है, ऊपर से जो प्रेशर आ रहा है ना, वो प्रेशर क्या है, अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसके ऊपर बहुत ज्यादा वजन है। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा आप देखोगे नीचे वाला जो कॉलम है, बिम है, सॉरी, ये वाला जो बिम है, इसके ऊपर पूरा का पूरा प्रेशर आ गया है। तो ये क्या है, ये गलत टेक्निक है। क्यों? क्योंकि किसी दिन आप बोलोगे, यहां पे खड़े होकर देखोगे इस तरह से कि क्या बिल्डिंग बनाई है, ठीक है, और ऊपर से पता लगा आपके ऊपर गिर गया वो। तो ये टेक्निक जो ये ट्रेबिएट टेक्निक है, ये यूज की जाती थी, ठीक है, ये यूज की जाती है। इसके एविडेंसेस अभी फोटो दिखाऊंगा मैं आपको। एक टेक्निक ये थी ट्रेबिएट की कंस्ट्रक्शन की। आ गया समझ में यहां तक? चलो, तो इस तरह से ये ट्रेबिएट टेक्निक हो गई कि आप क्या कर रहे हैं, कॉलम्स के ऊपर बीम्स रख दे रहे हैं वर्टिकली और बोल रहे हैं बन गया घर। क्लियर? अब आगे क्या है अगला, आर्क्वेट। आर्क्वेट क्या है? तो under this style of construction two technologies and stylish developments are noticeable from the twelfth century. अब क्या होता है, जब एक दो के ऊपर गिरा होगा इस तरह से, पता है, तभी उनको समझ में आया क्या कि नहीं यार, ये टेक्निक अपनी गलत है ट्रेबिएट वाली, ठीक है। तो उन्होंने आर्क्वेट टेक्निक, ये जो है इंजीनियरिंग स्किल्स तब डेवलप होती है। आर्केट टेक्निक क्या है, तो उसमें आर्केट टेक्निक में दो इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आए। क्या क्या चेंजेस आए दो, देखो समझो। तो पहला चेंज क्या है, the weight of the superstructure above the door, above the door and window was sometime carried by arches. अब जो भी सुपर स्ट्रक्चर बन रहा है, जैसे गेट है, इसके ऊपर आपने मान लो एक सुपर स्ट्रक्चर ऐसा बनाया, तो इसका वेट अब किसके ऊपर जाएगा पता है? Superstructure above the doors and windows was sometime carried by arches. ये जो आर्च है ना, आर्च वेट को ही होल्ड करेगी। पहले वाले केस में क्या हो रहा था कि जो आर्च बन रही थी तो ये बिम्स जो रख रहे थे आप, ये वेट को और उल्टा बढ़ा रहे थे नीचे, लेकिन अब वेट को होल्ड करेगी। कैसे समझाऊंगा, दो मिनट रुको, सिंप्लीफाइड वे में समझेंगे एकदम, ठीक है। फिर से हम एक बार मिस्त्री बनेंगे। तो अब देखो क्या है, एक चीज तो ये हुई है कि आर्क्वेट टेक्निक में आपने वेट को बहुत अच्छी तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। जो टेक्निकल फिजिक्स वाली जो प्रॉब्लम आ रही थी ना सेंटर ग्रेविटी की, तो वो प्रॉब्लम आप खत्म कर दोगे आर्क्वेट टेक्निक में। अगली चीज क्या है, limestone cement was increasingly used in construction. अब यहां पे इनको निंजा टेक्निक मिल गई एक। क्या निंजा टेक्निक मिल गई यहां पे, समझना इस चीज को कि अब लाइमस्टोन यूज किया जाएगा, ठीक है। लाइमस्टोन चूना यूज करेंगे, उसमें सीमेंट वगैरह मिलाएंगे कुछ कुछ, ठीक। अब क्यों यूज करेंगे ये भी समझना कि आप देखते हो आज सीमेंट लगा देते हो तो चीजें परमानेंट नहीं हो जाती है। जैसे मिट्टी और मिट्टी की अपेक्षा सीमेंट है तो वो मिट्टी दम नहीं पकड़ेगी ना, लेकिन सीमेंट जो है तो सूखने पे क्या हो जाएगी, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगी। तो this was very high quality cement which when mixed with stone chips, उसमें पत्थर मिला दिए जाते थे और थोड़े स्टोन चिप्स मिला दी जाती। तो आपने अगर पुरानी बिल्डिंग में ऑब्जर्व किया होगा तो अगर एक पत्थर रखा है उसकी जुड़ाई करी है तो उसमें आपको और छोटे छोटे पत्थर मिलेंगे उसमें, ठीक है, ताकि क्या हो, हार्डनेस मिल सके। Mixed with stone chips harden into concrete, और एकदम कंक्रीट चीजें बन जाती है। आज भी आप देखते हैं जैसे कॉलम्स बनते हैं तो हम क्या करते हैं, सीमेंट के साथ में गिट्टी डालते हैं काली वाली, ठीक है, लोहे का पत्थर जो होता है, मतलब मेरी बचपन से आदत है वो काली वाली गिट्टी वो लोहे जैसी हार्ड होती है ना, ठीक है। फिर क्या होता है, this made construction of large structures easier and faster. तो इससे क्या होता है कि आप मजबूती दे रहे हो तो बड़े बड़े जो स्ट्रक्चर्स हैं वो तेजी से बनेंगे और स्ट्रांग बनेंगे और, ठीक है। तो अब मैं आपको ये वाली टेक्निक समझाता हूं, पहले टेक्निक क्या है। चलो, तो आई होप ट्रेबिएट टेक्निक आपको ध्यान है। अब ट्रेबिएट के बाद में हम आर्क्वेट देखते हैं। आर्क्वेट में क्या है, कॉलम्स वही रहने वाले हैं। चलो कॉलम्स बन गए मजबूत, ठीक है। अब यहां पे कॉलम्स बनने के बाद में वो लोग क्या करेंगे, आर्च इस तरह से बनाएंगे कि आर्च को, मतलब पहली बात तो आप लाइमस्टोन लगाएंगे और दूसरी चीज आर्क के आर्च के ऊपर क्या करेंगे, वेट डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो एक पत्थर ऐसा रखेंगे, दूसरा पत्थर उसके ऊपर ऐसा रख, सॉरी, ठीक है, दूसरे उस पत्थर उसके ऊपर ऐसा रखेंगे, तीसरा पत्थर उसके ऊपर ऐसा रखेंगे, वही चीज यहां पे भी होगी, एक पत्थर ऐसा रखेंगे, फिर उसके ऊपर एक पत्थर ऐसा रखेंगे, ठीक है।
मतलब वी वी थोड़ा सा लेके चलेंगे, ऐसा रखेंगे, फिर एक पत्थर उसके ऊपर ऐसा रखेंगे, फिर यहाँ पे भी एक पत्थर उसके ऊपर ऐसा रख देंगे। देखो ड्राइंग मेरी बचपन से ही खराब रही है तो अभी भी संघर्ष ही कर रहा हूं मैं। हाँ, इस तरह से ऐसे पत्थर रखते जाएंगे। अब ये क्या है, आप बोलोगे सर गिर क्यों नहीं रहे, क्योंकि समझो इस चीज को, अब मैंने आपको बताया ना लाइमस्टोन का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये जोड़ रहे हैं, ये लाइमस्टोन से इन्होंने जोड़ के रखा है, अब हार्डनेस मिल रही है उसको, ठीक है। एक पत्थर उन्होंने यहां पे ऐसा रख दिया। अब ये अल्टीमेटली क्या आएगा कि इस तरह से गैप बन जाएगी, आप ऐसे ऐसे लेवल तक पहुंच गए हो, मतलब इसको और सिंप्लीफाइड कर दे अगर, तो क्या है कि आप ऐसे लेवल तक पहुंच गए हो, आपने यहां तक पत्थर जमा जमा के क्या कर दिया, लाइमस्टोन से चिपका के चीजें ऐसा बना दिया आर्च, आधा आर्च बन गया। अब आप बोलोगे ये गैप है सर, इसमें बच्चे को भी बिठाएंगे तो वो भी फिसल जाएगा, तो अब आपका आर्च कंप्लीट कहां हुआ? तो आर्क्वेट टेक्निक में क्या किया जाता था, जब इतना कंस्ट्रक्शन हो जाता था, ठीक है, ये जोड़ के रखा है लाइमस्टोन से, अब इसके ऊपर कीस्टोन लगाया जाता था। एक जो पत्थर बीच में लगेगा ना यहां पे, ये वाला, ठीक है, इसको पूरा रेड कर देते चलो, ये पत्थर क्या है, की स्टोन है, ये राजा है। तो ये पत्थर डालने के बाद आपने क्या कर दिया, अब ये पत्थर नीचे जा ही नहीं सकता है। क्यों नहीं जा सकता है, ग्रेविटी कितनी खींच ले, ठीक है, ग्रेविटी जमीन से बाहर आके भी खींचेगी तो भी पत्थर नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि फंस गया है ना, ये जो गैप है, तो गैप में पत्थर इस तरह से क्या करने वाला है, फंसने वाला है, ठीक है। अब क्या हो गया, अब क्योंकि आपने लाइमस्टोन से जोड़ भी दिया तो अभी आपको एक सॉलिड स्ट्रक्चर मिल गया पूरा। अब इसके ऊपर आप सुपर स्ट्रक्चर कितने इंपोज कर दो, अब इसके ऊपर आप वजन भी लगाओगे ना तो भी क्या होगा, आर्च जो बनी है ये, ये आर्च क्या करने वाली, ऊपर से वेट को होल्ड करके रखेगी अपने पास, आया ना समझ में। तो अब ट्रेबिएट टेक्निक और ये वाली जो आर्केट टेक्निक है, अब इसमें से ट्रू आर्च कौन सा है, अब इसमें आप भी खड़े हो जाओ, ठीक है, आपके बच्चे भी खड़े हो जाएंगे सभी, कोई चिंता नहीं, कभी ये गिरेगा नहीं ऊपर से। लेकिन वहां पे क्या होता है कि वहां पे ट्रू आर्च नहीं था वो, over the period of time जब ग्रेविटी बिगड़ेगी, बिगड़ेगी तो वो गिर जाते थे ट्रेबिएट टेक्निक में, और यहां पे बिगड़ने वाली चीज नहीं है, तो ये ट्रू आर्च कहलाया। की स्टोन भी ध्यान रखना आप, ठीक है। तो ये दो इंजीनियरिंग स्किल्स है। अब क्या होता है, अब वापस आते हैं चैप्टर पे हम अपने, मतलब इस टॉपिक पे। तो ट्रेबिएट और कोरबेल्ड जिसे कहा जाता था वो टेक्निक भी मैंने आपको बताई, आर्क्वेट टेक्निक भी आपको बताई, दोनों समझ में आया। क्या होता है कि जैसे जैसे डिमांड बढ़ती चलेगी, सुपर स्ट्रक्चर बनाने की बात होती है, तो पहले इस इंजीनियरिंग स्किल का इस्तेमाल किया जाता था। ये इंजीनियर जो थे फर्जी डिग्री वाले थे, इनकी चीजें इनको जब समझ में आई कि यार ये सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा, फिर क्या होता है, आर्क्वेट टेक्निक का इस्तेमाल किया गया। फाइन। अब आर्क्वेट टेक्निक का जब इस्तेमाल किया गया तो देखो क्या होता है, the weight of the superstructure above the door and window was sometime carried by arches. तो आर्चेस जो है, मैंने बताया ना कि जो आर्च बनेगी तो ये क्या है, वेट को सहन करेगी। How clear है ना वो। फिर क्या है, लाइमस्टोन वगैरह यूज किया गया था जिससे क्या है, हार्डनेस और मिलने लगी। तो ये दो नई टेक्निक्स यूज करके आर्केट टेक्निक जो है तो वो एकदम एग्जैक्ट बैठी कि हाँ अब कंस्ट्रक्शन सही होगा। क्लियर है।
चलो अब क्या देखो, तो ये पेंटिंग देखो, जैसे क्या है, the painting from Akbarnama. Akbarnama किसने लिखी थी कमेंट सेक्शन में आप बताएँगे, हम पिछले चैप्टर में डिस्कस करके आए हैं बच्चों, ठीक है। तो आपको बताना है अकबरनामा किसने लिखी थी। अब अकबरनामा की एक पेंटिंग हमें मिलती है जो बताती है showing the construction of water gate at Agra fort. Agra fort जब अकबर बनवा रहा था तो उस समय पे यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का एक वो इनसाइट देती है आपको। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये सीमेंट वगैरह डाल रहे हैं, ठीक है, सीमेंट वगैरह डाल रहे हैं। तो इस तरह से क्या है, वो पेंटिंग बताती है कि अब सीमेंट वगैरह डाल रहे हैं तो कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल किया गया होगा, खुद सोचो जरा, ठीक है। सीमेंट वगैरह डाल रहे हैं तो आर्क्वेट टेक्निक का इस्तेमाल किया गया होगा, जिसे ट्रू आर्च कहा जाता है। फाइन। अब जो भी मैंने आपको पढ़ाया है तो उसको ncert में जो डायग्राम्स गए उसके थ्रू थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देते हैं। अब हमारे पास दो इमेज है, ठीक है। Screen in Quwwat ul Islam mosque Delhi late twelfth century. Late twelfth century में कुव्वतुल इस्लाम में क्या होता है, जो एक एंट्रेंस बनी है, एक स्क्रीन बनी है, उसका यहाँ पे आपके पास इमेज है। कुव्वतुल इस्लाम क्या है, ये मॉस्क जो है तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार भी बनाया, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया, ठीक है। तो कुतुब, कुतुबुद्दीन ऐबक ने ये जो मॉस्क बनाया, और इसे ऐसा भी कहा जाता है कि इंडिया का पहला मॉस्क है, ठीक है। अब क्या होता है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने जब ये बनाया तो इसमें कौन सी टेक्निक यूज करी थी, ट्रेबिएट टेक्निक यूज करी थी। ट्रेबिएट टेक्निक यूज करी थी, इसलिए देखो बहुत सारा सब कुछ टूट भी गया है और आ, उतना ज्यादा क्या है, स्ट्रांग नहीं है। ये तो ऐसा है कि अभी प्रिजर्व करके रखा है हमने कि भैया बहुत पुरानी धरोहर है, इसको बचा के रखा जाए, ठीक। वहीं पे आप क्या देखोगे, वहीं पे आप देखोगे true arch detail from Alai Darwaza. अब यही कुव्वतुल इस्लाम में एक अलाई दरवाजा भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने नहीं बनवाया था, ये बाद में बना था। किसने बनाया था? तो खिलजी ने बनवाया था, अलाउद्दीन खिलजी ने। क्यों बनवाया था अलाउद्दीन खिलजी? कुतुब, ये जो मॉस्क था, ठीक है, कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क, तो इस मॉस्क को और बड़ा करवाना चाहता था, तो उसने एक गेट बनवाया, अलाई दरवाजा जिसका नाम है। आर्ट एंड कल्चर ध्यान रखो यहाँ पे, ये फैक्ट्स पकड़ते चलना, ठीक है। तो क्या होता है, अलाई दरवाजा जो बनाया खिलजी ने, तो अलाई दरवाजा में जो टेक्निक यूज की गई है वो की स्टोन वाली टेक्निक यूज की गई है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस तरह से आप जोड़ते गए, अब ये ड्राइंग थोड़ी अच्छी है, तो अब ये की स्टोन मतलब दूसरे पत्थर को आप जोड़ते गए और ये बीच में आपने की स्टोन लगा दिया, जो कि नीचे से पतला होता है ऊपर से मोटा होता है। तो देख लो ये नीचे से पतला है ऊपर से मोटा है, तो वो फंस गया है, ठीक। ये ट्रू आर्च कहलाया। तो ये आज भी ऐसा लग रहा है कि बस अभी दो महीने पहले बिल्डिंग बनी थी, ठीक है। तो अलाई दरवाजा रिलेटिवली क्या है, स्ट्रांग है, और ये आर्च आज तक सर्वाइव कर रहा है, फाइन। तो ये अर्ली फोर्टीन सेंचुरी में, मतलब to be more precise thirteen, eleven, thirteen eleven में अलाई दरवाजा का कंस्ट्रक्शन अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। तो ये यहाँ, ये भी कुव्वतुल इस्लाम का पार्ट है, ठीक है। दोनों चीजें समझ में आपको, ये ट्रेबिएट टेक्निक से बना है, ये कौन सी टेक्निक से बना है, आर्क्वेट टेक्निक से बना है, क्लियर। यही चीज का एक्सप्लेनेशन यहाँ पे कि कॉर्बेल्ड, कॉर्बेल्ड या फिर ट्रेबिएट टेक्निक जो है used in the construction of a screen. तो एक उजालदानी, विंडो, गेट, आर्च, जहां पे भी आर्च बना रहे हो आप, ये टेक्निक का इस्तेमाल किया गया है। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, पिलर के ऊपर ये बाहर निकलती आ रही है। अब ये सारी जब बाहर निकलती आ रही है तो इनका वेट अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड और कभी भी गिर सकती धड़ाम से। अब यहीं पे आप क्या देखते हो कि a true arch, the keystone at the centre of arch transfers the weight of superstructure to the base of the arch. क्या होता है, ये कीस्टोन जो है, कीस्टोन के लगने के बाद में जो पूरा वजन जो आ रहा था ना वो बेस पे चले जाएगा, अब आर्च के ऊपर नहीं रहेगा। ठीक, यही सारी चीजें हमने डिस्कस करी है। I hope आपको सब कुछ समझ में आया है, चीजें क्लियर हो गई है। फाइन, किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. हमारा टॉपिक यहां पे कंप्लीट होता है। I hope you enjoyed. ठीक है, Next Video लेक्चर में अगला टॉपिक पढ़ेंगे। किसी प्रकार का डाउट है तो क्या करना है वो बता ही चुका हूं मैं आपको। आपको एक काम बस छोटा सा ये करना है कि जैसे आप ये वीडियोस को एंजॉय कर रहे हैं ना, तो और भी बच्चे हैं जो अपना घर बैठे सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं, Magnet Brains को उनके साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे temple construction in the early 11th century. इस टॉपिक को देखिए, समझिए। अब आप बोलोगे सर ये तो एक पेज पे दिया है, तो एक पेज पर दिया है, लेकिन जानना समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि मैं थोड़ा सा पीछे से रिलेट करवाता हूं आपको टॉपिक से। तो हम rulers and buildings के बारे में पढ़ रहे थे, rulers and buildings के बारे में पढ़ रहे थे और उसमें हमने क्या क्या देख चुके हैं, किन किन चीजों पे हमने ध्यान दिया है अभी तक। तो हमने देखा और समझा है कि जो rulers हैं, ठीक है, जो मिडिवल पीरियड पूरा रहा, तो मिडिवल पीरियड में जो अर्ली मिडिवल पीरियड है, ठीक है, तो आप 750 से कह लीजिए 850 से आप 1100 तक ले आओ, ठीक। तो ये जो टाइम पीरियड रहा, तो कहीं ना कहीं यहां पे आप देखोगे साउथ इंडिया में भी, नॉर्थ इंडिया में भी, यहां के जो इंडिजीनियस rulers थे, हिंदू rulers जो थे, तो वो डोमिनेट कर रहे थे, ठीक है। अब उन्होंने क्या कंस्ट्रक्ट किया होगा, उन्होंने क्या कंस्ट्रक्ट किया गया होगा, तो दिखती बात उन्होंने टेम्पल कंस्ट्रक्शन पे ध्यान दिया होगा, उन्होंने मंदिर बनवाए होंगे। तो वो मंदिर जो बनाए थे, तो किस तरह के मंदिर बनाए थे, उस चीज को हम इस वीडियो में समझेंगे। हेडिंग में ही बता रही है temple construction in early eleventh century, ठीक है। अब क्योंकि वो टेम्पल सर्वाइव कर गए, आज भी सर्वाइविंग है, ठीक है, आज भी हम उन टेम्पल्स को देख सकते हैं, तो हमारे पास आ, हमें एक आइडिया लगता है, एक चीज समझ में आती है कि कैसे टेम्पल बनाए गए होंगे, ठीक है। अब आपको यहां पे एक चीज और रिलेट करना है, क्या कि आप सिक्स्थ क्लास में जो लास्ट चैप्टर पढ़ के आए थे हिस्ट्री का, ठीक है, कितने लोगों को ध्यान है बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। तो सिक्स्थ क्लास में जो आप चैप्टर पढ़ के आए थे बच्चों, उसी से आपको जोड़ना है। जैसे क्या है कि आप देखोगे इस टाइम तक मंदिर बनाना चालू हुए, तो मंदिर पहले भी बनते थे, लेकिन इस टाइम पे जो मंदिर बनना चालू हुए तो उसमें क्या है, स्टोन्स का यूज होने लगा था। यहाँ पे क्या है, स्कल्पचर्स वगैरह आप बाहर से डिजाइन करके लगाने लगे थे। अभी जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में क्या बताया कि अलग अलग कंस्ट्रक्शन की टेक्निक्स यूज की जाने लगी थी, जैसे कॉर्बेल टेक्निक जिसे ट्रैबेट भी कहा जाता है, ठीक है, आर्क्वेट टेक्निक, तो इन टेक्निक्स का यूज किया जाने लगा था कंस्ट्रक्शन में। और उसके पहले तक क्या होता था, तो अब जरा सिक्स्थ क्लास में आपने पढ़ा था, ध्यान करो, उसके पहले रॉक कट टेम्पल्स बनते थे। जैसे अजंता एलोरा में क्या हुआ है, वहां पे आपको रॉक कट, एक पहाड़ है, ठीक है, एक पत्थर एक रॉक है। अब इसी में आप क्या कर दोगे, इसी में आप कटिंग कर दोगे, ठीक है। तो इसी में आप कटिंग कर दोगे, इसमें क्या कटिंग कर किस तरह से गेट वगैरह और अंदर जाके भगवान सारी चीजें, तो पत्थर के अंदर ही क्या बन जाते थे, मंदिर बन जाए जाते, बना दिए जाते थे, रॉक कट होते थे वो, ठीक है। लेकिन अब क्या है, अब आप देखोगे स्टैंड अलोन टेम्पल्स आने लगे हैं जो ऐसे अकेले अलग से बनाए जा रहे थे क्योंकि टेक्निक्स डेवलप हो गई थी, ठीक है। तो ये एक आपको मतलब एक सिंथेसिस बैठाना है सिक्स क्लास में और सेवंथ क्लास में। अब हमारे पास क्या है, temple construction and its significance, इस टॉपिक को समझो। टेम्पल जो बनाए जा रहे थे वो टेम्पल क्यों बनाए जाते थे सबसे पहले तो, तो मैंने आपको पहले भी बताया है इसी चैप्टर की स्टार्टिंग में, जब मैं आपको एक पूरा ओवरव्यू दे रहा था चैप्टर का, कि टेम्पल जो होते हैं वो उस राजा के द्वारा क्या होगा, उस राजा की पावर का सिंबल होते थे। राजा लोगों का सपोर्ट लेना चाहता था तो वो टेम्पल बनवा देता था, ठीक है। अब टेम्पल बनवाए गए तो हमारे पास दो एग्जाम्पल है, दोनों एग्जाम्पल्स के थ्रू हम देखेंगे कि आर्ट एंड कह सकते हैं आर्किटेक्चर वाला जो पूरा सेगमेंट है, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर वाला जो सेगमेंट है, तो किस तरह से टेम्पल कंस्ट्रक्शन का आर्ट क्या होता था। मैं आपको एक्स्ट्रा चीजें भी बताते चलूंगा। और हमारे पास टेम्पल क्या है, हमारे पास यहां पे है खांदरिया महादेव टेम्पल। खांदरिया महादेव टेम्पल कहां है, सबसे पहली चीज मध्य प्रदेश में खजुराहो है, ठीक है। तो वो जो खजुराहो का पूरा क्लस्टर है, ठीक है, वहां पे बहुत सारे टेम्पल्स थे, लगभग लगभग 80 टेम्पल्स थे, आज कुछ 25 सर्वाइव कर रहे हैं, ठीक है। तो ये 20 किलोमीटर का एक पूरा सर्कल है, इसमें बहुत सारे मंदिर है। किसने बनवाए थे मंदिर, तो ये सारे मंदिर जो है, सारे मंदिर चंदेला डायनेस्टी, ठीक है, चंदेला डायनेस्टी। तो चंदेला डायनेस्टी के बारे में अगर आपको ध्यान है, आपने पढ़ा हो सिक्स क्लास में, थोड़ा सा याद है, तो नानुका के द्वारा क्या किया गया था, चंदेला डायनेस्टी को स्टैब्लिश किया गया था। फिर कीर्तिवर्मन वगैरह जो थे, तो इसके प्रोमिनेंट क्या थे, rulers थे, पावरफुल rulers थे, ध्यान है कुछ। तो ये चंदेला डायनेस्टी जो थी वो फ्लरिश करती है सेंट्रल इंडिया में, मध्य प्रदेश के आसपास, ठीक है। अब क्या होता है, तो वहां पे चंदेला डायनेस्टी के एक रूलर, क्या नाम था, धंगादेव, ठीक है। धंगादेव ने 999, ठीक है, 999 में खांदेरिया महादेव टेम्पल कंस्ट्रक्ट करवाया था। अब खांदेरिया महादेव मतलब क्या है, the lord who lives in the caves, तो उस तरह से खांदेरिया महादेव टेम्पल बनाया भगवान शिव के लिए, क्या है, टेम्पल बनाया ये। अब इसका प्लान अगर आप देखोगे इस पूरे के पूरे टेम्पल का, तो ये प्लान है हमारे पास कैसे बना था। तो यहां पे देखो दो तीन चीजें हैं। सेंटर में एकदम क्या है, गर्भगृह है, या फिर हम इधर से मंदिर में अगर एंटर करते हैं तो यहां पे आपको एनालाइज करना है कि एक गेटवे होगा, ठीक है। अब गेटवे होता था, डेकोरेटेड गेटवे होता था, उसमें क्या है, अगर आप यहां पे देखोगे तो ये स्टार्टिंग में गेटवे जो होता है डेकोरेटेड गेटवे होता है। इससे आप एंटर करोगे अंदर तो पहले एक मंडपा आएगा, ठीक है, मंडप के बाद में एक महामंडपा आएगा। तो ऐसे समझ लो साइज में क्या होता है, महामंडपा जो मंडपा से बड़ा होता है, साइज में बड़ा होने के साथ साथ यहाँ पे बहुत सारी कल्चरल एक्टिविटीज परफॉर्म की जाती है, जैसे डांसिंग, ठीक है, उसके बाद में सिंगिंग वगैरह जो है। तो ये एरिया जो है ये ओपन फॉर ऑल टाइप से रहता था। यहाँ पे सारे लोग आते थे, मंदिर में नाच गाने होते थे, वो सारी चीजें महामंडपा वाले एरिया में की जाती थी। फिर जो तीसरा चैम्बर होता था एक, तो ये जो तीसरा चैम्बर है, ठीक है, जो सबसे इंटीरियर में है, वो है गर्भगृह। गर्भगृह मतलब मंदिर का जो एकदम इंटीरियर पार्ट है। अब ये गर्भगृह जो है, तो गर्भगृह में क्या होता था, डेटी जो देवी देवता होते हैं, जैसे अब यहाँ देखेंगे कांदरिया महादेव, तो भगवान शिव का क्या होगा, यहाँ पे डेटी का स्थान हो गया। अब यहाँ पे क्या है, तो राजा, राजा की फैमिली के लोग और कुछ प्रीस्ट ही अंदर जाते हैं, ये ओपन टू ऑल टाइप से नहीं रहता है, ठीक, एक परिक्रमा पाथ भी रहता है। और तो इस तरह से ये तीन सेगमेंट अगर हम देखें तो मेन गेटवे, महामंडपा और गर्भगृह, तो ये इस तरह से क्या किया जाता था, बनाया जाता था। अभी क्या है, आपको भी एमसीक्यू वगैरह में इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं जो 7th क्लास में है। और उसके अलावा क्या है, जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी करें तो आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आना चाहिए। यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से और भी दूसरे एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से ये बहुत जरूरी हो जाता है कि आपको टेम्पल कंस्ट्रक्शन के जो आर्ट हैं, जैसे अगर आपको ध्यान हो सिक्स क्लास में पढ़ा है आपने, क्या मतलब सिक्स क्लास वाली ncert में सिक्स क्लास के बच्चे पढ़ के आए और आपको पता होना चाहिए कि नॉर्थ इंडिया में जो कंस्ट्रक्शन होता है वो कौन सा स्टाइल है, नगरम स्टाइल, ठीक है, और ये द्रविडियन स्टाइल। तो अब आपको ये रिलेट करते चलना है, ये कौन सी स्टाइल में कंस्ट्रक्ट हुआ है, नगरम स्टाइल में। तो नगरम स्टाइल में क्या है, देखो यहाँ पे शिखरा जो है, तो शिखरा मल्टीपल शिखरा होते हैं, ऊपर कलश होता है, ये सारी चीजें। शिखरा पे ध्यान देना क्योंकि आगे आप जो दूसरा एग्जाम्पल देखेंगे उसमें शिखरा से कहानी फिर मैं रिलेट करवाऊंगा, ठीक है। अब ये खजुराहो टेम्पल तो जो मैंने आपको बताया, पूरे खजुराहो टेम्पल का जो पूरा कैंपस है उसमें और भी बहुत सारे दूसरे दूसरे टेम्पल्स हैं और स्कल्पचर्स, ठीक है, स्कल्पचर्स जो हैं, तो यहाँ पे जो मूर्तियां हैं वो मूर्तियां क्या है, वो मूर्तियां एक तरह से आप देखोगे तो कहीं ना कहीं हिस्टोरियंस उस चीज पे डिस्प्यूटेड है कि यहाँ पे जो जिस तरह की मूर्तियां बना, बनाई हैं, ठीक है, तो वो मूर्तियां टेम्पल के साथ में रिलेट नहीं हो रही है, उस समय का कल्चर कैसा था, ये क्या है, एक मैटर ऑफ डिस्कशन है, क्लियर। तो उस तरह से ये जो टेम्पल है, ये टेम्पल क्या है, बहुत सारी मिस्ट्रीज को लेके चलता है और आप कह सकते हो कि जो आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट है, ठीक, जो आर्टिस्ट की बोलते हैं ना कारीगरी, तो कारीगरी की एक जो पीक है उस चीज को भी दर्शाता है पूरे खजुराहो टेम्पल जितने भी मंदिर है ना वो सारे मंदिर। तो the Khajuraho complex contained royal temples where commoners were not allowed, ठीक है, they were not allowed entry, तो उनको अंदर नहीं जाने दिया जाता था अधिकतर कॉमनर्स को। तो रॉयल टेम्पल्स होते थे, बहुत सारे टेम्पल्स है जैसे मैंने बताया। The temples were decorated with elaborately carved sculptures, तो स्कल्पचर्स जो होते थे इसमें जो, जो मूर्तियां लगी वही मैं बता रहा हूं, तो बहुत ज्यादा क्या होती है, बहुत ज्यादा डेकोरेटेड और बहुत ज्यादा बारीकी से बनाई गई थी। ये खजुराहो टेम्पल की कहानी हो गई है। आगे अगर देखते हैं हम तो दूसरा एग्जाम्पल एक और क्या है हमारे पास में, राज राजेश्वरा टेम्पल। राज राजेश्वरा टेम्पल जो भगवान शिव को फिर यहाँ पे कह सकते हैं भगवान शिव के लिए एक टेम्पल बनाया गया, और ये कहां बनाया गया, Thanjavur also known as Brihadeeswara temple. Brihadeeswara temple भी कहा जाता है। गांगई कोंडा चोलापुरम, ध्यान है आपको, चैप्टर 2 में पढ़ के आए हैं हम, चोला एम्पायर। तो चोला एम्पायर के जो रूलर थे राजा राजा चोलावन, इनके बेटे का नाम क्या था, राजेंद्र वन। ऐसे चीजों को ध्यान करना है। तो मतलब राजा राजा चोला वन ने बनाना चालू किया, राजेंद्र वन ने उसमें कंट्रीब्यूशन करता रहा। तो इस तरह से ये जो, अ, राजा राजेश्वर टेंपल जो है, ठीक है, ये अभी ध्यान रखना क्योंकि आगे ये चीजें फिर बताऊंगा मैं आपको। अभी मैं आपको सिर्फ कंस्ट्रक्शन का वो वाला पर्सपेक्टिव बता रहा हूं कि किस तरह से कंस्ट्रक्ट किए जाते थे टेम्पल्स। मतलब जो टॉपिक है तो हमारे टॉपिक में अभी सिर्फ कंस्ट्रक्शन वाला सेगमेंट बताया है, अब इसके पीछे के कारण क्या थे वो आप अगले वीडियो में पढ़ोगे, ठीक है। तो क्या होता है कि राजा राजेश्वर जो, राजा राजेश्वर टेम्पल जो है तो वो राजा राजा चोला वन ने बनाया। तो आप देखोगे टेम्पल के नाम में और इनके नाम में कुछ सिमिलरिटी आ जाती है और ये इंटेंशनली किया जाता है, क्यों आगे बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। ये सारी चीजें। अब ये जो टेम्पल है तो इस टेम्पल में और अभी जो पीछे टेम्पल देखा हमने कांदेरिया महादेव, उन दोनों में आपको क्या करना है, एनालिसिस भी ड्रॉ आउट करना है, अभी करते हैं। तो ये टेम्पल बनाया गया कहां पे, थंजावुर में, गांगईकोंडा चोलापुरम जो चोला का कैपिटल सिटी रहा, ठीक। फिर क्या है, अब have a look on its architectural, architectural designs. इसके आर्किटेक्चरल डिजाइन को देखो, अच्छे से समझो। तो अब यहां पे क्या देखोगे कि यहां पे जो शिखर है, ठीक है, इस शिखर को क्या कहा जाता है। अब देखो मैंने आपको भी बताया क्या कि नगरम स्टाइल नॉर्थ इंडिया में, साउथ इंडिया में द्रविडियन स्टाइल। अब द्रविडियन स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन जो है वो थोड़ा डिफरेंट होता है। तो यहां पे आप एनालिसिस ड्रॉ करना, देखो क्या है। तो द्रविडियन स्टाइल में एक अलग चीज क्या होती है कि बाउंड्री रहती है, बाउंड्री में एक मेन गेट रहता है। मतलब साउथ इंडिया में जो टेम्पल्स बनाए गए तो इस तरह से अंदर एक कैंपस रहेगा, कैंपस के बाहर मतलब एक बाउंड्री रहेगी और कैंपस के बाहर क्या रहेगा, जो एंट्रेंस रहेगा। तो एंट्रेंस गेट को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, जिसे गोपुरम कहा जाता है, गोपुरम। और उसके बाद में मंदिर अंदर है, तो हमने खान-, अ, मंदिर अंदर है, मंदिर में अंदर क्या है, ऊपर की तरफ जो शिखर होता है, इसे शिखर को क्या विमाना भी कहा जाता है, ठीक है। द्रविडियन स्टाइल में इसे विमाना भी कहा जाता है और ये विमाना आपको यहां देखने को मिलेगा। ये विमाना कंस्ट्रक्ट किया गया है कहां पे, तो राजा राजेश्वर टेम्पल जो है उसके ऊपर। अब क्या है, ये बहुत ज्यादा हाइटेड होते हैं। हाइटेड मतलब जो हमने अभी पीछे देखा, ठीक है, अ, कांदेरिया महादेव का टेम्पल जो देखा, तो उससे ज्यादा ऊंचा होता है इसका शिखर। इसका शिखर पिरामिड टाइप होता है। तो द्रविडियन स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन में जो मंदिर बनाए गए हैं तो उनका, अ, जो, अ, शिखर है, उनका जो विमान है जिसे विमान कहा जाता है, वो क्या होता है, बहुत ज्यादा पिरामिड की तरह होता है और ऊंचा ज्यादा होता है वो, ठीक। Raja Rajeshwar temple at Thanjavur had the tallest shikhara amongst temple of its time, ठीक है। तो उस टाइम के मिडिवल टाइम पीरियड के जितने भी मंदिर बने हैं तो उन सभी मंदिरों में सबसे ऊंचा शिखर जो है वो राजा राजेश्वर टेम्पल का है, ठीक है, राजा राजेश्वर टेम्पल का है, which was being built by Raja Raja Chola one. Later on, uh, the developmental work was carried on by Rajendra one, ठीक। अब आप सवाल ये पूछेंगे सर ये बना कैसे, ठीक है, बना कैसे मतलब अब आप बोलेंगे उस समय पे ना तो क्या थी, कोई क्रेन थी, कोई क्रेन आती थी क्या उस समय पे, क्रेन कुछ नहीं था, ठीक है ना। उस समय पे ऐसा भी नहीं था कि लोग सब हाथ से पूरा उठा देंगे, मतलब इतनी ताकत भी नहीं थी। तो चलो एलिफेंट्स का यूज किया गया, लेकिन आप एलिफेंट्स को ऊपर कैसे चढ़ाओगे, एलिफेंट्स को कौन उठाएगा भाई?
तो उस तरह से एक क्वेश्चन आता है, सर बनाया कैसे गया होगा इतना, जब आप कह रहे हैं कि शिखर बहुत ज्यादा ऊंचा है तो बनाया कैसे गया होगा। अब उसके पीछे की कहानी सुनो, इंटरेस्टिंग, ठीक है। देखो क्या होता है, ये जो शिखरा आप की आप बात कर रहे हैं, ठीक है, शिखरा की जो आप बात कर रहे हैं कि इस तरह से ये शिखरा बनाया है ऊपर, ठीक है, जिसे विमाना कहा जाता है, तो ये शिखरा जो है, ठीक है, आपकी बुक में विमाना नहीं दिया, लेकिन मैं बता रहा हूं आपको क्योंकि दो तरह के ऑडियंस देख रहे हैं, अब डिलेमा में फंस जाते हैं कि कभी-कभी बहुत सारी चीजें बताने की मन करती है, लेकिन 7th class के बच्चे बोलेंगे इतना सारा क्यों बताना है, तो एक बैलेंस बना के चल रहे हैं, लेकिन ये जरूरी है। साउथ इंडिया में जो टेम्पल्स बनते हैं उनके शिखर को विमाना कहा जाता है, ठीक है। अब देखो क्या है, तो शिखरा जो है, तो look into the practical aspect of construction. Practically अगर देखो समझो कि कैसे बनाया जाता है वो, तो ये मंदिर का शिखरा है मान लो, ठीक है, मंदिर का नीचे का कैंपस है और ये सारा इस तरह से मंदिर आ गए हैं। अब आप देखोगे तो आपने मंदिर तो कंस्ट्रक्ट कर दिया, लेकिन अब इतना ऊंचा पिरामिड कैसे बनाओगे, लोग तो इतने बड़े बड़े हैं, ठीक है, इतना ऊंचा पिरामिड कैसे बनाया जाएगा। तो अब आप बोलोगे सर, मैं जो आपको आगे आर्ग्यूमेंट देने वाला हूं, आप बोलोगे सर ऐसा हो ही नहीं सकता, लेकिन ऐसा ही हुआ था। क्या किया गया है कि यहां पे ऐसा एक मिट्टी का क्या किया गया है, पूरा पहाड़ बनाया गया है। बिलीव करोगे, पूरा पहाड़ बनाया गया है। मतलब पहले पहाड़ की हाइट ये रही होगी, ठीक, फिर यहां तक क्या है, अब आप पहाड़ के ऊपर जैसे जो स्टोन्स वगैरह, अब ये शिखरा के ऊपर जो पत्थर रखे हैं तो ये बहुत भारी है। ये ऊपर जो सबसे ऊपर स्टोन देखने को मिल रहा है आपको, कलश देखने को जो मिल रहा है वो, अ, 90 टन्स का है। तो अब इतना बड़ा, इतना वजन तो आप क्या है, हाथ मतलब उठा ही नहीं सकते हो ना प्रैक्टिकली, तो इतना सारा वजन आप कैसे ले जाओगे वहां पे, इतना भारी पत्थर कैसे ले जाओगे, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या है, तो ये यहां तक पहुंचाने के लिए स्टाइल क्या लगाई गई थी कि अभी शिखरा नहीं बना है, मान लो जैसे अभी शिखरा नहीं बना है, तो अब इसके ऊपर शिखरा बनाना है आपको ऐसा, तो शिखरा बनाने के लिए क्या किया गया, ऐसा एक तरह से पाथ बनाया गया, ठीक, समझना मैं कंस्ट्रक्शन बता रहा हूं कैसे हुआ गया। Look into the practical aspect of construction. तो the architects build an incline path to the top of the temple. ये जो टॉप है टेंपल का, यहां तक एक इंक्लाइन पाथ बनाया गया है। अब देखो इंक्लाइन पाथ एक ऐसा भी बनाया जा सकता था यहीं के यहीं, लेकिन ये बहुत ज्यादा स्टीप हो गया। अब जैसे क्या है, आप मान लो बाईसाइकिल चला रहे हो, अब आपको बाईसाइकिल चलाना है ऐसे पहाड़ पे, तो आप यहां तक जाओगे वापस फिसल के आ जाओगे, तो बहुत ज्यादा अगर स्टीप रहता है ये, तो इतना भारी जो पत्थर ले जाना था ऊपर वो ले जा ही नहीं पाओगे आप। तो इंक्लाइन पाथ बनाया एक, और इंक्लाइन पाथ की लेंथ भी बहुत ज्यादा रखी ताकि आसानी से उस पत्थर को ले जाया जा सके, ठीक है। तो the architects build an incline path to the top of the temple, ठीक है, टेंपल के टॉप तक, place the boulders on the rollers and rolled it the way to the top. और इस तरह से फिर रोलर्स पे बोल्डर रखने के बाद में पत्थर है, अब इसको गोल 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 करके ले जाएंगे और यहां तक लाएंगे, और फिर उसे मतलब ये फिर धीरे धीरे शिखरा का कंस्ट्रक्शन होगा। तो ऐसे पत्थर्स में फिर ये जो जितने भी स्टोन्स रखने वाले हैं तो उन सारे स्टोन्स में नक्काशी की जाएगी, ठीक है, उसमें बारीकी की जाएगी जो भी डिजाइन बनाना है, और ऐसे शिखरा तैयार होगा। सोचो कितनी मेहनत लगी होगी प्रैक्टिकली करके, मतलब इमेजिन करो आंख बंद करके ये ऐसे बन रहा होगा, कितनी मेहनत लगी होगी। इतना बड़ा आपको पहाड़ टाइप से एक रास्ता बनाना है, ठीक है, और मजे की बात क्या है, रास्ता बनाने के बाद वापस हटाना भी है। देखो तो आर्किटेक्ट्स ने सारा पूरा काम किया, एक इंक्लाइन पाथ बना के फिर इस तरह से शिखरा बनाया। क्यों, वाई, तो समझना उस चीज को, वो बनाने का कारण यह था कि आप रखोगे कैसे, इस कारण से ऐसा बनाया। फिर the path started more than 4 kilometre away so that it could It would not be too steep, ठीक है। अब क्या होता है कि ये पाथ को भी उन्होंने, मैं जैसे बताया ना कि यहां से यहां भी बना सकते थे, लेकिन बहुत ज्यादा स्टीप हो जाता, तो स्टीपनेस ना रहे इसके लिए उसको बहुत दूर, चार किलोमीटर, बहुत दूर भी कितना, जहां आज मंदिर बना है वहां से चार किलोमीटर दूर इस तरह का रास्ता बनाया है। अब आप बोलोगे सर आज तो दिखता ही नहीं है वो, ठीक है, तो आज नहीं दिखेगा, इसे हटाया भी गया वापस, क्यों? क्योंकि बीच मंदिर में यहां पे इस तरह की चीज रहेगी, अच्छी लगेगी क्या? नहीं रहेगी। फिर आप बोलोगे सर डाउट आया है क्या कि क्या प्रूफ है कि ये ऐसा कभी इंक्लाइन पाथ बनाया गया होगा? तो इंक्लाइन पाथ बनाया गया होगा उसके पीछे की कहानी ये भी सुन लो आप कि चार किलोमीटर दूर पे एक गांव है, क्या नाम है? चारूपल्लम, ठीक है। चारूपल्लम का मतलब क्या होता है? विलेज ऑफ द इंक्लाइन, मतलब चार किलोमीटर दूर, मंदिर से चार किलोमीटर दूर जो गांव रहा होगा, ठीक है, वहां से वो पाथ बनाना चालू किया होगा, वहां से वो पाथ बनाना चालू किया होगा, इस कारण से उसका नाम क्या रख दिया? चारूपल्लम, ठीक है। आ, क्या? विलेज ऑफ द इंक्लाइन। तो फैक्ट्स है हमारे पास, डेटा है जो बताता है कि हां इस तरह से कंस्ट्रक्ट किया गया था। आया समझ में? देखो समझो अब जरा। तो temple construction in the early eleventh century. अब मैं थोड़ा सा आपको क्या बताता हूं, इनसाइडर पर्सपेक्टिव बताता हूं एक, फिर उसके साथ में हम कंपेयर कर लेंगे एक बार और दोनों चीजों को। तो आपने अभी देखा कि जो टेम्पल कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ये क्यों हम मिडिवल का पार्ट पढ़ रहे हैं, क्योंकि अर्ली मिडिवल में हमारे यहाँ पे साउथ इंडिया में खास करके अगर देखें तो जो rulers थे वो हिंदू rulers थे, उन्होंने टेम्पल्स बनाए, उनका स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन क्या था, ठीक है, कंस्ट्रक्शन टेक्निक्स क्या थी वो हमने देखी। अभी नॉर्थ और साउथ में अगर हम देखते हैं तो वहां पे क्या डिफरेंस है मेन, ये देखो। तो अब जैसे नॉर्थ इंडिया में क्या है, मैंने अभी बताया आपको कि नॉर्थ इंडिया में नगरम स्टाइल है, साउथ में द्रविडियन, साउथ में द्रविडियन स्टाइल है। नगरम स्टाइल के देखो क्या है, तो वो एक रेज्ड प्लेटफॉर्म जो रहता है, मतलब जमीन से एक ऊंचा हुआ प्लेटफॉर्म रहेगा, उसके ऊपर मंदिर बनाया। यहां पे क्या है, जमीन पे ही मंदिर बन रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या है, मैंने बताया यहां पे बाउंड्रीज, जैसे हम, मैं आपको एक लेमन ड्राइंग बताता हूं आपको, ठीक है। तो जैसे क्या रहता है कि यहां पे आप एक प्लेटफॉर्म के ऊपर मंदिर बनाओगे, ठीक। यहां साउथ इंडिया में क्या हो रहा है, साउथ इंडिया में आप एक बाउंड्री के अंदर बनाओगे, मतलब चारों तरफ से क्या रहेगी आपकी एक बाउंड्री रहेगी, उसके अंदर मंदिर बनाओगे, लेकिन कोई रेज प्लेटफॉर्म टाइप से चीज नहीं रहेगी, ठीक है। चलो ऐसा, तो ये यहाँ पे क्या दे रहे हो आप, रेज प्लेटफॉर्म दे रहे हो और यहाँ बाउंड्री दे रहे हो। फिर उसके बाद में क्या रहता है, तो यहाँ के जो मंदिर देखोगे आप तो मल्टीपल शिखरा है, ठीक है। तो मंदिर के ऊपर क्या रहेंगे, मल्टीपल शिखरा रहेंगे। यहाँ पे जो मंदिर अंदर रहेगा बाउंड्री के अंदर में, तो यहाँ पे शिखरा एक रहेगा लेकिन ऊंचा रहेगा, विमाना जाता है जिसे विमाना के नाम से जानते हैं। यहाँ पे गोपुरम टाइप से गेट रहता है, ठीक है, यहाँ पे गेट इसी में रहता है, डेकोरेटेड रहता है लेकिन इसी में रहता है। तो इस तरह से क्या है कि नॉर्थ की और साउथ की जो स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन है, ठीक है, टेम्पल कंस्ट्रक्शन की जो स्टाइल है वो अलग होती है, वो मैंने आपको बताई, ठीक। तो अब देखो आपको यहाँ पे यही एनालाइज करना था कि किस तरह से जो कांदेरिया महादेव टेम्पल है और किस तरह से जो आ, रा, आ, राजा राजेश्वरम टेम्पल है, दोनों एक दूसरे से डिफरेंट है, ठीक है। तो what differences do you notice between the shikhara of two temples? तो शिखरा की अगर बात आए तो ये क्या है, पिरामिड शेप में और बहुत ज्यादा ऊंचे होते हैं। यहां पे शिखरा जो रहते हैं वो उतने ज्यादा ऊंचे नहीं रहते, बाकी शिखरा दोनों में है। यहां पे मल्टीपल शिखरा है, यहाँ पे इंडिविजुअल शिखरा एक, ठीक। फिर क्या है आगे, तो can you make out that the shikharas of Raja Rajeshwar temple is twice high as that of Kandariya Mahadev. समझ लो इस चीज को, ये जो शिखरा है इसकी हाइट से डबल हाइट है इस शिखरा की, जिसे विमान भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये सारा सब कुछ था किस बारे में, temple construction in early eleventh century. Early eleventh century में किस तरह से मंदिर बनाए जाते थे वो मैंने आपको बताया। तो अब देखो एक बार चैप्टर को फिर से हम क्या करते हैं, चैप्टर के टॉपिक को चैप्टर के साथ रिलेट करते हैं। Rulers and buildings, तो rulers जो थे वो बिल्डिंग्स बनवाते थे और हर टाइम पीरियड में क्या है, आर्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन जो है वो चेंज होते जाएगा। अब अभी आपने टेम्पल्स देखे, तो अगर इसे हम टाइमलाइन पे देखें, जैसे टाइमलाइन पे देखें तो क्या है, ये पूरा मिडिवल पीरियड है मान लो, ठीक है, पूरा मिडिवल पीरियड है, मतलब 1850 से ले लेते हैं हम, एटीन सेंचुरी तक ले लेंगे, 1750 तक ले लो चलो, ठीक है, 1750 तक। अब इस टाइम पीरियड में आप देखोगे तो ये स्टार्टिंग वाला जो फेज रहा, ठीक है, जिसे अर्ली मिडेवल कहा जाता है, अर्ली मिडेवल कहा जाता है। अर्ली मिडेवल में क्या है, हिंदू rulers हैं, तो हमने देख लिया कि टेम्पल कंस्ट्रक्शन की टेक्निक्स क्या थी उनके पास में। अब यहां पे कौन आ जाएंगे, अब यहां पे मान लो चलो दिल्ली सल्तनत आएगी, ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत में अब क्या बनाएंगे, मॉस्क वगैरह बनाएंगे, वो मस्जिद बनाएंगे। तो अब Next Video में हम क्या करेंगे, अब उसी टॉपिक को और कॉम्प्रिहेंसिव लेंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन बताया, टेम्पल्स के बारे में और भी कुछ चीजें हैं जो हम Next Video में पढ़ेंगे, टेम्पल्स, मॉस्क और उन सारी चीजों के बारे में। फाइन, I hope यहां तक चीजें क्लियर हैं। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. I hope you enjoyed the video lecture. आपको कुछ वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन यहां से मिली है, इसे इंप्लीमेंट करना, ठीक है। कहां पे, तो अब जब आप मंदिरों में घूमने जाएंगे ना तब वहां देखना। देखो मैं बार बार बताता हूं, एक बार और बताता हूं क्या कि एसएसटी एक लिविंग सब्जेक्ट है, मतलब जिंदा सब्जेक्ट है, आप अपने आजू बाजू देख सकते हो, सारे सब्जेक्ट्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री सब कुछ होता है, लेकिन एसएसटी से जो दूर भागते हैं ना हम, तो उसको, उससे दूर भागने का सीधा सा सिंपल सा सोल्यूशन ये है कि उसे अपने आजू बाजू ऑब्जर्व करो, ठीक है। अब करना और बताना मुझे, क्लियर है। तो Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स, टॉपिक्स, सारी चीजें इसी तरह से सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी Magnet Brains के बारे में बताना है। मिलते हैं Next Video लेक्चर में। Till then stay connected, keep learning with Magnet Brains. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे building temples, mosques and tanks. इस टॉपिक को पढ़ेंगे, समझेंगे, अच्छे से देखना और समझना। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरह से अर्ली मिडिवल पीरियड में टेम्पल्स को कंस्ट्रक्ट किया जाता था। तो जो टेक्निक थी वो समझी हमने। पिछले दो वीडियो से भी हम यही देख रहे हैं, मतलब कि हमने पहले देखा कि कॉर्बेल्ड ट्रेबियट टेक्निक थी एक आर्चेस वगैरह बनाने की, विंडोज वगैरह जो भी बनाना है आपको, डोर बनाना है, विंडो बनाना है, जो बनाना है, ठीक है। उसी में हमने क्या देखा कि फिर बाद में जो टेक्निक्स ट्रू आर्च वाली जो डेवलप हुई उसे हम क्या कहते हैं, आर्क्वेट। तो वो दो टेक्निक देखी। उन दो टेक्निक के बाद में फिर हमने क्या देखा कि टेम्पल कंस्ट्रक्शन जो हुए तो कांदरिया महादेव और राजा राजेश्वरम टेम्पल जो है, तो उनके एग्जाम्पल से हमने समझा कि किस तरह से नॉर्थ और साउथ में अलग अलग स्टाइल थी। शिखरा की अलग स्टाइल थी, ठीक है। टेम्पल कंस्ट्रक्शन का इन जनरल द्रविडियन और नगरम स्टाइल जो था दोनों अलग अलग था। तो हमने वो सब कुछ देख लिया है, ठीक है। तो अभी तक हमने टेक्निकल एंड पे काम करा है, मतलब हमने कंस्ट्रक्शन होता कैसे था वो देखा। अब हम जो देखने वाले तो अब हम फ्रंट एंड पे आने वाले हैं कि किसने क्या किया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, तो ये जो टॉपिक है ये क्या है, building temples, mosque and tanks. अब टैंक्स में आर्मी वाले मत सोच लेना आप क्या हमला करने के लिए उस समय से टैंक बनाने लगे थे, वो वाले टैंक नहीं है। टैंक मतलब क्या, पानी के टैंक। पानी के टैंक क्यों, तो उसके पीछे का कारण मैं समझाऊंगा आपको इसी वीडियो लेक्चर में, ठीक है। तो देखो समझो आराम से, क्या करना है कि आपको ध्यान रखना है पूरा, यहाँ पे एक एक चीज जो बताते जा रहा हूं, अपने आप चीजें अपने आप सिंप्लीफाई होती चली जाएगी, फाइन। तो टेम्पल्स और मॉस्क ये चीजें जो है, अब ये क्या है, these are considered as the place places of worship, ठीक है। आस्था का केंद्र है, आप पूजा करते हो, आपकी जो श्रद्धा है आप लेके जाते हो वहां पे, हाथ जोड़ते हो भगवान के सामने। तो आप क्या करते हो, आप इन्हें बहुत अच्छी तरह से बनाओगे, मतलब बहुत सुंदर। देखो सिंपल सी चीज है, जब गणेश उत्सव होता है तो हम कॉलोनी में पांडाल बनाते हैं, आप देखते हो बच्चे दिन रात मेहनत करते हैं, ठीक है। आप घर में भी अगर आप पांडाल बनाते हो तो आप पूरा लुपझुप लुपझुप सारी लाइट लगा दोगे, सब कुछ कर दोगे। तो आप क्यों, क्योंकि आपका वो, आपकी आस्था जुड़ी हुई है, आपके इमोशंस जुड़े हुए हैं, ठीक है। आप वहां पे पूजा करोगे। तो एक कारण तो ये होता था जिससे, मतलब एक फैक्टर ये होता था जिस कारण से क्या होता था, बहुत भव्य मंदिर बनाए जाते थे, बहुत भव्य मस्जिद बनाए जाते थे, बड़े बड़े से, खूब पैसा लगाया जाता था उनमें। किसके द्वारा, rulers के द्वारा। और दूसरा एक और कारण था, देखो क्या है दूसरा एक और कारण क्या था, तो they were also meant to demonstrate the power, wealth and devotion of the patron. अब देखो क्या है, पहले एक में आपको इन जनरल में देखो, सोसाइटी तब भी वही थी, आज भी वही है। सोसाइटी में लोग जो हरकतें करते हैं ना, वो आप एक लाइन ड्रॉ कर सकते हो कि हाँ ये पैटर्न है। आज क्या होता है, किसी के पास पैसा है तो वो अपने पैसे को कैसे दिखाएगा, ऐसा तो नहीं कि पैसे के कपड़े पहन के घूमने लगेगा वो, ठीक है, या फिर अपने पैसे पूरे हाथ में लेके चलेगा। वो अपने पैसे को कैसे दिखाएगा, तो अपना घर बहुत भव्य बनवाएगा, ठीक है। वो क्या करेगा, वो अपने पैसे को दिखाएगा, कार बहुत महंगी रखेगा। वो अपने पैसे को दिखाएगा कि उसके शौक बड़े महंगे रहेंगे, ठीक है। वो चीज रहती है। वही यहां पे भी था कि अब राजा के पास में पैसा है तो पैसे को दिखाएगा कैसे, ना कार थी वहां पे, ठीक है, ना मतलब इस तरह से घर वर कुछ था, ना ऐसा कुछ भी था कि आप आ, ऐसे शौक रखो। तो वो अपने पैसे को कहां से दर्शाता था, अपनी पावर को कैसे दर्शाता था, तो they were also meant to demonstrate, मतलब आप दिखावा कर रहे हो, demonstrate the power, wealth and devotion of the patron. Devotion भी एक चीज है कि मतलब आप क्या है कि आप अगर किसी भगवान को मानते हो तो आप उन भगवान के लिए अपना इतना वेल्थ लगा दे रहे हो, ठीक है। पैट्रॉन मतलब क्या है कि जो राजा है, जो बनवा रहा है, जो सारी चीजें कर रहा है। तो इस कारण से मंदिर वगैरह बनाए जाते थे। और आगे आप अभी नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे क्या कि टेम्पल्स पे अटैक होते थे, तो टेम्पल्स पे अटैक भी इसी कारण से होते थे क्योंकि टेम्पल्स सिर्फ भग, अब भगवान से किसकी दुश्मनी बताओ जरा दो मिनट के लिए, ठीक है। अब जब हम देखेंगे हमारे यहाँ जब इस्लामिक rulers आते हैं, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट से, जैसे आपने भी पिछले वीडियो में पिछले चैप्टर में देख के आए थे क्या कि बाबर वगैरह जो आए, तो बाबर से पहले भी आपने जो देखा था और चैप्टर में दिल्ली सुल्तान जो आए, तो वो लोग कहां पे आए, वो नॉर्थ वेस्ट से आए, उन्होंने मंदिर वगैरह पे हमले किए। जैसे मोहम्मद गौरी की बात करते हो आप, महमूद ऑफ गजनी की बात करते हो, तो इन लोगों ने मंदिरों पे हमले किए थे। क्यों? क्योंकि ये मंदिर क्या थे, ये हमारे यहाँ के सिर्फ भगवान को नहीं दर्शा रहे थे, ये हमारे यहाँ की पावर वेल्थ को दर्शाते थे। लूटपाट की गई खूब, आगे बताऊंगा मैं आपको इसी वीडियो में, ठीक है। ये पूरी कहानी समझ में आई आपको कि टेम्पल्स और मॉस्क क्यों बनाए जाते थे और उनका सिग्निफिकेंस क्या है। अब आगे देखो क्या, तो अब एग्जाम्पल देखते हैं जरा किसने क्या करवाया। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे हम देखें राजा राजेश्वर टेम्पल, अभी पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया उसका कंस्ट्रक्शन का तरीका बताया कि कैसे इंक्लाइन पाथ बनवा के उसका बड़ा सा शिखर बनाया गया था, ध्यान है। तो अब देखो राजा राजेश्वर टेम्पल जो है, ये राजा राजेश्वर टेम्पल किसने बनाया था? Was built by king Rajendra Raja Raja Deva, ठीक है, राजा राजा वन। अब जो भी है राजा राजा वाला गाना अगर किसी के मन में गूंजने लगा तो गा लो, लेकिन नाम ध्यान रखना, ठीक है। तो अब क्या है, तो राजा राजा देवा जो है, राजा राजा वन जो है, राजेंद्र वन के पापा जो है, तो इन्होंने क्या किया था, राजा राजेश्वर टेम्पल बनाया, ठीक है। अब देखो क्या है, for the worship of his god Raja Rajeshwaram. Raja Rajeshwaram कौन है? तो शंकर भगवान है। शंकर भगवान की आराधना के लिए उन्होंने मंदिर बनवाया। अब देखो जो उनका नाम रखा मंदिर का, मंदिर में जो भगवान को जिनको जो आ, क्या मान रहे हैं अपने अप, मतलब अपने भगवान मान रहे हैं वो, तो उन्हीं से जुड़ा हुआ उसने अपना नाम भी कर लिया, राजा राजा कर लिया, ठीक है। ये क्या होता है, तो अंडरस्टैंड द नेम गेम, पूरा नेम गेम है। नेम गेम को समझना, नेम गेम क्या है कि एक जैसा नाम रख के वो क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे क्या हो रहा है कि किसी बच्चे का जन्म कब होता है, कोरोना पेंडेमिक के टाइम पे जो लॉकडाउन रहा तब, तो बच्चे का नाम ऐसा आया न्यूज़पेपर में, देखो मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, तो बच्चे का नाम क्या रख दिया, कोरोना नाम रख दिया किसी किसी ने, ठीक है। अब आप वो कोरोना नाम रख के कुछ ना कुछ मैसेज पहुंचाना चाह रहे हो कि हाँ ये कोरोना वायरस वाले पेंडेमिक के लॉकडाउन में पैदा हुआ था, ठीक है। वो बच्चा जीवन भर फिर माता पिता को बोलेगा कोरोना ही नाम मिला तुम्हें। तो उस तरह से क्या है कि ये नेम गेम ये है कि राजा अगर मंदिर के जैसा नाम रख रहा है तो वो क्या दिखाना चाह रहा है कि मंदिर के भगवान और मेरे में कुछ सिमिलरिटी है, ठीक है, कुछ सिमिलरिटीज है, हम दोनों क्या एक दूसरे से जुड़े हुए टाइप से हैं, ठीक है। वो मंदिर बनवाता है, मंदिर के भगवान के नाम के हिसाब से अपना नाम रखता है, मंदिर का नाम अपने नाम के हिसाब से रखता है, जो भी करता है, तो उसके थ्रू वो मैसेज पहुंचाना चाहता है लोगों तक, ठीक है। तो बिल्डिंग टेम्पल्स तो सिर्फ ऐसा नहीं कि हमें यही देखना है टेम्पल बन रहे तो कैसे बन रहे हैं, बस वहां पे खड़े होकर आर्किटेक्चर बन जाओ और देखते रहो, उसके पीछे के कारण को समझो आप। तो कारण क्या था, यहाँ पे मंदिर जो बनवाया, तो मंदिर बनवाने के बाद में मंदिर का नाम अपने नाम के साथ जोड़ के क्यों रखा, ताकि वो ये क्लेम कर सके हाँ भगवान और मेरे बीच में तो रिलेशन है, भगवान और मेरे बीच में क्या है, हमारी दोनों की एक तरह से मतलब मुझे भगवान ने ही पहुंचाया है, आप लोग मेरी बात मानो, मैं ही भगवान हूं, इस तरह का मैसेज वो पहुंचाना चाहता है। तो ये पूरा नेम गेम था, ठीक है। The temple was a miniature model of the World ruled by king and his allies. How? अब देखो एक चीज और समझो, तो ये जब टेंपल बनाए जाते थे ना, तो मैं बता रहा हूं कि अपनी पावर दिखाने का एक तरीका होता था। तो टेंपल में क्या होता था, जो मेन डेटी होती थी, जो मेन भगवान होते थे, तो जैसे राजा राजेश्वरम में जो शंकर भगवान थे, तो शंकर भगवान कौन हो गए, राजा राजा देवा, मतलब इस राजा के हिसाब से, ठीक है, इस किंग के हिसाब से, राजा राजा में बहुत कंफ्यूज हो जाओगे, तो किंग के हिसाब से राजा राजेश्वर मंदिर में जो भगवान है वो, वो खुद किंग है, ठीक है। और उन्होंने क्या कर दिया, और उन्होंने मंदिर के अंदर जो दूसरी डेटीज है तो वो क्या है, अपने मिनिस्टर वगैरह या फिर अपने अंडर के लोगों को बना दिया, ठीक है। तो वो जो मूर्तियां हैं या फिर वैसे जो मंदिर बनवाए गए हैं, तो वो उनके द्वारा जो रूल की, मतलब उनके अंडर में जो रूल कर रहे हैं उन लोगों से क्या किए, वैसे मंदिर बनवा दिए। तो ये जो स्टेटमेंट है ना, the temple was miniature model, miniature model of the world ruled by the king and his allies. तो क्या होता है कि जैसे किंग है तो किंग पावरफुल है, उसके जो अलाइज हैं छोटे हैं, तो वो छोटे अलाइज के मंदिर क्या रहेंगे, छोटे रहेंगे। या फिर क्या रहेगा कि किंग ने जो मंदिर बनवाया है, राजा राजेश्वरम मंदिर, ठीक है, ये जो टेंपल बनवाया है, तो इस टेंपल में क्या रहता है कि मेन डेटी जो रहेगी वो किंग को रिप्रेजेंट करेगी, और जो उसके अलाइज हैं, जो छोटे-छोटे दूसरे राजा है, सामंत हैं, उन लोगों को दूसरी छोटी-छोटी डेटीज जो हैं, छोटे-छोटे देवी, देवी देवता जो हैं, वो रिप्रेजेंट करेंगे। तो इस तरह से क्या होता था कि टेंपल एक तरह से मिनिएचर रहता था, एक छोटा मॉडल रहता था राजा, राजा के एम्पायर, राजा के अलाइज, राजा के दुश्मनों को बताने के लिए, ठीक है। तो टेंपल कुछ नहीं था, टेंपल एक तरह से लोगों के सेंटिमेंट्स हैं, प्लेसेस ऑफ वर्शिप है, लोगों के सेंटिमेंट के साथ साथ अपनी पावर को शो करने का एक तरीका है। आगे ना समझ में, सिंपल सी चीज है उसमें, बस सिंपल सा कंसेप्ट है, आपको ध्यान रहना चाहिए। अब देखो राजा राजा वन के हमारे पास फोटो जो मिली वो ये मिली, ठीक, मतलब ये ऐसा नहीं था, लेकिन एक जो साउथ में चलती है फोटो, तो वो हमने एक आपको इमेज दिखाई है, मतलब एक स्टैचू दिखाया। तो the largest temples were all constructed by kings, the other lesser deities in the temples were, uh, gods and goddesses of allies and subordinate, uh, of the rulers. वही चीज जो मैंने बताया ना, ये मिनिएचर की जो बात कर रहे हैं हम, तो वो मिनिएचर कि लार्ज, uh, लार्जेस्ट टेम्पल जो होते थे वो राजा के द्वारा, और उसके बाद में जो छोटे, uh, लेसर डेटीज जो रहती हैं, जैसे भगवान शंकर है, शंकर के बाद में अगर मान लो गणेश जी वगैरह ये है, तो वो क्या है, वो भगवान शंकर से नीचे है ना, तो दूसरे जो टेम्पल्स रहते थे, other lesser deities in temple were gods and goddesses of allies and subordinates of the ruler, ठीक है। तो अब क्या है कि जो किंग है राजा राजा वन, ठीक है, राजा राजा देव जो है, तो उसके जो दूसरे अलाइज है उनको क्या कर दिया उन्होंने, दूसरे डेटीज की तरह बता दिया, या फिर दूसरे डेटीज के टेम्पल उसके अलाइज बनाएंगे, राजा नहीं बनाएगा, क्यों? क्योंकि उसकी पावर से नीचे हो जाएगा ना। तो ये कंसेप्ट चलता था इस तरह से। तो बिल्डिंग टेम्पल्स आया समझ में। अब आगे अगर देखते हैं मॉस्क, तो अब मॉस्क वाली कहानी आ गई, बिल्डिंग टेम्पल के बाद में मॉस्क। तो मॉस्क कौन बनवाएंगे? अब दिखती बात है कि अर्ली मिडिवल पीरियड जैसे खत्म होता है, अब जब rulers आ गए, कौन, दिल्ली सुल्तान जब आ गए, तो दिल्ली सुल्तान में अगर हम देखें तो क्या है, अर्ली टर्किश rulers जो थे, ठीक है, अर्ली टर्किश rulers में क्या हो जाएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में इल्तुतमिश, रजिया, ठीक है, गियासुद्दीन बलबन, ये सब पढ़ा है चैप्टर 3 में। ये मत सोचना है सिर मत खुजाना कि पता नहीं सर किस किस के नाम ले रहे हैं। ध्यान रखो हमने सब कुछ पढ़ के आए पहले। तो जो अर्ली टर्किश रूलर थे वो जब आए कहां पे, इंडिया में आए, ठीक है, दिल्ली सल्तनत जब स्टार्ट होती है, ठीक है, इंडिया के जो इंडिजीनियस rulers थे जैसे पृथ्वीराज चौहान वगैरह, तोमराज वगैरह जो थे, उनको हराने के बाद में क्या होता है, उनको हराने के बाद में जब वो अपना रूल स्टैब्लिश करते हैं, यहां से जब चीजें फ्लरिश होती है और ज्यादा बढ़ती जाती है, तब क्या होगा, तो तब क्या होगा, मुस्लिम सुल्तान और बादशाह आ गए। बादशाह मतलब क्या है, बादशाह है, ठीक है, एक तरह से मतलब जो रूलर है। तो मुस्लिम सुल्तान और बादशाह जो आए तो उन लोगों का क्या स्टैंड था, आपने देख लिया। हमारे जो rulers थे, हिंदू rulers जो थे, ठीक है, मतलब हमारी कंट्री के जो rulers थे, तो हमारी कंट्री के rulers का तो क्या कंसेप्ट था कि वो अपने आप को भगवान के साथ रिप्लेस करना चाह रहे थे, मतलब वो अपने आप को भगवान बताना चाह रहे थे। अब मुस्लिम सुल्तान ये लोग क्या बोलते थे देखो, तो they did not claim to be the incarnation of God, वो ये नहीं बोल रहे थे कि हम भगवान हैं, but Persian court chroniclers described the sultan as the shadow of God. ये समझो क्या है कि बोल रहे हैं हम भगवान का अवतार नहीं लेकिन भगवान की परछाई है, मतलब ऐसे नहीं हम ऐसे घूम के आएंगे, डायरेक्ट नहीं बोल रहे, इनडायरेक्टली बोल रहे हैं, ठीक है। तो they did not claim to be the incarnation of God but Persian court chroniclers, ठीक है, chronicles describe the sultan as shadow of God. Shadow of God मतलब क्या कि भगवान की परछाई है। अब ये जो शेडो ऑफ गॉड वाला, टू बी मोर प्रिसाइज अगर एकदम बताऊं किसके लिए यूज किया गया है ना, तो गियासुद्दीन बलबन जो अर्ली टर्किश रूलर थे, तो रजिया सुल्तान के बाद में जो सुल्तान बनता है, तो बलबन अपने आप को यह बोलता था कि वो शेडो है, किसकी, शेडो ऑफ गॉड। कॉम्पिटिटिव्स वाले ध्यान रखना इस चीज को, ठीक। अब जैसे क्या है, तो अलाउद्दीन खिलजी के लिए जैसे यहाँ पे यूज किया गया, मैं एक चीज बताता हूं आपको क्या, अब बोलोगे आपको कैसे पता चला सर कि वो अपने आप को भगवान की परछाई का टैग लेके चलते थे, तो हमें पता चला कहां से, इंस्क्रिप्शन से। इंस्क्रिप्शन क्या होते हैं, तो पत्थर के ऊपर जो लिखा हुआ रहता है, ध्यान आया, अभी कुतुब मीनार पे भी दिखाया था मैंने आगे आपको। तो इंस्क्रिप्शन जो है कहां पे, कुव्वतुल इस्लाम, कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क जो है किसने बनाई थी, चलो फिर से एक बार टेस्ट लेते हैं आपका, आपका होमवर्क है, मैंने आपको आगे वाले वीडियोस में अभी डिस्कस करके दिया था। कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क जो है किसने बनवाना चालू किया था, ठीक है, ये पहली मॉस्क है इंडिया की, तो किसने बनवाना चालू किया था, कहां पे है, दिल्ली में है, चलो ठीक है, तो आपको नाम बताना है किसने बनवाना चालू किया था। तो ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखना इंस्क्रिप्शन इन कुव्वतुल इस्लाम, वहां से एक जो हमें पत्थर मिलता है उस पर जो हमें राइटिंग्स मिलती है तो उससे हमें पता चलता है that inscription explain that God choose Alauddin Khilji, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ये जो है तो as a king because he had the qualities of Moses and Solomon. अब ये क्या है मोसेस एंड सोलेमोन, इनके बारे में पहले समझा देता हूं। मतलब पहले तो ये समझ लो कि इंस्क्रिप्शन ये बोल रहा है कि भगवान ने अलाउद्दीन खिलजी को चूज किया और हमारा रूलर बनाया है, ठीक है, तो शेडो ऑफ गॉड हो गया एक तरह से कि भगवान ने अलाउद्दीन खिलजी को पहुंचाया है यहाँ पे। ये किसने बोला? तो एक इंस्क्रिप्शन मिलता है हमें, एक पत्थर मिलता है, उस पर ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। भगवान ने क्यों पहुंचाया? Because he had the quality of Moses and Solomon. अब मोसेस को आप मूसा, मूसा भी शब्द यूज कर सकते हो, मूसा मोसेस बना, सोलेमोन जो है तो सलमान से ही सोलेमोन बना है। अब ये जो चीज है ना, इस चीज को मैं आपको थोड़ा सा रिलेट कर देता हूं। मोसेस कौन है? तो एक प्रॉफिट की तरह माना जाता है, एक पैगंबर की तरह माना जाता है इस्लाम में। और कुरान में किसी एक प्रॉफिट का नाम आया, अगर कुरान में सबसे ज्यादा किसी प्रॉफिट का नाम आया तो मूसा का आया है। मूसा मतलब मोसेस वही यूज किया गया है, ठीक है। तो कुरान में अगर किसी एक स्पेसिफिक प्रॉफिट का सबसे ज्यादा बार नाम आया है तो कुरान में मूसा का नाम आया है, मोसेस का आया है, जो आपकी बुक में लिखा है कुरान में मूसा नाम से आया है, ठीक है। अब ये क्या है तो ये एक ऐसे प्रॉफिट थे जो कहां जाते हैं, Pharaoh of Egypt, Pharaoh of Egypt मतलब इजिप्ट के राजा के पास जाते हैं और इजिप्ट के राजा के पास जाने के बाद में वहां जो इजरायलीज थे उनको आजाद करवाते हैं, ठीक है, गुलामी से आजादी दिलवाते हैं। तो मतलब इन्होंने एक महान काम किया था, ऐसा कह सकते हैं। धर्म के हिसाब से कुरान में इन्होंने एक महान काम किया था, पैगंबर थे, ठीक है। अब क्या हो गया, पैगंबर थे मतलब वो भगवान का दर्जा, अल्लाह का दर्जा दे दिया। तो उस सेंस में क्या हो गया कि आप देखते हो अगर इंस्क्रिप्शन जो ये, तो ये इंस्क्रिप्शन क्या बोल रहा है, अलाउद्दीन खिलजी क्या है, भगवान की परछाई है, ठीक है, पैगंबर, पैगंबर की तरह उनके अंदर क्या है, दिमाग है, ये सारी चीजें। फिर जैसे सोलोमन, तो सोलोमन भी क्या है, इस्लाम में एक इंसान है जिन्होंने क्या है, मतलब कुरान में इनका जिक्र होता है जो बहुत ज्यादा क्या थे, बहुत ज्यादा ज्ञानी थे, ठीक है, राजा थे जो बहुत ज्यादा ज्ञानी थे, जिनके पास बहुत ज्यादा दिमाग था, ठीक है। उन्होंने, उनसे एक बार ऐसा होता है कि भगवान सपने में आते और पूछते हैं कि क्या चाहिए तुम्हें, तो वो क्या बोल देते हैं, वो बोल देते हैं कि मुझे विजडम चाहिए, मुझे ज्ञान चाहिए। तो इस तरह से क्या है कि यहां पे बताया गया महान और ज्ञानवान वो गुण है किसके अंदर, महान और ज्ञानवान गुण है अलाउद्दीन खिलजी के लिए। तो इसी कारण से हमें इंस्क्रिप्शन में ये पता चलता है कि भगवान ने क्या किया है। देखो भगवान अल्लाह सारे नाम एक ही होते हैं, तो मैं इंटरचेंजेबली यूज कर रहा हूं, ठीक है, डोंट फील ऑफेंडेड, ठीक। अब क्या होता है, तो यहां पे क्या होता है, इसीलिए God chose Alauddin as a king because he had the qualities of Moses and Solomon. तो ये अब क्या दिख रहा है यहां पे कि डायरेक्ट यहां पे भी अगर देखोगे तो मॉस्क वगैरह जो कंस्ट्रक्ट किए गए rulers के द्वारा, तो ये बताया जाता है कि वो rulers भी क्या है, वो शेडो ऑफ गॉड है, ठीक। अब देखो क्या क्या कंस्ट्रक्ट किसने क्या किया, तो आगे अगर देखें तो जैसे जैसे नई डायनेस्टीज आते चले गई है, ठीक है, kings want to emphasize their moral rights to be the ruler. समझना इस चीज को बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या कि अब मान लो मैंने क्या किया, अभी एक रूलर था, रूलर ए जो रूल कर रहा था, अब इस रूलर ए को हरा दिया मैंने, ठीक है, रूलर ए को मैंने हरा दिया। अब रूलर ए को हराने के बाद में मैं यहां पे अपने आप को स्टैब्लिश करना चाहूंगा, लेकिन लोग बोलेंगे आपको हम क्यों मान लें कि आप हमारे राजा हो, ठीक है, लोग बोलेंगे आपको हम क्यों माने कि आप हमारे राजा हो, क्या प्रूफ है, उस तरह से बातें करेंगे। तो अब क्या होता है, अब जब उस तरह से बातें करेंगे तो न्यू डायनेस्टीज जो होगी ना, न्यू डायनेस्टीज अपने आप को स्टैब्लिश करने के लिए क्या करेगी, अपने आप को जो किंग जो है, तो king want to emphasize their moral right to be ruler.
राजा ये चाहेगा कि लोग मुझे अपना रूलर की तरह समझें, लेकिन कैसे समझेंगे? सवाल यही आता ना कि राजा आप तो चाहेगा कि लोग मुझे रूलर की तरह माने, पूछें, सारी चीजें करें, लेकिन कैसे मानेंगे? तो राजा क्या करता था, kings used to construct temples, ठीक है, टेम्पल्स। अब जैसे इस्लामिक rulers आए तो Islamic rulers use to construct mosque, ठीक है, वो मस्जिद बनवाते थे ताकि क्या हो कि लोगों को ऐसा लगे कि यार ये इंसान जो है ये इसे भगवान ने पहुंचाया तभी मंदिर मंदिर बनवा रहा है, ठीक है। मंदिर बनाने के पीछे का लॉजिक समझना, by constructing places of worship, ठीक है, by constructing places of worship provided rulers with the chance to proclaim their close relationship with God. अब मैं एक एग्जांपल देता हूं, उससे चीजें बहुत ज्यादा सिंप्लीफाइड हो जाएगी। मैं आपसे कहूंगा क्या, मैं आपसे कहूंगा कि गरीबों की सेवा करो, उसी में क्या है, धर्म का सार है, ठीक है। जिसको मदद की जरूरत है उसे मदद कर दो, उसी में धर्म का सार है। आपने मतलब किसी की मदद कर दी, किसी को जरूरत थी तो आपने क्या कर लिया, सारे तीर्थ घूम लिए। आप बोलोगे आप कौन होते हो सर बोलने वाले? और यही चीज अगर एक इंसान क्या रहता है, भगवा कपड़े पहना हुआ है, टीका वीका लगाया हुआ है, सारी चीजें, माला है उसके पास में, और वो बोलता है तो आप उसकी बात मान लोगे, ठीक है। आप क्यों बोलोगे कि ये इंसान शायद इसके पास परम ज्ञान है, ठीक है, ये धार्मिक लग रहा है, ये अगर बात बोल रहा है तो इसकी बात में क्या है, दम है। आया ना समझ में? होगा नहीं होगा ऐसा खुद सोचो दो मिनट के लिए, होगा। तो वही चीज है कि अगर कोई राजा आया, राजा बोल रहा है कि मुझे भगवान ने पहुंचाया, मैं आपके ऊपर रूल करूंगा। मैंने बताया था कि राजा क्या कर रहे हैं, राजा अपने आप को इनकारनेशन ऑफ गॉड बता रहे हैं या फिर शेडो ऑफ गॉड बता रहे हैं, जैसे इस्लामिक rulers आए थे। तो अब क्या होगा, वो बोलेंगे आप मान लोगे नहीं, लेकिन अब उसने क्या करा, सिस्टमेटिक वे में अगर बोला, कैसे है कि उसने जैसे ही अपना रूल स्टैब्लिश किया, उसने मंदिर बनवाए, मस्जिद बनवाए, और फिर क्या है, वो मंदिर मस्जिद बनवाने के बाद में वो क्या करते हैं, by constructing these places of worship rulers were being provided with the chance to proclaim. अब rulers ये प्रोक्लेम कर सकते हैं क्या कि मैं मंदिर बनवा रहा हूं, मुझे भगवान सपने में आए, या फिर कह सकते हो कि जब लोग देखेंगे कि यार इस इंसान ने इतना बड़ा मंदिर बनवाया है तो पक्की बात है कि भगवान का एक बहुत बड़ा भक्त है। और उस समय पे सोसाइटी क्या है, रिलीजियसली ड्रिवन थी, तो आप धर्म के हिसाब से आदमी को क्या कर सकते हो, ले, ले जा सकते हो। वही चीज यहां पे हुई है, ठीक है, वही चीज यहां पे हुई है। तो इस कारण से क्या होता था कि टेम्पल्स वगैरह बहुत ज्यादा बनाए जाते थे, ठीक है। तो अब rulers also offered patronage to the learned and pious, ठीक है, and tried to transform their capital and cities into great cultural centers that brought fame to their rule and their realm, ठीक है। अब देखो क्या यहाँ पे एक दो शब्द है, पॉयस मतलब क्या होता है, पवित्र होता है, ठीक। अब समझो क्या चीज है, तो इस तरह से मंदिर वगैरह बनवा दिए, लेकिन मंदिर बनवाने के साथ साथ भी अब rulers क्या करते थे, पैट्रोनेज देते थे लर्न एंड पायस लोगों को। लर्न एंड पायस मतलब क्या है, लर्न मतलब एक तरह से जिसको बहुत सारा ज्ञान हो, पायस मतलब जो पवित्र हो। तो आज भी आप देखो, देखो History क्या है, मैं एक चीज आपको बताता हूं, इंटरप्रिटेशन पकड़ना मेरा ये वाला, ठीक है।
मैंने आज तक जितनी भी हिस्ट्री पढ़ी तो एक चीज समझी है कि हिस्ट्री में क्या होता है पता है, लोग बदल जाएंगे, ठीक है, टाइम पीरियड बदल जाएगा, जगह बदल जाएगी, लेकिन जो चीजों को करने का तरीका रहता है ना, वो जो थ्रेड की बात करता हूं मैं, वो थ्रेड हमेशा एक रहेगी, एक पैटर्न चलता रहता है। क्या होता है कि उस समय पे भी rulers क्या करते थे, जो पवित्र लोग हैं, लर्न लोग हैं, तो उनको पैट्रोनेज दे देते थे, मतलब उनको अपने सानिध्य में ले आते थे, उनका खर्चा उठा लेते, अपने कोर्ट में रख लेते थे, बोलते थे कि आप आपका काम करो, आप क्या करते हो, आप गाना गाते हो बहुत अच्छा, आप हमारे कोर्ट में रह के गाना गाओ, आपके बीवी बच्चों सबको हम पाल लेंगे, ठीक है, आप आपका काम करो, आप पवित्र हैं, आपके पास ज्ञान है बहुत ज्यादा, तो आप आपके ज्ञान का इस्तेमाल क्या करो, हमारे कोर्ट में रह के करो, हम आपको आ, उस चीज के लिए पैसे देंगे या फिर हम आपका ध्यान रखेंगे, ऐसा, ठीक है। तो आज भी वही होता है, देखो हिस्ट्री वो पैटर्न में चल रही है। आज भी आप क्या देखते हो कि पॉलिटिकल लीडर्स क्या करते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स जो रहते हैं तो वो किसके साथ, किसके पास जाके अपनी पॉलिटिकल रोटियां सेकते हैं, तो आपने देखा होगा किसी संत को, संत के मतलब मान लो प्रवचन चल रहे हैं तो वहां पे जाएंगे वो, ठीक है, ताकि क्या हो, क्योंकि लोग जो हैं, जो पवित्र इंसान है, लोग उसकी रिस्पेक्ट करेंगे, और यहीं पे अगर रूलर भी इनकी रिस्पेक्ट करने लगेगा तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, लोग भी रूलर की रिस्पेक्ट करने लगेंगे। आया ना खेल समझ में? वही चीज यहां पे की जाती थी कि rulers also offered patronage to the learned and pious, जो पढ़े लिखे लोग होते थे तो उनको पैट्रोनेज देने का काम करते थे पवित्र लोगों को, ताकि क्या हो, ताकि वो एक तो सपोर्ट गेन कर सके, दूसरी चीज क्या है कि जो मंदिर वगैरह बनाए उन्होंने, जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो वो सिर्फ खाली घर बना देने से घर थोड़ी ना बन जाएगा, उसके अंदर लोगों को रहना पड़ेगा। अब आपके पास मंदिर है, आपके पास ज्ञानी लोग हैं, ठीक है, तो आप क्या होगा, एक तरह से जनता जो है तो वो राजा की रिस्पेक्ट कर लेगी। तो अल्टीमेटली बिल्डिंग, टेम्पल्स, मॉस्क वगैरह जो सारी चीजें हो रही है तो वो अपने लिए सपोर्ट बेस बढ़ाने का तरीका है एक, ठीक है, सपोर्ट बेस बढ़ाने का तरीका है, ठीक। आया समझ में? यहां तक टॉपिक रिलेट करते चलना। आगे क्या देखो, मैं आपको एक एक लाइन लेके चल रहा हूं ncert की, ठीक है। फिर क्या होता है, अब what is the rule of a just king. मैं अगर आपसे बोलूं कि ये किंग सही, एक जस्टिफाइड किंग कौन होगा, तो एक जस्टिफाइड किंग वो होगा would be an age of plenty, ठीक है। अब एज ऑफ प्लेंटी क्या है, देखो यहां पे हम सिर्फ शब्द शब्द लिखे, स्टेटमेंट नहीं है, तो शब्दों को स्टेटमेंट में बनाते हैं हम। क्या कि अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे अच्छा राजा कौन होगा, तो आप बोलेंगे सबसे अच्छा राजा वो होगा जिसके राज्य में हर चीज की क्या होगी, प्लेंटी होगी। हर चीज का मतलब क्या होगा, भंडार होगा, जिसके यहाँ पे हर चीज का भंडार। इंद्र जैसे हम कहेंगे क्या कि राम राज्य आ जाए, राम राज्य आ जाए मतलब ये कहने का तरीका है कि जहां पे क्या हो, जिसे जो चाहिए। राम राज्य की एक डेफिनेशन क्या है पता है, कि जब किसान बारिश मांगे तब बारिश हो जाए, राम राज्य होगा। तो उस तरह से क्या होता है कि एक जस्ट किंग कौन होगा, एक ऐसा किंग जिसको सब रिस्पेक्ट कर सके, तो वो किंग मतलब एक जस्टिफाइड किंग होने के लिए आपको आपके साम्राज्य में हर चीज की प्लेंटी होना चाहिए। एज ऑफ प्लेंटी मतलब आपका समय, आपका रेन ऐसा रहे कि वहां पे हर चीज अवेलेबल हो, ठीक है। तो अब देखो क्या होता है, तो rulers क्या करते थे, हर चीज अवेलेबल करवाने के लिए प्रयास करते थे। प्रयास कैसे करेंगे हर चीज के लिए, तो अब यहाँ पे पानी से जुड़ी हुई कहानी समझना आप, पानी की कहानी, ठीक है। पानी की कहानी क्या है कि देखो हर चीज की प्लेंटी कब होगी, जैसे हर चीज की प्लेंटी के लिए अगर देखेंगे पानी होगा तो पानी के साथ साथ में क्या किसान खेती करेगा, किसान खेती करेगा क्योंकि पहले एग्रीरियन सोसाइटी होती थी, सब कुछ क्या होता था, फसलों पर डिपेंडेंट होता था। तो किसान खेती करेगा, उसके पास फसल आएगी, फसल आएगी, उसके पास पैसा रहेगा, वो खुश रहेगा, तो वो समझेगा कि हाँ हर चीज है, ठीक है, plenty of things are available to us. वो इस तरह से सोचेगा। अब जब वो इस तरह से सोचेगा तो राजा को समझ में आ गया क्या कि बस इसे पानी दे दो। इसीलिए क्या है, therefore rulers constructed various water sources. और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए rulers ने क्या करना स्टार्ट किया, वाटर सोर्सेस कंस्ट्रक्ट करवाना स्टार्ट किया। आया ना समझ में, वाटर सोर्सेस कंस्ट्रक्ट करना स्टार्ट किया। क्लियर है, इस चीज को ध्यान रखना। इसीलिए क्या होता है कि आप देखोगे हिस्ट्री में ये जो टॉपिक है आपका building temples, mosque, temple mosque और टैंक्स, टैंक्स पे भी ध्यान दिया गया कि भैया पानी की व्यवस्था की जाए लोगों की। क्यों पानी रहेगी, मतलब पानी रहेगा उनके पास में तो वो क्या कर सकते हैं, मतलब अपने आप को ऐसे समझेंगे कि हाँ सब कुछ है, सब कुछ है, तो तब वो क्या बोलेंगे कि rule of a just king is there, ठीक है, एक जस्टिफाइड, एक ऐसा राजा राज कर रहा है जो सही है। तो उस तरह से क्या होता है, बहुत सारे rulers जितने भी आए, तो जैसे देखोगे आप सुल्तान इल्तुतमिश, ठीक है, won universal respect for constructing large reservoir just outside Delhi एक कोना, ठीक है, it was called Hauz e Sultani, ठीक है, किंग्स रिजर्वायर जिसे कहा गया, किंग्स रिजर्वायर मतलब राजा का रिजर्वायर। तो हौज ए सुल्तानी आप देखोगे दिल्ली में, ठीक है, हौज ए सुल्तानी ये जो है यहाँ पे, ठीक, uh, जैसे अगर मैप पे देखोगे आप तो ये आप आगे चैप्टर में पढ़ोगे। और एक चीज बता दे रहा हूं, ये जो सारे चैप्टर से आपको रिलेट करते चलना है, जैसे अभी मैं आपको बार बार चैप्टर टू चैप्टर थ्री से रिलेट करवा रहा हूं ना चीजें, तो वैसे ही आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। अभी आगे चैप्टर फोर से भी रिलेट करेंगे हम, और यही चीज आप आगे चैप्टर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन सब में पढ़ोगे, ठीक है। तो रिलेट करते चलना मेरा मेन पर्सपेक्टिव ये है बस, ठीक है। तो अब देखो क्या है कि इल्तुतमिश जो थे, सुल्तान इल्तुतमिश, ठीक है, अर्ली टर्किश रूलर में किसके बाद में, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में इल्तुतमिश आया रूल पे। तो इल्तुतमिश ने क्या किया, इल्तुतमिश ने हौज ए सुल्तानी बनवाया, ठीक है। हौज ए सुल्तानी जैसे आप ये देखोगे यहाँ पे, ये कुतुब मीनार के पास में ही है, ठीक है, हौज ए सुल्तानी। तो एक रिजर्वायर बनवाया ताकि क्या हो कि लोग उसकी रिस्पेक्ट करें, लोगों को लगे कि हाँ is a just king, fine, ये हो गया। अब यहाँ पे जैसे और भी हौज खास है, अब हौज खास किसने बनवाया था, ये आपका क्या हो जाएगा, होमवर्क हो जाएगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। क्यों? क्योंकि मैं पिछले चैप्टर में बता चुका हूं आपको, पिछले इन द सेंस दिल्ली सल्तनत वाले चैप्टर में बता चुका हूं, फाइन। अब क्या होता था, तो rulers often constructed tanks and reservoirs. तो rulers क्या करते थे, इसी तरह से पानी की व्यवस्था करते थे। तो पानी की व्यवस्था के लिए क्या करते थे, बहुत सारे टैंक्स और रिजर्वायर्स बनाते थे, बहुत सारी जैसे स्टेप वेल वगैरह होते थे। स्टेप वेल वगैरह मतलब क्या होता है कि बावड़ी जो सुना है ना आपने कि कुआं, एक तो कुआं होता है नॉर्मल कुआं अपना ये, ठीक है, एक स्टेप वेल क्या होता है, तो सीढ़ियां उतर के जाओ अंदर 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 नीचे वहां पानी होता था। तो इस तरह से स्टेप वेल वगैरह सारी चीजें भी rulers बनवाते थे, ठीक है। छोटे भी होते थे ये टैंक्स होते थे, रिजर्वायर्स, ये बड़े भी होते थे इसी तरह से। और अधिकतर क्या होता था कि जो हम देख रहे हैं टेम्पल्स मॉस्क, तो इससे जोड़ के देखना तो अधिकतर टेम्पल्स मॉस्क के पास में टैंक्स बनवाए जाते थे, ताकि क्या लगे जो आदमी वर्शिप के लिए जा रहा है तो उसे ये देख के लगे कि हाँ यार पानी है, तो यहाँ पे क्या हर चीज की अवेलेबिलिटी है, तो जोड़ा जाता था इन चीजों को आपस में। इस चीज का बड़ा शौक चढ़ा, खूब टैंक्स बनवाए, ठीक है, rulers ने। तो they were the part of temple, mosque और गुरुद्वारा। तो जैसे आप देखोगे हर जगह मंदिरों में देखने को मिल जाएंगे, मॉस्क में। तो अब आप जामी मस्जिद देखोगे अगर दिल्ली में, तो वहां पे भी क्या आपको बीच में एक टैंक देखने को मिलेगा, ठीक है। जामी मस्जिद किसने बनवाया था, ये आपका होमवर्क हो गया कमेंट सेक्शन में। कुछ मेहनत आप भी करो जरा, इसी बहाने रिवीजन होगा आपका। फिर जैसे आप गुरुद्वारा देखोगे तो अमृतसर में गुरुद्वारा जो है गोल्डन टेम्पल, वहां पे भी आपको रिजर्वायर देखने को मिल जाएगा। तो हर जगह क्या हो रहा है, इस तरह से टेम्पल मॉस्क जहां बन रहे तो टैंक्स वगैरह ये सारी चीजें भी बनाई जा रही हैं, ठीक है। आगे देखो क्या है, अब आगे अगर देखते हैं हम तो हमारा टॉपिक जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। मैं इतना फ्लो में आगे मुझे लग रहा है कि पढ़ाते ही जाना है, पढ़ाते ही जाना है। तो I hope आप रिलेट कर पाओ कि किस तरह से बिल्डिंग्स, मतलब building temples, mosque and tanks, जब ये सारी चीजें बनाई जाती हैं तो उसका कितना सिग्निफिकेंस था, क्या सोच के बनाई जाती थी, ठीक। अब देखो एक बार चैप्टर हम पूरा यहां तक ले आते हैं इस पॉइंट तक, फिर इसके आगे की टॉपिक जो है तो वो फिर रिलेट करते चलना आप। हमने देखा अलग अलग स्टाइल, तो स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन क्या था वो समझ में आया आपको। फिर हमने ये भी देखा कि जो टेम्पल कंस्ट्रक्शन का स्टाइल था वो क्या था, द्रविडियन नगरम। उसके साथ साथ मैंने आपको दो एग्जाम्पल के थ्रू और चीजें क्लियर कर दी, ठीक है। अब हमने देखा कि क्यों टेम्पल्स, मॉस्क, टैंक्स बनाए जाते थे, क्या आइडिया रहता था, किसने क्या बनवाया, कुछ फैक्चुअल डिटेल्स, वो सारी चीजें। अब मैंने आपको जो स्टार्टिंग में बताया था कि टेम्पल्स क्या बताते हैं, राजा की पावर को शो करते थे, तो उन टेम्पल्स के ऊपर अटैक भी होंगे। अब नेक्स्ट टॉपिक यही है कि why temples were being attacked, temple पे क्यों अटैक किया जाता था, वो मैं आपको Next Video में बताने वाला हूं। I hope चीजें यहां तक क्लियर है। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video lecture में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज इसी तरह से सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। मिलते हैं Next Video लेक्चर में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वाई वर टेम्पल्स टारगेटेड। इस टॉपिक को समझो पहले। टॉपिक को अगर समझेंगे तो यह है कि मिडिवल हिस्ट्री में पता है एक कल्चर था क्या, कि वो जो मिडिवल टाइम पीरियड रहा तो एक राजा जो है तो उसके ऊपर अगर जब दूसरा राजा अटैक कर रहा है तो वो राजा राजा को तो हराता ही है, उसी के साथ साथ उसके टेम्पल्स पे भी हमला करता था। अब आप बोलोगे सर भगवान से दुश्मनी रहती होगी, नहीं, ठीक है। टेम्पल्स पे अटैक करना मतलब ये नहीं कि भगवान से दुश्मनी है, टेम्पल्स पे अटैक करना मतलब उनकी पावर पे अटैक करने जैसा था। मैंने आपको पिछले वीडियो में ही हिंट दे दिया था कि टेम्पल्स, मॉस्क वगैरह क्यों बनाए जाते थे। पहला कारण तो ये हो गया कि टेम्पल्स, मॉस्क जो है वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप है, लोग पूजा पाठ करेंगे। दूसरी चीजें ये है कि राजा इसलिए बनवाता ताकि वो अपनी पावर को दिखा सके, ठीक है। उस समय पे क्या है, उस समय पे आप कार नहीं खरीद सकते, उस समय पे आप आपकी पावर को, आपके पैसे को कैसे दिखाओगे।
टेम्पल्स बना के आप लोगों का सपोर्ट गेन करोगे। ये सारा सब कुछ हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, ठीक है। अब देखिए, तो अब कहानी हमारी आगे बढ़ रही है चैप्टर की। तो rulers and buildings में अगर हम देखते हैं कि rulers ने बिल्डिंग्स बनवाई, अलग अलग स्टाइल देखी हमने। बिल्डिंग्स में उन्होंने क्या बनाए, तो देखो बिल्डिंग्स में भी मैंने आपको स्टार्टिंग बताया दो तरह की बिल्डिंग बनती है। क्या दो तरह की? एक तो अपने प्राइवेट स्पेस के लिए बनती है, तो वो फोर्ट बनवाएंगे, ठीक है, अपने किले बनवाएंगे, अपने पैलेसेस बनवाएंगे, ठीक है, वो क्या बनवाएंगे, टॉम्स बनवाएंगे, जो आगे हम पढ़ेंगे अभी, ठीक है, वो अपनी प्राइवेट स्पेस के लिए बनाया। फिर कुछ पब्लिक यूज के लिए भी वो क्या करते हैं, बिल्डिंग्स बनवाते हैं। तो पब्लिक यूज के लिए क्या बिल्डिंग बनाते हैं? पब्लिक यूज के लिए हमने देखा बिल्डिंग में वो क्या क्या बनवाएंगे, तो वो मंदिर बनवाएंगे, मस्जिद बनवाएंगे, ठीक है, अब क्या टैंक्स बनवाएंगे, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया। तो दो तरह के कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, ठीक है, ये स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था आपको, दो तरह के कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं। अब ये जो दो तरह के कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, तो उसमें अगर आप टेम्पल देखोगे तो टेम्पल राजा का नहीं है, वो भगवान का है, और या फिर आप कह लीजिए क्या जनता के लिए, पब्लिक यूज के लिए, लेकिन फिर भी उस पर हमले होते थे। तो सवाल यही है कि वाई, ठीक है, वाई वर टेम्पल्स टारगेटेड। तो इस सवाल को हम डिकोड करेंगे इस पूरे वीडियो लेक्चर में। आगे थीम समझ में, चलो देखो क्या है। तो temples demonstrate their devotion to God and their power and wealth. Simple सी चीज है कि टेम्पल उनका डिवोशन बताते थे, किसका, जिसने बनवाया है, ठीक है, जो रूलर है, जो पैट्रॉन है, और उसका पावर वेल्थ, ये सारी चीजें बताते थे। सो देयरफॉर अब ये स्वाभाविक है, देखो, therefore it was sure that when kingdoms were attacked, ठीक है, temples were also attacked on. तो जब राजा की किंगडम पे रा-, मतलब राजा के राज्य पे हमला होगा, तो उस राज्य पे हमला होगा तो दिखती बात है उस राज्य में जो मंदिर है उन पे भी हमला होने वाला है। क्यों? क्योंकि वो मंदिर राजा की पावर को दर्शाते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं देता हूं, क्या होता है कि आपको टू दी ग्राउंड एग्जाम्पल दे दो ना तो मजा आ जाता है आपको भी, और दो मिनट में समझ जाते हो आप। क्या कि आपका मान लो एक अंकल है, ठीक है, वो आपको क्रिकेट नहीं खेलने देते हैं, ठीक, अब वो आपको क्रिकेट नहीं खेलने देते तो आप उनके ऊपर अटैक नहीं करोगे, लेकिन आप उनका जो सिंबल है उस पर अटैक कर देते हो, तो क्या है वो अंकल क्रिकेट नहीं खेलने देते, उनकी कार खड़ी, तो आप जब ये सोच के रहते हो किसी दिन रात में कार में पत्थर मार देंगे इनकी। तो उसी तरह से क्या है कि राजा जो है तो राजा के ऊपर हमला हो रहा, राजा को हरा दिया, लेकिन राजा के जो सिंबल्स हैं, ठीक है, राजा के जो पावर और वेल्थ के सिंबल है, जैसे जो उसने टेम्पल बनवाया तो उनके ऊपर हमला होना तय था। आ गया समझ में? ठीक है, मुस्कुरा रहे हो, ठीक है। अब क्या एग्जाम्पल देखो, तो एग्जाम्पल में क्या है, इन नाइनटीन सेंचुरी, ठीक है, पांड्या किंग श्री महाराज श्री वल्लभा, ठीक है। अब ये एक एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल को समझना कि किस तरह से ये जो कल्चर था ये, अ, मिडिवल टाइम पीरियड में, ठीक है, खास करके जैसे अर्ली मिडिवल, अ, पीरियड की अगर बात करें तो चलता था ये कल्चर वहां पे। तो, अ, इन नाइनटीन्थ नहीं है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे नाइन्थ आएगा। In ninth century, in ninth century Pandya king Shri Mara Shri Vallabha invaded Sri Lanka, invaded Sri Lanka and defeated the king Sena one, ठीक है, नाइनटीन्थ नहीं, इसको नाइन्थ कर लेना। तो अब देखो यहाँ पे क्या है, अगर आप देखोगे तो ये आपने चैप्टर टू में पढ़ गया था कि यहां पांड्या, एम्पायर था, ठीक है, ये पांड्यास का यहाँ पे एम्पायर है। अब क्या होता है, ये श्रीलंका है यहाँ पे, तो वो यहाँ से यहाँ पे आते हैं, यहाँ अटैक करते हैं। तो एक पांड्या किंग थे जिनका नाम क्या था, श्री मारा श्री वल्लभा। श्री मारा श्री वल्लभा ने हमला किया। हमला करने के बाद में उन्होंने क्या किया कि यहाँ का जो एक सिन्हालीस रूलर था, ठीक है, श्रीलंका का, श्रीलंका में देखो आज भी जैसे आप देखोगे तो जो श्रीलंका के लोग हैं ना, तो वो क्या है, बुद्धिस्ट रिलीजन को फॉलो करते हैं, सिन्हली लैंग्वेज बोलते हैं। तो वो सिन्हली रूलर जो था, नाम क्या था, सेनावन। तो सेनावन को हरा दिया, ठीक है, हरा दिया किसने, श्री महाराज श्री वल्लभा ने, एक पांड्या किंग ने। लेकिन बस हरा के खत्म नहीं करा, इसके आगे भी चीजें चलती रही। क्या चलती रही इसके आगे, तो उन्होंने श्रीलंका पे हमला किया, राजा को हराया, ठीक है। अब हमें कहां से पता चला, आप बोलोगे सर आप भी नहीं थे, हम भी नहीं थे, हमें पता कैसे चला? तो एक क्रॉनिकलर थे, एक बुद्धिस्ट क्रॉनिकलर थे, धम्मकित्ती, ठीक है। धम्मकित्ती ने क्या लिखा अपने बुक में, ठीक है, अपनी मैन्युस्क्रिप्ट में क्या लिखा उन्होंने, उन्होंने बताया कि ये जो पांड्यन किंग आए तो पांड्यन किंग ने क्या किया, बहुत तबाही मचाई यहाँ पे, ठीक है, मारपीट करी, मारपीट करी, उससे ज्यादा लूटपाट करी। लूटपाट कहां करी, मंदिरों में लूटपाट करी। तो अब आप मंदिरों में लूटपाट करी तो आगे समझ में आपको क्या कि मंदिरों में लूटपाट करी यानी कि क्या है कि उस समय पे ये कल्चर था कि आप राजा को हराओगे, राजा की पावर को हराओगे, मतलब राजा के पावर का जो सिंबल है उसे भी हराओगे। तो टेम्पल्स में लूटपाट हुई है। तो ये गोल्ड स्टैचू की एक कहानी है, क्या कि वहां पे एक बुद्धा की गोल्ड स्टैचू थी, तो उस बुद्धा की गोल्ड स्टैचू को क्या किया इन्होंने, बुद्धा की गोल्ड स्टैचू को भी अपने साथ ले आए। कौन ने, तो श्री महाराज श्री वल्लभा ने, पांड्यन किंग ने लेके आ गए। अब वो लेके कहां गए, अपने वापस अपने सिटी में, मदुराई में आ गए वो, ठीक है, उनकी कैपिटल में। अब क्या होते हैं बाद में, देखो यहां पे क्या है, बदला टू मूवी बनेगी फिर से। अब यहां क्या मूवी बनेगी, तो सेना वन के बाद के जो rulers आए, सेना वन के बाद के जो सिन्हलीज rulers आए, कहां पे, श्रीलंका में। तो इन्होंने बोला कि भैया बदला तो लेना पड़ेगा। अब बदला लेना पड़ेगा तो उनके अंदर जो रिवेंज था ना, वो रिवेंज लेने के लिए क्या होता है, ये सेना टू जो था, सेना वन तो हार गया था, सेना टू जो रूलर था, सिन्हली रूलर श्रीलंका का, वो फिर से हमला करता है। कहां पे, वो हम, मतलब अब यहां पे रिपीट हो रहा है। तो अब यहां पे क्या होता है, हमला होता है पांड्यंस के किंगडम पे, पांड्यंस के किंगडम पे हमला, हमला होता है, इन्वेजन ऑन मदुराई, मदुराई पे हमला होता है बाय सेना टू सिन्हली रूलर। और अब वो जब आते हैं तो वो क्या ढूंढ रहे होते पता है, गोल्ड स्टैच्यू ऑफ बुद्धा। अब आप बुद्धा सोच रहे हो तो बुद्धा मैं बता दूं यहाँ पे, क्योंकि मेजोरिटी रिलीजन क्या है, बुद्धिस्ट, श्रीलंका में उस समय से ही था, बुद्धिज्म चल रहा था वहां पे। तो इस कारण से जो बुद्धा की गोल्ड स्टैच्यू थी तो वो ढूंढते रहे कि इन्हें मारपीट तो होती रहेगी, मारपीट होती रहेगी, लेकिन हमें वो जो ये हमारी मूर्ति लेके आए मंदिर से, वो मूर्ति भी तो वापस लेके चलना है हमें, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझ में आएगा इस एग्जांपल से कि कैसे ये कल्चर था कि किंगडम्स पे जब अटैक होते थे तो temples were also attacked on, ठीक है, टेम्पल्स पे भी हमले होना तय थे। और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से चीजें क्लियर होती है। एक और एग्जाम्पल क्या है, किंग राजेंद्र वन, ठीक है, तो चोला एम्पायर पे आ गए। राजेंद्र वन जो है तो चोला एम्पायर के सबसे प्रोमिनेंट राजा, ठीक है। तो आ, किंग राजेंद्र वन जो थे, राजेंद्र वन ने एक टाइटल प्रोक्लेम किया था, ध्यान है कुछ चैप्टर वन में मैंने आपको बताया, चैप्टर टू में बताया था। कितने बच्चों को ध्यान है मैं ये देखना चाहता हूं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे ये क्या टाइटल प्रोक्लेम किया था उन्होंने, ठीक है। तो किंग राजेंद्र वन जो है, Rajendra one built a Shiva temple, ठीक है। अब वो शिवा टेंपल बनाया उन्होंने, और ये राजेंद्र वन ने टेंपल भी किसी को हराने के बाद में प्रोक्लेम किया था, वो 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 सॉरी टेंपल नहीं टाइटल, वो टाइटल जो है किसी को हराने के बाद में प्रोक्लेम किया था। वो टाइटल आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है। जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं वो भी ध्यान रखें कि इस तरह से किसने क्या नाम था, कैसे प्रोक्लेम किया, उसकी पहले की कहानी, सब कुछ मैंने चैप्टर टू में बताया आपको, ठीक है। तो अब देखो राजेंद्र वन जो है तो he built a Shiva temple in his capital in early eleventh century. तो कौन सा टेंपल था शिवा टेंपल? गंगईकोंडा चोलापुरम में ध्यान आया, ठीक है। तो वो जो टेंपल बना था उस टेंपल के कंस्ट्रक्शन में क्या किया राजेंद्र वन ने, जो मूर्तियां हैं वो मूर्तियां कहां से लाया राजेंद्र वन, पता है? राजेंद्र वन जो था राजा, उसने मूर्तियां अलग अलग जगह से लाया। कैसे? तो आपको पता था कि ये बड़ा खतरनाक, और राजेंद्र वन जो रूलर थे तो वो क्या थे, वो बहुत ज्यादा एम्बिशियस थे, दूर दूर जा जाके लोगों को हरा के आ रहे थे, ठीक है। तो वो क्या कर रहे थे, इंडिया छोड़ो इंडिया से बाहर जा जाके क्या है लोगों को हरा के आए। पाला एम्पायर को उन्होंने, वो चोला एम्पायर को उन्होंने कितना बड़ा किया था, ठीक है। तो उस तरह से राजेंद्र वन जो है, तो राजेंद्र वन ने जगह जगह हमले किए। तो क्या होता है, he filled it with prized statues seized from defeated rulers and incomplete list includes. अब आप बोलोगे सर ये इनकम्प्लीट क्यों लिखा, चलो मैं क्लियर कर देता हूं। मतलब लिस्ट और लंबी है, और भी बहुत सारी चीजें इधर उधर से ले लेके आए थे। कौन? राजेंद्र वन, मतलब इधर उधर के लोगों को हराया था, मारा पीटा था, और उनके यहां से मंदिरों में से सामान लूट के लेके आ गए थे। अब आप बोलोगे कैसा रूलर है, खुद हिंदू रूलर है और दूसरे मंदिरों में से सामान लूट के ला रहा है। तो समझना इस चीज को, मतलब भगवान से कोई दुश्मनी नहीं है, वो जिस राजा को हराया उसकी पावर का जो सिंबल था मंदिर, उसे भी मतलब क्या करना, उसे भी एक तरह से लूटना, उसे भी हराना बहुत ज्यादा जरूरी था। तो वो वहां से मूर्तियां लाके अपने यहां जो मंदिर बना रहे थे लॉर्ड शिवा का, ठीक है, गंगईकोंडा चोलापुरम में, उस मंदिर में ला के मूर्तियां रख दी उन्होंने। तो क्या क्या लाए देखो, a sun pedestal from Chalukyas. Sun pedestal क्या है, मतलब सूर्य की कुर्सी। तो मतलब ये बताता है कि हाँ भैया सूर्य को भगवान की तरह माना जाता था, सन पेडेस्टल फ्रॉम चालुक्यास। तो ये सन सन पेडेस्टल फ्रॉम चालुक्यास तो इधर से लेके आए वो, ठीक है। यहाँ पे गए, यहाँ तक मारपीट करके क्या है वो सन पेडेस्टल लेके आ गए। कहां पे? अपने यहाँ गंगईकोंडा चोलापुरम में, ठीक। आगे क्या है, आगे अगर देखें हम तो और क्या लेके आए थे, a Ganesh statue and several statues of Durga, a Nandi statue from eastern Chalukyas. अब ईस्टर्न चालुक्यास में कहां पे, तो ईस्टर्न चालुक्यास में जैसे वेंगी वगैरह जो ये वाला एरिया है ना, ईस्टर्न चालुक्यास से ये सारी चीजें, गणेश जी की मूर्ति, दुर्गा जी की मूर्ति, ये सारी चीजें लेके आ गए। और लेके कहां जाएंगे हम, अपने यहाँ पे। तो इधर भी हराया, मारा पीटा, वो तो सब ठीक है, लेकिन मंदिरों में से क्या स्टैच्यू लेके आ गए, यहां भी मंदिरों में से स्टैच्यू लेके आ गए। और कहां क्या, कहां से क्या क्या लेके आए, तो एन इमेज ऑफ भैरवा, A form of Shiva and Bhairavi, मतलब शिव भगवान पार्वती जी। तो देखो शिव भगवान पार्वती जी का मंदिर बन रहा है और उन्हीं की मूर्ति वो दूसरे राजा को हराने के बाद में लेके आ गए। कहां से? From the Kalingas of Odisha. तो ओडिशा के जो कलिंगास हैं, ठीक है, ओडिशा कहां है? ये यहां पे, ठीक है। तो ऊपर से क्या है, ये साउथ कलिंगा, ये जो पार्ट है, तो यहां से वो भैरवा और भैरवी, तो इनकी स्टैचू लेके आए। फिर जैसे हम नंदी का मैंने बताया तो नंदी की स्टैचू लाए थे। अब काली स्टैचू भी लेके आए। वो काली स्टैचू कहां से लेके आए? तो अब Kali statue from Palas of Bengal, Palas of Bengal, तो पालास ये यहां पे थे, ठीक है, ऊपर और चले जाए तो पालास को भी हराया उन्होंने। पालास को हराने के बाद में वहां से मतलब राजेंद्र वन यहां तक गए थे, यहां पे पालास की पिटाई करके पालास के यहां से मूर्तियां लेके आए, जैसे स्टैचू ऑफ काली। अब देखो इस चीज से आपको यह भी समझ में आएगा कि कहां पे जहां पे जिस तरह के मंदिर बनते हैं ना, तो वो उस एरिया के उस रीजन के गॉड को क्या करते हैं, वर्शिप करते हैं। अब काली जी को वर्शिप करने का कल्चर जो बंगाल में उस समय से चला आ रहा है, ठीक है, और वो काली जी की मूर्ति लेके आ गए कौन? राजेंद्र वन। और कहां रखी? अपना जो शिव टेम्पल बना रहे थे वहां पे, ठीक है। तो ये I hope मैं एक्सप्लेन कर पाया हूं काफी हद तक कि क्यों ऐसा किया जाता था। क्लियर है ना? किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है। फाइन, आगे क्या है देखो, तो अब ये तो हमने देखा कि हिंदू rulers अटैक कर रहे हैं, लेकिन हिंदू rulers के, rulers के अलावा भी जैसे अब जो बाहर से इन्वेडर्स आए, ठीक है, बाहर से इन्वेडर्स आए, जो इस्लामिक rulers आए, उन लोगों ने भी अटैक किया, राजा को हराया वहां तक ठीक है, लेकिन मंदिरों पे भी अटैक किया। कारण, कारण वही था, बस वेल्थ लूटना। अभी आगे एक और एनालिसिस हम ड्रॉ करेंगे, बाकी ये समझो। तो जैसे attacks of Sultan Mahmud of Ghazni, Mahmud of Ghazni के बारे में हमने चैप्टर थ्री में भी पढ़ा। ये इंसान आता है, ठीक है, ये आने, ये इंसान आने के बाद में क्या करता है, बड़ा डिस्ट्रक्शन मचाता है यहाँ पे, ठीक। तो जैसे हम देखते हैं कहां पे ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास, starting of twelfth century, twelfth century की स्टार्टिंग में आता है, अम, महमूद ऑफ गजनी। अब महमूद ऑफ गजनी जब आता है तो ही defeated kings and looted the wealth and ideals of the temples, ठीक है। तो ही defeated kings and looted the wealth and ideals of the temples मतलब क्या है कि जिन राजाओं को हराया वहां तक ठीक है, राजा को हराने के बाद में जो शहर में मंदिर हुआ करते थे उन मंदिरों का सोना, उन मंदिरों की संपत्ति सब कुछ लूट लिया करता था। कौन? महमूद ऑफ गजनी। अब ये क्या है, कहां से आ रहा है? अफगानिस्तान से आ रहा है, और इंडिया में क्यों आ रहा है? इसको रूल नहीं करना है, ठीक है। ये आएगा, हम देखेंगे कि अपने, अ, अपने लोगों के साथ आता था, यहाँ लूटपाट करता था, सारा सामान लेके चले जाता था और अपनी कैपिटल सिटी गजनी में, गजनवी, वहां पे गजनी सिटी को डेवलप करने में पूरा पैसा लगाता था, ठीक है। तो उसका पर्सपेक्टिव सिर्फ लूटपाट रहता था और हराने के बाद में मंदिरों में से लूटपाट करता था। क्यों? क्योंकि मंदिरों में बहुत ज्यादा वेल्थ होती थी। तो जैसे अब बात की जाए सोमनाथ टेम्पल की, तो टू बी मोर प्रिसाइज, जैसे हिस्टोरियंस क्या कहते हैं, सत्रह बार इसने रेड मारी, कहां पे? सोमनाथ टेम्पल पे। सत्रह बार लूट लूट के ले गया सोमनाथ टेम्पल को। तो ये पूरा सोमनाथ टेम्पल, मतलब ये जो देख रहे हो आप, ये तो इंडिपेंडेंस के बाद में बहुत हद तक क्या किया, कंस्ट्रक्ट करवाया हमारे, अ, गवर्नमेंट ने। तो सोमनाथ टेम्पल पे बहुत हमले हुए हैं, सोमनाथ टेम्पल में इतनी वेल्थ थी, सब लूट लूट के ले गया और अब उसने पूरी की पूरी सिटी डेवलप कर ली एक, ठीक है। तो by destroying temples, specially the one at Somnath, he tried to win credit as a great hero of Islam. अब देखो टेम्पल्स पे अटैक करने का एक कारण यह भी था, अब दूसरे रिलीजन के टेम्पल पे अटैक करने से, मतलब यहाँ पे क्या ये इस्लाम का प्रोपाउंडर एक तरह से देखते हैं तो इस्लाम का फॉलोवर है। अब ये क्या कर रहा है, एक हिंदू टेंपल पे अटैक कर रहा है, तो राजा को हराया, उसी के साथ साथ उसने क्या क्या एस्टैब्लिश किया कि वो हीरो है, अ ग्रेट हीरो ऑफ इस्लाम, वो इस्लाम को प्रोपेगेट कर रहा है। इस तरह के आइडिया के साथ में वो क्या किया जाता था, टेंपल के ऊपर अटैक किया जाता था। अगर देखा जाए हम अर्ली मिडिवल की बात करते हैं तो हमारे दिल्ली सुल्तान जैसे जो आएंगे, तो अब आपने ये कहानी सुनी होगी, बहुत सारी कंट्रोवर्सीज भी, हम कंट्रोवर्सीज में नहीं फंस रहे हैं, हम ये बता रहे हैं कि क्या किया गया दिल्ली सुल्तान के द्वारा, मुगल एम्परर्स के द्वारा क्या किया गया, बहुत सारे टेम्पल्स पे अटैक किया गया, उन्हें तोड़ा गया, उन्हें तोड़ के उनके ऊपर क्या किया गया, मस्जिद बनवाए गए, उन्हें तोड़ के उनके ऊपर क्या किया गया, दूसरे रिलीजन के स्ट्रक्चर्स बनवाए गए। तो जैसे बाबरी मस्जिद की क्या है पूरी कहानी, यही कहानी है ना कि कंट्रोवर्सी ये है कि पहले मंदिर था, तोड़ा गया और मस्जिद बनवाया गया, ठीक, तो वही कहानी है। तो इस तरह से क्या होता है, टेम्पल्स पर अटैक जो किए जाते थे तो रिलीजियस डोमिनेशन को स्टैब्लिश करने के लिए भी किया जाता था। एक धर्म से दूसरे धर्म, जब न्यू डायनेस्टीज आती है तो वो नई डायनेस्टीज अपने आप को स्टैब्लिश करने के लिए क्या करेगी, पिछले वीडियो में बताया, टेम्पल्स बनाएगी, मॉस्क बनाएगी। तो उसी तरह से अब जब इस्लामिक rulers आए तो उन्होंने क्या कह सकते हैं आप कि टेम्पल्स को डिस्ट्रक्ट किया, उनकी वेल्थ लूटी और वहां पे मॉस्क बनाए। ये History है, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। अब अगर हम कंक्लूजन निकालें इस चीज का, यहां तक आ गया समझ में, तो कंक्लूजन निकालें अगर, तो in the political culture of middle ages most rulers displayed their political might and military successes by attacking and looting the uh, places of worship of defeated rulers. तो क्या है, पूरा मिडिवल इंडिया का अगर आप पॉलिटिकल कल्चर को समझोगे तो हमें एक एक जो बोलते हैं ना, एक लाइन क्या ड्रॉ कर सकते हो, एक थ्रेड क्या निकाल सकते हो आप यहां से, कि अधिकतर रूलर जो है तो अपनी पॉलिटिकल माइट को, अपनी पॉलिटिकल पावर को कैसे शो करते थे, ठीक है, तो वो अपनी पॉलिटिकल पावर को शो करते थे by the military success, by attacking and looting the palaces of places of worship of the defeated rulers. तो जो हारा हुआ रूलर है, हरा दिया ना उसको, अब चले जाओ, लेकिन जाएंगे नहीं, क्या करेंगे, हारे हुए रूलर के जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप होते हैं, जो टेम्पल्स होते हैं या फिर कह लो जो मॉस्क होते हैं, तो उन पे क्या किया जाएगा, हमला किया जाएगा, ताकि वहां से वेल्थ भी ले सके और ये दिखा सके कि भैया आपकी ये पावर थी, ये पावर को हमने तोड़ दिया। ये सिस्टम था पूरा, ठीक है। अब देखो एक एनालिसिस हम निकालते हैं, आपकी बुक में भी एक क्वेश्चन है क्या, कि ये इंसान जो था इसने भी अटैक किया महमूद ऑफ गजनी ने, और अटैक राजेंद्र वन ने भी किया। दोनों ने, दोनों का जो सिस्टम था उस समय का, मतलब ये वो बता रहे हैं कि उस समय का ट्रेंड क्या था। ट्रेंड क्या था कि एक राजा दूसरे राजा को हराएगा और हराने के बाद में जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप है उनके ऊपर हमले होंगे, ठीक है। तो महमूद ऑफ गजनी ने भी प्लेसेस ऑफ वर्शिप के ऊपर हमले किए, टेम्पल्स के ऊपर। राजेंद्र वन ने भी क्या किया, टेम्पल्स के ऊपर हमले किए, ठीक है। राजेंद्र वन ने चालुक्यास, चालुक्यास के बाद में आप देखोगे पालास वगैरह सबके ऊपर क्या किया, हमला किया, सबके मंदिरों पे हमला किया। अब दोनों ने हमला किया तो दोनों के हमला करने के पीछे के कारण क्या थे वो समझो जरा। यहां पे आप हमला करने का कारण देखोगे, एक तो क्या है अपनी पॉलिटिकल माइट को शो करना कि मैं पॉलिटिकली पावरफुल हूं। दूसरी चीज क्या है, देखो ये इंसान उतना पावरफुल नहीं था, लेकिन फिर भी क्या है, ये हमला करके ये दिखाना चाह रहा था कि he was He is a hero of Islam, ये दिखाना चाहा उसने, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि महमूद ऑफ गजनी का अटैक करने का कारण क्या था, वो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से अटैक कर रहा था और साथ ही साथ लूट के भी ले जा रहा था, दोनों चीजें। राजेंद्र वन जो है तो रिलीजियस कंफ्लिक्ट के चलते अटैक नहीं कर रहा था, राजेंद्र वन अटैक करता था अपनी पॉलिटिकल माइट को दिखाने के लिए, साथ ही साथ में क्या करने के लिए, साथ ही साथ में वो वहां से वेल्थ लूटना चाहता था। तो आप देखोगे तो मूर्तियां वो वहां से निकाल के अपने मंदिर में लाके पूजा कर रहा है, तो अल्टीमेटली उसका रिलीजन से कोई कंफ्लिक्ट नहीं था, लेकिन राजा से कंफ्लिक्ट था। तो राजा की पावर को कम करना है, जिसको हराया है उसको दिखाना है कि हाँ मैंने तुम्हें हरा दिया है, तो उसके मंदिर से भगवान उठा के ले आया वो, ठीक है, ये कंसेप्ट रहता था, ठीक है। तो एक चीज सिमिलर दोनों में थी कि दोनों ने मंदिरों पे हमले किए, और डिफरेंस क्या है दोनों में, तो डिफरेंस दोनों में ये निकल के आ जाएगा कि एक ने हमला जो किया है वो इसलिए किया क्योंकि वो रिलीजियस पॉइंट आ गया वहां पे कि वो अलग रिलीजन को मान रहा है, और दूसरे के द्वारा जो हमला किया गया तो वो रिलीजन नहीं है, वो सिर्फ लूटपाट है। और यहां दोनों फैक्टर है, लूटपाट भी और रिलीजन भी। तो इसी के साथ ये टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है, ठीक है। I hope you enjoyed the topic, आपको चीजें रिलेट करने में मजा आया है। तो अभी तक हमने क्या देख लिया, अभी तक हमने प्राइवेट और जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि प्राइवेट और पब्लिक स्फीयर के हिसाब से जो कंस्ट्रक्शन किया जाता था, तो टेम्पल, मॉस्क वगैरह, टैंक्स वगैरह, तो सब पब्लिक स्फीयर्स में जो कंस्ट्रक्शन हुआ वो देखा, उससे जुड़ी हुई कहानी सुनी। अब यहां से चैप्टर में आगे जो हम टॉपिक पढ़ेंगे तो उसमें हम आपको प्राइवेट स्फीयर के बारे में बताएंगे, जैसे फोर्ट्स जो बनाए गए, ठीक है, अपने जो पैलेसेस बनवाए गए, टॉम्स बनवाई गई, ठीक है, तो वो जो टॉम्स वगैरह बनाई गई ना, तो वो कैसे बनी थी। अगला टॉपिक जो है गार्डन्स। देखो गार्डन, अभी अभी आप, अभी तक आपने क्या देखा कि अर्ली मिडिवल rulers और दिल्ली सल्तनत, इनके कंस्ट्रक्शन को देखा, अभी मुगल्स तो पिक्चर में आए नहीं है। तो अब Next Video में आपको वो सारी चीजें जानने को मिलेगी। नेक्स्ट टॉपिक जो आपका ncert का, उसे जैसा है वैसा का वैसे डील करने वाले हैं और मजेदार तरीके से डील करने वाले हैं। I hope you enjoyed all this, ठीक है। Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सारे सब्जेक्ट्स, सारे सब्जेक्ट्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज सिस्टमैटिक वे में अवेलेबल है, वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है। आपको क्या करना है, घर बैठे अपना सिलेबस आराम से कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स को बताना है, अपने सीनियर्स को बताना है। uh, मिलते हैं Next Video लेक्चर में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे जो है गार्डन्स, टॉम्स एंड फोर्ट्स। तीन चीजें हैं, तीनों चीजों को समझो। गार्डन्स क्या है, तो देखिए आज तो आप जो गार्डन्स देखते हैं बहुत आसान है कि हाँ बनते हैं, सभी क्या बन सकते हैं, कहीं भी बन सकते हैं, पार्क गवर्नमेंट भी बना रही है। लेकिन पहले कभी किसी ने सोचा होगा क्या कि इन गार्डन्स को बनाया जाए और गार्डन्स को आप rulers के साथ कनेक्ट करो, rulers के साथ साथ Buildings से कनेक्ट करो। मतलब जब rulers ने यह सोचा होगा कि गार्डन हम हमारी Buildings के पास बनाते हैं, वो अचीवमेंट है एक, ठीक है, उसे पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। उसी तरह से आप क्या है देखो टॉम्स, फोर्ट्स, टॉम्स मतलब क्या है, मकबरे। मकबरे मतलब क्या है कि जहां पे ग्रेव्स को रखा जाता है, जैसे आप हुमायूं टॉम देख लो, ठीक है, हुमायूं की जो टॉम है, जो हुमायूं का मकबरा है। तो अब क्या है कि आप ग्रेव्स को रखने के लिए एक बड़ा सा आलिशान बिल्डिंग बनाते हो, वो भी एक क्या है, आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट है, वो भी rulers के द्वारा जो Buildings बनाई गई उसका पार्ट है। फोर्ट्स मतलब किले, तो फोर्ट सुनते ही सबसे पहले आपको क्या ध्यान आता होगा, रेड फोर्ट। तो ऐसे ही रेड फोर्ट है, आगरा फोर्ट है, बहुत सारे फोर्ट है। तो ये सारी चीजें जो बनी है हमारे देश में, इसे समझेंगे हम इस वीडियो लेक्चर में। अब जरा चैप्टर से कनेक्ट करते हैं अभी तक हम क्या पढ़ चुके हैं। तो चैप्टर का जो अभी तक हमने जो पार्ट पढ़ा तो उसमें ये देखा है क्या कि अर्ली मिडिवल पीरियड और दिल्ली सल्तनत वाला जो पीरियड था उसमें क्या कंस्ट्रक्शन हुआ। तो अर्ली मिडिवल पीरियड और दिल्ली सल्तनत वाला टाइम पीरियड आप देखोगे तो उसमें क्या है कि बहुत सारे टेम्पल्स और मॉस्क पे फोकस किया जाता था, टैंक्स बनाए जाते थे, ठीक है। फिर हमने देखा कि टेम्पल्स पे अटैक भी होता था, उसके पीछे के कारण, बहुत सारे फैक्ट्स, ये सारी चीजें हमने पढ़ चुके हैं चैप्टर में। फाइन, तो I hope आप रिलेट करते आए चीजों को वहां तक, ठीक है। तो हमने अभी क्या देखा है कि जो कंस्ट्रक्शन हो रहा था तो मेनली जो प्राइवेट स्फीयर में, ठीक है, private facilities, sorry public sphere में पब्लिक फैसिलिटीज के लिए जो कंस्ट्रक्शन किया जाता था, ठीक है, टेम्पल्स, वेल्स, स्टेप वेल्स, ये सारी चीजें, मॉस्क, ये सब कुछ हम पढ़ चुके हैं। अब जरा थोड़ा सा प्राइवेट पार्ट पे आते हैं, हम देखते हैं कि गार्डन्स, ठीक है, टॉम्स, फोर्ट्स कैसे बनाए जाते थे। तो अगर आप मिडिवल हिस्ट्री की बात करते हो तो वही मैंने आपको जो बताया कि मिडिवल हिस्ट्री में हम अर्ली मिडिवल पीरियड, दिल्ली सल्तनत वाला, तो अर्ली मिडिवल पीरियड में हम देख सकते हैं जो हिंदू rulers थे उन्होंने जो टेम्पल्स बनवाए। फिर यहाँ पे आप क्या देखोगे तो दिल्ली सल्तनत में जब इस्लाम, इस्लामिक rulers जो आए तो उन्होंने जो अपना कंस्ट्रक्शन किया मॉस्क वगैरह का, वो हमने देखा, ठीक है। जैसे मॉस्क के अलावा भी मिनारेट्स वगैरह बनाई थी। मिनारेट्स समझते ना, मिनारेट्स मतलब क्या होती है, मीनारें जो रहती है। अब एक मिनारेट जो बहुत प्रोमिनेंट मिनारेट जो कंस्ट्रक्ट की गई थी वो कौन सी है, कुतुब मीनार, ठीक है। कुतुब मीनार किसने बनाई थी, कुतुबुद्दीन ऐबक। ध्यान रखना, देखो ऐसी चीजें रिलेट करते चलना, मजा आएगा। हिस्ट्री से डरना नहीं है, हिस्ट्री से आप डर गए मतलब क्या है, फिर आप घर गए, उस तरह वाली केस है, ठीक है। आपको अगर कंसेप्ट्स को रिलेट करते आ गया तो हिस्ट्री सबसे मजेदार सब्जेक्ट है, बिलीव मी। फाइन। अब देखो क्या है, तो उस तरह से ये हमने दो पार्ट देखा अभी तक, मिडिवल हिस्ट्री का दो पार्ट देख लिया। अब ये जो मिडिवल हिस्ट्री का तीसरा पार्ट है, इसमें कौन आ रहा है, इसमें मुगल एम्परर्स आ रहे हैं, जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ के आए हैं। मुगल एम्परर भी पढ़ के आए हैं। चैप्टर टू में हमने अर्ली मिडिवल हिस्ट्री पढ़ी, चैप्टर थ्री में हमने दिल्ली सल्तनत, चैप्टर फोर में हमने क्या पढ़ा था, मुगल एम्पायर के बारे में। तो वही मुगल एम्परर्स के अंडर में किस तरह का डेवलपमेंट हुआ वो सारी चीजें आपको यहां पे देखने को, जानने को मिलेगी। फाइन है। तो अब देखो क्या है, under Mughal architect under Mughal architecture become more complex. Mughal period में क्या होता है कि आर्किटेक्चर जो है और ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। अब कॉम्प्लेक्स कैसे होता है देखो, तो धीरे धीरे क्या होता है, ग्रेजुअली इंसान ग्रो करता है। तो पहले कुछ नहीं आता था, रॉक मतलब कुछ नहीं आता था इन द सेंस, देखो रॉक कट पहले क्या होता था, टेम्पल्स बनते थे, तो ऐसा नहीं कि वो किसी काम के नहीं है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है कि एक पत्थर में से निकालना मंदिर, वो बहुत बड़ा अचीवमेंट है। तो आप जैसे देखोगे रॉक कट से हम धीरे से क्या है, तो हमने ट्रेबिएट टेक्निक, ट्रेबिएट के बाद में आर्क्वेट टेक्निक, उसके बाद में टेम्पल कंस्ट्रक्शन के अलग अलग नगरम और द्रविडियन स्टाइल्स के थ्रू कितना डेवलपमेंट किया। फिर मॉस्क के अलग अलग वो आए डेवलपमेंट के कह सकते हैं टेक्निक्स आए। तो जैसे टॉम्ब, टॉम, टॉम में आप ऊपर क्या देख रहे हो, गुंबज बना रहे हो, डोम शेप मॉस्क वगैरह बनाना चालू किया, तो एक डेवलपमेंट होता आया। लेकिन मुगल पीरियड आते आते क्या होता है, आर्किटेक्चर जो था, आर्किटेक्चर बिकम मोर कॉम्प्लेक्स और ज्यादा बेहतर इंप्रूव हो गया और ज्यादा डाइवर्सिफाइड Buildings वगैरह बनने लगी, ठीक है। तो अगर मुगल्स में भी बात की जाए तो मुगल्स में जैसे आप देखोगे क्या, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, तो सारे लोगों का इंटरेस्ट नहीं था। अब हर इंसान का इंटरेस्ट नहीं होता ना, जैसे मान लो मेरा इंटरेस्ट बिल्डिंग में है, Buildings बनवाओ, हो सकता है कि मेरे बेटे का इंटरेस्ट क्या हो, वो पेंटिंग्स वगैरह में इंटरेस्टेड हो। तो वैसे क्या है कि मुगल एम्पायर में अगर आप देखोगे तो बाबर ने क्या किया, बाबर का इंटरेस्ट था किसमें, गार्डन्स में। आप अगर देखते हैं कि इंडिया में गार्डन और गार्डन को Buildings के साथ जोड़ने का काम किसने चालू किया, तो वो बाबर, हिस्टोरियंस बाबर को उस चीज का क्रेडिट देते हैं। फिर बाबर के बाद में जैसे हुमायूं, अब हुमायूं का जीवन तो संघर्ष में निकल गया, मैंने आपको पहले भी बताया था, क्या इधर से भागना उधर भागना, फिर क्या है, हम जब पावर मिली थी तो पावर मिलते सी क्या एक साल में डेथ हो गई 55 के बाद में, 1555 के बाद में। तो उस तरह से हुमायूं का तो भागा दौड़ी में समय निकल गया बहुत सारा। लेकिन हुमायूं के बाद में जैसे अकबर, अकबर ने एक लंबे समय तक क्या किया, कंट्री पे रूल किया, 49 इयर्स के लिए रूल किया। तो अकबर ने क्या कंट्रीब्यूशन दिया होगा, किसमें, हम बिल्डिंग के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन के पर्सपेक्टिव से मैंने आपको बता चुका हूं पिछले चैप्टर में। बिल्डिंग डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव से अगर देखें तो अकबर का क्या कंट्रीब्यूशन रहा होगा, सोचो जरा, ठीक है, वो पढ़ेंगे हम। फिर अकबर का जैसे जहांगीर, तो मैंने आपको ये बताया था कि अकबर इज फॉर एडमिनिस्ट्रेशन, ऐसे अकबर ऐसे एडमिनिस्ट्रेशन। जहांगीर जो है, तो जहांगीर ने आर्ट पे बहुत ज्यादा फोकस किया, सिंगिंग, डांसिंग, पेंटिंग, इन सारी चीजों पे। आगे पढ़ोगे आप जहांगीर के बारे में, जहांगीर का जो कंट्रीब्यूशन रहा आर्ट फॉर्म में उसके बारे में आगे आने वाले चैप्टर्स में, ठीक है। अब क्या है जहांगीर का जैसे शाहजहां, तो शाहजहां को आर्किटेक्चर के लिए बहुत ज्यादा क्या किया जाता है, याद किया जाता है, क्योंकि पूरे मुगल एम्परर्स में से कोई ऐसा मुगल एम्परर जिसने बहुत ज्यादा डेवलपमेंट पे, खास करके Buildings के डेवलपमेंट पे फोकस किया होगा, तो वो शाहजहां है। तो शाहजहां के टाइम पे क्या क्या बनाए वो सारा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो अभी तक तो हम इंट्रोड्यूस ही करते रह गए टॉपिक को, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो तो क्या होता है, they were personally interested in literature, art, architecture. तो इस तरह से हर इंसान अलग अलग अपने शौक थे, उनमें इंटरेस्टेड था। अब जो आर्किटेक्चर में इंटरेस्टेड होगा तो उसने क्या किया होगा, डेवलपमेंट देखा होगा आर्किटेक्चर का। तो जैसे बाबर, बाबर की जो बायोग्राफी है, बाबर की बायोग्राफी का नाम क्या है, तुजुक बाबरी, ठीक है। तो आ, क्या है आप और बताना चलो, तो बाबर की बायोग्राफी जो है तो उससे क्या मिलता है हमें, ठीक है, उससे हमें मतलब एक तरह से रिकॉर्ड मिलता है। तो बाबर क्या करता है, डिस्क्राइब करता है, he describe his interest in planning and laying out formal gardens placed within rectangular walled enclosures and divided into four quarters by artificial channels. तो बाबर बताता है अपनी बायोग्राफी में क्या कि वो किस चीज में इंटरेस्टेड है कि गार्डन जो है फॉर्मली गार्डनिंग की जानी चाहिए, फॉर्मली गार्डन्स बनाए जाना चाहिए। कैसे गार्डन्स बनाए जाना चाहिए, तो रेक्टेंगुलर वॉल के अंदर एनक्लोजर होना चाहिए। मतलब जैसे आप देख रहे हो तो एक ये रेक्टेंगुलर वॉल बना के एक एरिया को आप पूरा क्लोज करो, ठीक है, फिर उसमें क्या करो आप, डिवाइडिंग इनटू फोर क्वार्टर्स। अब इसको चार क्वार्टर्स में बांट दो, ये चार क्वार्टर्स में आप बांट दोगे। अब ये चारों क्वार्टर्स में आप आर्टिफिशियल चैनल्स, ठीक है, आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल चैनल्स में क्या हो जाएगा, तो इस तरह से आर्टिफिशियल चैनल्स चलाएँगे आप तो ये पानी रहेगा, ठीक है, यहाँ से पानी बहेगा इस तरह से, तो ये आर्टिफिशियल चैनल्स बना दिया जाएगा। तो ये पेंटिंग अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ से समझ में आएगा क्या, ये पेंटिंग देखो, ये बाबर है, बाबर गाइड कर रहा है यहाँ पे। अब 1590 painting of Babur supervising workers laying out a Charbagh in Kabul, ठीक है, तो ये पेंटिंग आपको दर्शा रही है देखो कि काबुल में क्या कर रहा है, वो वर्कर्स को सुपरवाइज कर रहा है। कौन? बाबर। किस चीज के लिए? कि वो गार्डन बना रहे हैं, ठीक है। तो ये गार्डन में आर्टिफिशियल चैनल्स बनी हुई है और ये चार हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है, ठीक है। ये वॉल भी दिख रही है आपको, आपको रेक्टेंगुलर वॉल पीछे की तरफ, तो ये चीज चल रही है, ठीक है। Note how intersecting channels on the path create the characteristic Charbagh design, ठीक है। तो चार बाग देखो, चार बाग, बाग यानी गार्डन हो गया और चार यानी चार डिवाइड हो ही जाएगा ना, अगर आप डिवाइड करोगे तो इस तरह से चार। तो ये कंसेप्ट जो था ये बाबर ने अपनी बायोग्राफी में बताया, ठीक है। और ये चार बाग का कंसेप्ट यहां से इवॉल्व होकर आता है। अब इसे क्या किया जाता है, इसे आगे जो और मुगल एम्परर्स आएंगे ना, तो वो क्या करने वाले हैं, आगे जो मुगल एम्परर्स आएंगे वो इंप्लीमेंट करने वाले हैं, मतलब अपनी जो बिल्डिंग्स वो कंस्ट्रक्ट करेंगे उन बिल्डिंग्स में इस चीज को इंप्लीमेंट करने वाले हैं। आगे देखो क्या है, तो beginning with Akbar some of the most beautiful Charbagh were constructed by Jahangir and Shahjahan in Kashmir, Agra and Delhi. तो अब इस चीज को समझो क्या है, अकबर ने चार बाग के साथ में बिल्डिंग बनाना स्टार्ट किया। अब वही बोलोगे बाबर से सीधे अकबर पे आ गए हुमायूं, तो हुमायूं तो बेचारा भागने दौड़ने में ही रह गया था ना। अब क्या होता है, तो बाबर ने आइडिया दिया, बाबर के आइडिया देने के बाद में क्या होता है, बाबर के आइडिया देने के बाद में आप देखोगे कि अकबर जब पावर में आता है, एक स्टेबल मुगल एम्परर जो रहता है अकबर, तो अकबर क्या करता है, वो स्टार्ट करता है इस चीज को। तो अकबर के बाद में जहांगीर, जहांगीर के बाद में शाहजहां, ठीक है। तो ये लोग अलग अलग जगह पे चार बाग वाला कंसेप्ट से क्या करते हैं, बिल्डिंग्स, मॉन्यूमेंट्स वगैरह बनाते हैं। तो जैसे यहाँ पे एग्जांपल में आपको क्या दिया, दी चार बाग इन हुमायूं टॉम दिल्ली। तो दिल्ली में जो हुमायूं की टॉम है, ठीक है, तो हुमायूं का जो मकबरा है उसको अगर आप देखोगे तो ये हुमायूं का मकबरा है इस तरह से। देखो ये सेंटर में आप क्या देख रहे हो, सेंटर में स्ट्रक्चर देख रहे हो, सेंटर में स्ट्रक्चर है और फिर उसके चारों तरफ क्या है, पार्क है इस तरह के, चारों तरफ गार्डन्स हैं, चारों तरफ गार्डन्स है। और ये बीच में जो लाइंस दिख रही है आपको, तो बीच में जो लाइंस दिख रही है, जैसे ये है बीच में लाइन, तो ये आर्टिफिशियल चैनल है, ठीक है, इसके थ्रू पानी वगैरह निकलता है। तो हुमायूं हुमायूं टॉम जो है दिल्ली में वो देखने को मिल जाएगी आपको, वो चार बाग का एक क्या है, एक मिनी, मतलब एक कह सकते हैं एक मॉडल है। फिर फिर जैसे देखोगे तो terrace Charbagh at Shalimar gardens Kashmir. अब क्या होता है 1620 से, तो ये शाहजहां के द्वारा बनवाया गया है, ठीक है। वो वहां पे आप देखोगे हुमायूं टॉम जो है ना, तो वो अकबर के टाइम पीरियड में बनी है, ये ध्यान रखना। लेकिन बनवाई किसने थी पता है, बनवाई थी अकबर की, सॉरी अकबर की मम्मी ने, हाँ अकबर की मम्मी ने और हुमायूं की वाइफ ने, हमीदा बानो बेगम, हमीदा बानो बेगम ने इसका कंस्ट्रक्शन करवाया था, सुपरवाइज किया था, ठीक है। दो पर्शियन आर्टिस्ट आए थे, तो दोनों पर्शियन आर्टिस्ट ने मिलकर पूरा बनाने का काम किया और देखरेख कौन कर रही थी, तो हुमायूं की वाइफ, अकबर की मम्मी हमीदा बानो बेगम, वो इस चीज को पूरा सुपरवाइज कर रही थी। अब आगे अगर देखोगे तो वैसे ही शाहजहां को बहुत ज्यादा इंटरेस्ट था, तो शाहजहां ने क्या किया, टेरेस चार बाग बनवाए शालीमार गार्डन्स में। तो इसका फ्रेमवर्क कुछ इस तरह से, जैसे यहाँ पे क्या है, सेंट्रल कोर्टयार्ड है, यहाँ पे बिल्डिंग है, चारों तरफ फिर क्या है, चारों तरफ अगर आप देखोगे तो उसके इस तरह के गार्डन्स बने हुए आर्टिफिशियल, ये आर्टिफिशियल चैनल है, देखने को मिल रही है। तो हमें जो फोटोग्राफ एरियल व्यू वाली मिली है वो हमने लगाई है यहाँ पे। फिर क्या है, तो the Charbagh adapted as a river front garden at Lal Mahal Bari. Bari कहां है, राजस्थान में। अब ये रिवर रिवर फ्रंट गार्डन क्या है, अभी आगे बताऊंगा मैं इसी वीडियो में आपको समझना। तो ये बारी राजस्थान में भी जो एक चार बाग बनाया गया शाहजहां के टाइम पीरियड में ही, उसके बारे में और बताया गया, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, जो हमारा स्टेटमेंट है ना, beginning with Akbar some of the most beautiful Charbaghs were constructed by Jahangir Shahjahan in Kashmir, Agra and Delhi. तो इस तरह से कुछ बहुत सुंदर सुंदर से चार बाग बनाए गए हैं, जिन्हें आज भी हम क्या करने करते हैं, देखते हैं, घूमने जाते हैं लोग, ठीक है। आप लोग जाओ चार बाग कहीं पे किसी चार बाग में तो मुझे बताना फिर कमेंट सेक्शन में, फाइन। देखो आगे क्या है, तो architectural innovations during Akbar reign. अब अकबर के टाइम पीरियड में क्या क्या और आर्किटेक्चरल इनोवेशंस होते हैं, देखो हिस्ट्री को क्या करना है, अब लिंक करना है आपको कि हमने देखा मिडिवल पीरियड में मुगल एम्पायर जो था, तो मुगल एम्पायर में क्या हो रहा है कि अलग अलग तरह से वो अब डेवलपमेंट कर रहे हैं कुछ ना कुछ, ठीक है, स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं। स्ट्रक्चर्स में बाबर ने क्या आइडिया दे दिया उनको, गार्डनिंग करो भैया, ठीक है। तो बाबर के सब पोते वगैरह लग गए गार्डनिंग करने में, तो वो चार बाग के कंसेप्ट पे बनाने लगे चीजें। अब क्या होता है, धीरे धीरे वो बिल्डिंग्स में भी थोड़ा सा क्या इनोवेशन लेंगे। तो taking inspiration inspiration was taken from the Central Asian ancestor Timur tomb. हाँ जी, अब समझो क्या है, देखो मैं बता रहा हूं, अकबर के टाइम पीरियड में क्या है, अकबर ने अपने दादाजी से क्या सीखा कि गार्डनिंग करना है, चार बाग वाला सिस्टम चलाएंगे, ठीक है। फिर अकबर ने अपने एंसेस्टर जो थे, अपने एंसेस्टर कौन, तैमूर। अब जरा चैप्टर फोर से रिलेट करो, कूदो, जंप मारो, चैप्टर 5 से 4 पे जाओ। क्या बताया था मैंने आपको कि तैमूर और चंगेज खान दो ग्रेट लीनिएजेस से आते थे मुगल अपने आप को। तो वैसे ही जो तैमूर है, जो उनके एंसेस्टर हैं मुगल्स के, तो तैमूर की टॉम जो बनी है, ठीक है, इस टॉम से इंस्पिरेशन लेते हुए अकबर ने अपने पिताजी की टॉम, मतलब अकबर के जो पिताजी थे कौन, हुमायूं, हुमायूं की टॉम बनाई है, ठीक है। तो यहां पे क्या है, यहां पे आप देखोगे आर्किटेक्चरल डिजाइन को कॉपी किया जाएगा। आर्किटेक्चरल डिजाइन को कैसे कॉपी किया जाएगा वो मैं समझाऊंगा, पहले ये देख लो। तो टॉम्ब ऑफ तैमूर, तो तैमूर का जो तैमूर का जो मकबरा है वो कहां पे है, गौरे आमिर, गौरे आमिर समरकंद उज्बेकिस्तान, सोच लो जरा कितनी दूर है। तो उज्बेकिस्तान मतलब जैसे आप देखोगे तो सेंट्रल एशियन कंट्री हो गया एक, तो वहां पे क्या है, वहां पे किसकी टॉम्ब है, वहां पे टॉम्ब है तैमूर की, ठीक है, ये ध्यान रहेगा। अब तैमूर की टॉम से आर्किटेक्चरल डिजाइन को कॉपी किया हुमायूं की टॉम में। अब जरा आप रिलेट करो, ठीक है, आप रिलेट करो, हुमायूं की टॉम कहां है, दिल्ली में है। अब जरा रिलेट करो आप कि किस तरह से ये मतलब रिलेटेबल है। तो आप देखो यहाँ पे क्या है, डोम, ठीक है, ऊपर की तरफ जो डोम है तो यहाँ पे भी डोम है। फिर फिर अगली चीज क्या है, तो आप फिर देखो गेटवेज जो है ऊंचे, ठीक है, लार्ज गेटवेज हैं, तो यहाँ पे भी लार्ज गेटवेज आपको देखने को मिलेगी।
क्लियर? तो इस तरह से क्या किया गया, कॉपी किया गया इसको। और जैसे एरियल व्यू में देखना आपको तो ये एरियल व्यू में यहां से देख सकते हो आप, ये है हुमायूं की टॉम। अच्छा एक चीज और बताता हूं मैं, हुमायूं की टॉम बनी बहुत विशाल टॉम, इसके अंदर ग्रेव्स और भी बहुत सारी, जो जैसे दारा शिकोह की ग्रेव है, ठीक है, जो वाइफ है अकबर की, आ, मतलब अकबर की जो मम्मी और हुमायूं की जो वाइफ है हमीदा बानो बेगम, उनकी भी ग्रेव यहाँ पे। तो बहुत सारे लोगों की ग्रेव है मुगल एम्पायर में, बहुत सारे लोगों की ग्रेव हुमायूं की टॉम में ही है, ठीक है। अब अगर लेकिन आप देखोगे ना तो हुमायूं से पहले तक कोई ऐसा बहुत ज्यादा कल्चर नहीं था कि इतने ग्रैंड टॉम्स को बनाया जाए, ठीक है। अब जैसे आप क्या बात करोगे तो आ, कौन था, बाबर। तो बाबर के लिए कोई बहुत बड़ी ऐसी टॉम नहीं बनाई गई है, लेकिन अकबर ने क्या किया, अकबर ने अपने पिताजी के लिए क्या करी, एक बड़ी सी टॉम बनवाई। अब देखो ये दर्शाता है क्या कि आज मुगल एम्पायर मतलब फ्लरिश हो रहा था, हुमायूं नहीं बनवा पाया अपने पिताजी के लिए। क्यों नहीं बनवा पाया हुमायूं अपने पिताजी के लिए? क्योंकि उस समय पे फ्लरिश नहीं हो पा रहा था। हुमायूं ने तो जैसे तैसे बचा लिया मुगल एम्पायर को, वही काफी है। तो ये आपको एक हिस्ट्री का इंटरप्रिटेशन बताया मैंने कि किस तरह से कि बाबर के लिए वो टॉम नहीं बन पाई लेकिन हुमायूं के लिए टॉम बनी। और आप देखोगे तो आगे फिर क्या होगा आगे, लेकिन वॉर ऑफ सक्सेशन के चलते बेटे और पिता में क्या है उतना ज्यादा कोऑर्डिनेशन नहीं रहेगा, तो फिर आगे जाके फिर वो चीजें कम होते चले जाएगी, ठीक है। अब देखो आगे, अब क्या है कि ये टॉम्स की अगर बात करें, दोनों टॉम्स को हम रिलेट करें आपस में, तो क्या चीज है यहाँ पे, ठीक है, the central towering dome and tall gateway pishtak. Tall gateway मतलब ये टॉल गेटवे ये है, इसे पिश्ताक कहा जाता है। तो इस तरह के स्ट्रक्चर को कॉपी किया गया कहां से, हुमायूं तैमूर की टॉम से हुमायूं की टॉम में। तो मैं वही बता रहा हूं, अकबर के टाइम पीरियड में ये सेंट्रल एशियन एंसेस्टर जो थे तैमूर टॉम, उससे इंस्पिरेशन लिया अकबर ने। आगे क्या है, आगे देखो तो the tomb was placed, pishtak became important important aspect of Mughal architecture. फिर आगे क्या है, the tomb was placed in the centre of huge formal charbagh and built in the tradition known as eight paradise और हश्त बिहिश्त। अब इस चीज को समझो, इसके पीछे की कहानी बताता हूं मैं आपको। मैं आपको ncert की वो चीजें बताऊंगा जो छूट जाती है कहां पे, स्कूल्स में, ठीक है, जो शायद टीचर डॉस करके निकल जाते हैं जिस चीज को, क्यों? क्योंकि उन्हीं को तो जानने में मजा आता है, ठीक है। तो देखो क्या है, ये जो टॉम कंस्ट्रक्शन जो कॉपी किया था ना, तो इसमें एक कंसेप्ट क्या लिया गया कि centre of huge formal charbagh. तो जैसे हुमायूं की टॉम देखोगे आप तो बीच में सेंटर है और बा, बाकी चारों तरफ क्या है, बाग ही बाग है, चार बाग है, मतलब बहुत सारे गार्डन बने हुए हैं, ठीक है। एक चीज तो वो है। साथ ही साथ में अंदर की बात करें अगर, तो जैसे ये टॉम है, ठीक है, जो बिल्डिंग दिख रही है मेन आपको, ये जो बिल्डिंग दिख रही है, बिल्डिंग के अंदर क्या है, तो बिल्डिंग के अंदर आप खुद जाके घूम के देख के जाना, मैं क्यों पढ़ाऊं, लेकिन मैं पढ़ा देता हूं चलो। तो बिल्डिंग के अंदर क्या है, कंसेप्ट ऑफ एट पैराडाइज और हस्ट बिहिश्त का कंसेप्ट चलता है। मतलब इस्लाम के हिसाब से ऐसा माना जाता है क्या कि ऊपर जन्नत में जाने के आठ दरवाजे हैं, ठीक है, आठ दरवाजे हैं, आठ स्पेसेस हैं। तो उस हिसाब से क्या किया जाता है, एक सेंट्रल हॉल होता है टॉम के अंदर, एक सेंट्रल हॉल होता है, सेंट्रल हॉल के फिर क्या होते हैं, आठ इस तरह से कितने हो गए गिनो, तीन तीन छह सात आठ, तो इस तरह से आठ दरवाजे होते हैं और आठ दरवाजों के साथ में आठ क्या होते हैं, कमरे जुड़े हुए होते हैं। तो central hall surrounded by eight rooms, तो ये कंसेप्ट होता है अष्ट बिहिश्त का। तो इस तरह से टॉम के अंदर वो बनाई जाती है चीजें। फिर क्या होता है, the building was constructed with red sandstone, red sandstone edged with white marbles. यहां से भी आपको एक इंटरप्रिटेशन निकालना है, क्या है कि आप जैसे जो बिल्डिंग बनाई गई है हुमायूं टॉम को अगर आप देखोगे तो क्या है, हुमायूं टॉम में रेड सैंडस्टोन का यूज किया गया है, रेड सैंडस्टोन का यूज किया गया है with white marble. White marble महंगा होता था लेकिन रेड सैंडस्टोन भी सस्ता नहीं होता ना, तो दोनों चीजों का क्या किया गया है यहाँ पे कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा। फाइन, आगे देखो क्या है, आगे टॉम्स की अगर बात करते हैं हम तो the central towering dome and the tall gateway, पिश्ताक, यानी सारी चीजें मैंने आपको इंटरप्रिटेशन बता चुका हूं, सॉरी। तो अब आगे क्या है, अब आगे जैसे अगर देखें हम शाहजहां के टाइम पीरियड में क्या होता है, अकबर के टाइम पीरियड में जो कंस्ट्रक्शन हुआ मैंने बता दिया। अब आपको कैसे रिलेट करना है, चलो अभी तक जो पढ़ा उसको रिलेट कर लो। तो मुगल एम्पायर के टाइम पे भी आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट हुआ, जिसमें हमने गार्डन्स का कंसेप्ट देखा जो किसके द्वारा दिया गया, गार्डन का कंसेप्ट दिया गया था बाबर के द्वारा, फॉलो किया बाबर के बाद में उनके वंशज के लोगों ने, ठीक है, अगले मुगल एम्पायर्स ने फॉलो किया। फिर गार्डन से हम टॉम्स पे अगर आते हैं तो टॉम्स का आइडिया क्या किया गया, कॉपी किया गया अकबर के टाइम पीरियड में। अब वही चीज आप एक्सटेंड करो कहां पे, शाहजहां रेन। तो शाहजहां के टाइम पीरियड में क्या हो रहा था, इसमें आप फोर्ट्स वाली चीज पे भी फोकस कर सकते हो। और ठीक देखो आगे, तो element of Mughal architecture were fused together in grand harmonious synthesis. हम्म ये चीज क्या है, ग्रैंड हार्मोनियस सिंथेसिस मतलब क्या है कि जो मुगल आर्किटेक्चर डेवलप हुआ, जो अकबर ने डेवलप किया, जो बाबर ने बताया, मतलब क्या है, गार्डन, ठीक है, गार्डन के बाद में टॉम्स में जो स्टाइल है, ठीक है, टॉम्स में क्या स्टाइल है, तो आप देखोगे अष्टभिष्ट एट पैराडाइज वाला कंसेप्ट टॉम्स में आगे देखने को मिलेगा आपको। फिर उसके बाद में क्या है, डोम, डोम लाइक स्ट्रक्चर्स जो है वो बनना और ज्यादा चालू हो जाएंगे, जो कि दिल्ली सल्तनत से चला आ रहा है, लेकिन यहाँ पे और इनहेंस्ड वे में चलेगा। तो अब क्या हो रहा है, एक हार्मोनियस सिंथेसिस देखने को मिलेगा कि यहाँ के रीजनल जो आर्ट है, जो कल्चर है, उसको भी साथ में जोड़ा गया, उसको साथ में जोड़ने के साथ साथ क्या किया गया, गार्डन, गार्डन के बाद में टॉम्स, तो ये सारी चीजें मिला के कुछ बहुत अच्छा बोलते हैं ना फाइनल टच, फाइनल टच देने का काम आर्किटेक्चर को शाहजहां के टाइम पीरियड में हुआ। अब आप बोलोगे सर एक आदमी फिर छूट गया, कौन? जैसे आप सीधे बाबर से अकबर पे आ गए तो हुमायूं को स्किप कर दिया आपने, तो वैसे ही आप अकबर के बाद में आप किसके ऊपर जंप कर गए हो, शाहजहां के ऊपर, जहांगीर कहां गया? तो मैं वही कह रहा हूं कि इंटरेस्ट अलग अलग थे। जहांगीर के टाइम पीरियड में आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट ऐसा नहीं हुआ ही नहीं है, हुआ है लेकिन उस लेवल पे नहीं हुआ है। जहांगीर का इंटरेस्ट ज्यादा किसमें था, जहांगीर का इंटरेस्ट था आर्ट वाले फॉर्म में, तो पेंटिंग, डांसिंग, इन सारी चीजों में जहांगीर का इंटरेस्ट था। और आगे और देखना है इस चीज को, लेकिन अभी आप ठीक है। अब आप बोलोगे फिर शाहजहां के बाद में औरंगजेब ने तो और डेवलपमेंट किया होगा, नहीं, तो इनने जितना भी बनाया है ना, औरंगजेब ने उसे तोड़वाने की तैयारी करी है। तो औरंगजेब ने दूसरों के जो दूसरे जो कंस्ट्रक्शन थे उन्हें तोड़ा और बाकी दूसरी चीजों को भी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, शाहजहां के रेन में अगर हम देखें तो इस तरह से एक हार्मोनियस सिंथेसिस देखने को मिलेगा। हाउ, तो वो मैं समझाता हूं क्या कि the ceremonial halls of public and private audience, Diwan Khas and Diwan Aam were carefully planned. सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या थी कि शाहजहां ने ये बोला कि देखो भैया मैं राजा का क्या हूं, मतलब जनता के लिए सब कुछ हूं मैं, ठीक है, मेरी प्रजा के लिए मैं राजा हूं, ये सोचा शाहजहां ने। तो अब जब प्रजा का राजा होगा कोई तो वो क्या करेगा, प्रजा का राजा प्रजा से मिलना चाहेगा। अब प्रजा से कैसे मिलेगा, तो देखिए प्रजा से मिलने की जब बात होती है तो प्रजा से मिलने की बात के लिए क्या करता है, दीवाने खास और दीवाने आम बनाए गए। तो halls of public and private audience, तो पब्लिक ऑडियंस मतलब आम जनता आ सके, तो ऐसे हॉल बनवाए गए बड़े बड़े, ठीक है, ये आपको दिल्ली में देखने को मिलेंगे। फिर क्या है, प्राइवेट ऑडियंस के लिए भी एक चीज और, तो शाहजहां के टाइम पे देखो आगरा में भी क्या था, कैपिटल था, आगरा से दिल्ली की तरफ जाएंगे ये, तो आगरा में भी बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्शन वगैरह सारी चीजें होंगी और दिल्ली में भी सारी चीजें होगी। तो दिल्ली में वो अपनी सिटी बनाएंगे शाहजहानाबाद। तो शाहजहानाबाद क्या है, कैसे बनी, वो भी मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में, ठीक है। थोड़ा लेंदी होगा लेकिन हम अच्छे से समझते चलेंगे एक एक चीज को, तो उसमें मजा आएगा। अब क्या होता है, तो ये जो दीवाने खास और दीवाने आम है ना, these were described as Chehel Sutun, ठीक है, चिहिल सुतन क्या होता है, और 40 पिलर्ड हॉल्स। तो ये जो दीवाने खास दीवाने आम है ना, यहां पे आपको ये देखने को मिलेगा। जैसे आप दीवाने आम की अगर बात करते हैं, जो पब्लिक एक्टिविटीज के लिए या फिर कह सकते हैं पब्लिक ऑडियंस के लिए जो बनाया जाती थी बिल्डिंग, तो वो इस तरह की होती थी। इसमें क्या है, एक बड़ा सा आप देखोगे तो 40 पिलर्ड हॉल है, एक 40 पिलर लगे हैं, इस तरह से पिलर है इसमें, लेकिन पिलर के अलावा क्या अंदर बहुत स्पेशियस है ताकि वहां पे क्या हो सके, आम जनता आ सके, दरबार लगाया जा सके। तो दरबार लगाने वाली बात यहां पे होने वाली है, ठीक है। तो इस तरह से दीवाने आम बनाया गया, जिसे चिहिल सुतन भी कहा जाता है। फिर अगर आप देखोगे तो शाहजहां का जो ऑडियंस हॉल था, ठीक है, it was constructed to resemble a mosque. अब समझो जरा, अब आपको अभी जो पिछले टॉपिक पढ़े हमने उससे रिलेट करना है। शाहजहां ने जो ऑडियंस हॉल बनवाया ना कि मेरी ऑडियंस आ सके, मेरी प्रजा आ सके, मुझसे बातचीत कर सके, तो उसका जो कंस्ट्रक्शन था वो इस तरह से था, उसको इस तरह से कंस्ट्रक्ट किया गया था that it was it it used to resemble with a mosque. Mosque मतलब क्या है, मस्जिद, मस्जिद के साथ मिलता जुलता था वो, ठीक है। मस्जिद के साथ कैसा मिलता जुलता था कि the pedestal on which his throne was placed was frequently described as qibla. अब क्या है किबला, दोनों चीजों को समझो। देखो तो जैसे मान लीजिए ये क्या बनाया, ऑडियंस हॉल बनाया, दीवाने आम बनाया। अब दीवाने आम में जो उसका पेडिस्टल होता था, पेडिस्टल यानी जो उसकी कुर्सी होती थी ना, उस कुर्सी पे उस थ्रोन के ऊपर वो कैसा रखा जाता था, उसको किबला कहा जाता था। किबला क्या होता है, वेस्ट तरफ का जो डायरेक्शन है, अब जरा आपने चैप्टर 3 में पढ़ा था दिल्ली सल्तनत वाले में जो मॉस्क बनाए जाते थे, तो मॉस्क में सभी लोग जब क्या करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते समय वो वेस्ट की तरफ ड-, क्या करते हैं, फेस करते हैं और वेस्ट की तरफ अपनी नमाज पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि माना जाता है जो मक्का है, ठीक है, तो जहां पे क्या है, मक्का में तीर्थ है, ठीक है, किसका, मुस्लिम्स का जो तीर्थ है एक तरह से, तो वो वेस्ट डायरेक्शन में, तो हमेशा एक ये जो किबला जो होता है, तो किबला का डायरेक्शन वेस्ट की तरफ होता है। तो वही चीज यहां पे भी है क्या कि मॉस्क में अधिकतर आप क्या करते हो, मॉस्क में जो, अ, अ, जैसे ये मॉस्क है मान लो, ठीक है, अब एक कोई भी मस्जिद लेते हैं, हम जामा मस्जिद लेते हैं, तो जामा मस्जिद में सभी लोग वेस्ट की तरफ, ये इंडिया है हमारा, तो वो भी मैं आपको समझा देता हूं। चलो ये मैंने चैप्टर 3 में बताया हूं। तो इंडिया से आप देखोगे तो इस तरफ क्या है, इस तरफ मक्का है यहाँ पे। तो अब क्या होता है, मक्का मदीना जो है वेस्ट में है ना, तो सारे इंडियंस जो हैं तो वो किस तरफ फेस करेंगे नमाज पढ़ते समय, किबला की तरफ। तो किबला जो होगा वो वेस्टर्न डायरेक्शन में होगा, तो किबला की तरफ फेस करके वो बैठेंगे, ठीक है। अब शाहजहां ने भी क्या किया, शाहजहां ने भी वही चीज की कि जो ऑडियंस हॉल बनाया, तो ऑडियंस हॉल में उसका जो पेडिस्टल है, उसने अपनी जो कुर्सी, अपना जो, अ, सिंहासन लगवाया है वो वेस्ट की तरफ ऐसा लगवाया है कि जितने भी लोग आएंगे तो लोगों का चेहरा किधर होगा, वेस्ट की तरफ होगा। और ये करने के पीछे इंटेंशन क्या था उसका, इंटेंशन भी समझो, ये करने के पीछे इंटेंशन क्या था, वाई, ठीक है, ये किबला डायरेक्शन क्यों कहलाया जा रहा है, क्योंकि the idea of the king as a representative of God on earth was suggested by these architectural features. तो इस तरह का आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट करवा के शाहजहां ये मैसेज पहुंचाना चाह रहा था। क्या शाहजहां क्या मैसेज पहुंचाना चाह रहा था कि मैं भगवान हूं, ठीक है, आया ना समझ में। आप मेरी तरफ, मतलब जिस तरह से आप नमाज पढ़ते हो उस तरफ किबला की ओर देखते हो ना, तो वैसे ही आप क्या करो, आप मेरी तरफ देखो। तो this idea of king as a representative of God on earth was suggested by these architectural features. आगे ना समझ में, देखो रिलेट करना। अब अभी जो हमने पिछले वीडियोस वीडियो लेक्चर्स में पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि rulers कोशिश ये करते थे कि वो उनके आर्किटेक्चर के थ्रू लोगों तक ये मैसेज पहुंचा पाए कि वही भगवान है, ठीक है, भगवान के साथ उनका रिलेशन है, भगवान के पास उनका मैसेज है। वही चीज शाहजहां ने भी अपने आर्किटेक्चर के थ्रू करने की कोशिश करी है। फाइन, आगे और देखो क्या, तो जैसे रेड फोर्ट एट दिल्ली, अब शाहजहां ने क्या है, आगरा से आने के बाद में रेड फोर्ट दिल्ली में जब कंस्ट्रक्शन करवाया ना, तो वहां पे जितना भी कंस्ट्रक्शन हुआ, जैसे रेड फोर्ट जो है, तो it shows the connection between royal justice and imperial court. दो शब्द है, royal justice and imperial court. Royal justice मतलब क्या है कि, अ, जैसे मुगल एम्पायर है, ठीक है, मुगल एम्परर्स जो है उनके जो कोर्ट्स लगने वाले हैं, उनका जो दरबार लगने वाला, तो वहां पे आपको न्याय मिलेगा, ठीक है, न्याय मिलेगा। इंपीरियल कोर्ट है वो एक तरह से, मतलब सबसे ऊ-, ऊंचा कोर्ट है, आपको वहां पे, वहां चले गए मतलब सारे आपकी समस्याएं सुलझ जाएगी। तो उसके लिए क्या किया जाता था, तो behind the emperor's throne were a series of petra dura. Petra dura में कंफ्यूजन है, आपको मैं क्लियर करूंगा। Petra dura inlays That that depict the legendary Greek god Orpheus, Orpheus playing the lute. अब क्या है इस चीज को समझो। देखो पहले पेट्रा ड्यूरा में क्लियर कर देता हूं। पेट्रा ड्यूरा क्या होता है आप सभी ने देखा है। देखो देखा जाना सब कुछ है, बस समझने समझाने वाला सही होना चाहिए। तो मैं अच्छे से समझाता हूं। देखो आपको क्या है, आपने देखा है ताजमहल, जितने लोग ताजमहल गए होंगे तो उन्होंने तो दो मिनट में देख लिया होगा कि ताजमहल के अंदर ये व्हाइट मार्बल है, जैसे ये व्हाइट मार्बल है, ठीक है, ये व्हाइट मार्बल है। अब व्हाइट मार्बल पे आप क्या देखते हो कि कलरफुल फ्लावर्स है, कलरफुल ड्राइंग्स हैं, ठीक है, अलग-अलग तरह से क्या है नक्काशी की गई है। तो उसी पत्थर के अंदर, उसी मार्बल के अंदर क्या है, जब आप कलरफुल बीड्स लगा देते हो, कलरफुल स्टोन्स लगा देते हो, वो स्टाइल जो रहती है, वो स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन को पेट्रा ड्यूरा कहा जाता है। पेट्रा ड्यूरा क्या है, स्टाइल ऑफ कंस्ट्रक्शन है। जब आप एक मार्बल के अंदर इस तरह से क्या करते हो, एम्बिड कर देते हो, लगा देते हो, नग की तरह कलरफुल स्टोन्स को लगा देते हो, वो पेट्रा ड्यूरा होता है, ठीक है। तो अब मैं आपको जो बता रहा हूं कि शाहजहां ने जो फोर्ट बनवाया, तो उस फोर्ट के थ्रू ये मैसेज, मैसेज पहुंचाना चाहता है कि वो भगवान है, भगवान के साथ साथ में उसके यहाँ रॉयल जस्टिस प्रोवाइड होगा, वो इंपीरियल कोर्ट है, सबसे ऊपर कोर्ट है। तो उसने किस तरह से कंस्ट्रक्ट किया, देखो रेड फोर्ट है, रेड फोर्ट के अंदर क्या होता है कि जहां पे उसका पेडिस्टल है, मतलब ये जैसे देखोगे तो यहां बैठ के क्या है, ये जो पेडिस्टल है, इस पेडिस्टल से वो न्याय देता था। अब इस पेडिस्टल में क्या देखोगे, पीछे जो है बिहाइंड द एम्परर्स थ्रोन, तो जो राजा का थ्रोन है, ये जो उसकी गादी है, ठीक है, इसके पीछे की तरफ क्या है, पीछे जो वॉल है ना, ये देखो इसमें अंदर देखोगे। अब कभी भी रेड फोर्ट घूमने जाओ ना तो मेरा ये लेक्चर ध्यान रखना और देखना सारी चीजों को अच्छे से ऑब्जर्व करना, तभी एसएसटी पढ़ने का फायदा है और तभी मेरा पढ़ाने का फायदा है, नहीं तो कोई मतलब का नहीं, आप पढ़ के आंसर लिख के आ जाओगे लेकिन किसी काम का नहीं रहेगा। तो ये जो, अ, उसका थ्रोन है, थ्रोन के पीछे क्या है, थ्रोन के पीछे जो दीवार है ना, इस दीवार पे देखो क्या है, सीरीज ऑफ पेट्रा ड्यूरा, मतलब इस तरह से पेंटिंग या फिर कह सकते हो इस तरह से नक्काशी की गई है, ठीक है। जो व्हाइट मार्बल है तो व्हाइट मार्बल के अंदर क्या किया गया है, इस तरह से नक्काशी की गई है। अब नक्काशी किस चीज की गई है, Inlays that depict the legendary Greek god Orpheus, Orpheus playing the lute. अब ये ऑर्फियस कौन है और क्यों ल्यूट बजा रहा है ये समझाता हूं। तो देखो ग्रीक माइथोलॉजी, ग्रीक माइथोलॉजी मतलब क्या, आप ऐसे समझ लो कि जो वेस्टर्न कंट्रीज की माइथोलॉजी है उनके हिसाब से जो उनके देवी देवता है, तो उनके देवी देवताओं के हिसाब से क्या है, देखो भगवान तो भगवान होते हैं, अब उनके देवी देवताओं के हिसाब से एक कैरेक्टर, जैसे हमारे यहाँ भी अलग-अलग कैरेक्टर होते हैं, हमारे यहाँ कृष्ण जी थे ना, बांसुरी बजाते थे, सबको मोह लेते थे, तो वैसे ही क्या है ऑर्फियस जो थे तो उनके यहाँ एक कैरेक्टर थे, एक गॉड थे, जिनका, जिनके पास क्या पावर थी, जिनकी पावर ये थी कि वो जब अपना ये ल्यूट ये अपना इंस्ट्रूमेंट बजाते थे तो जितने भी जानवर थे, चाहे वो कितना ही खतरनाक जानवर क्यों ना हो, शेर क्यों ना हो, चीता क्यों ना हो, वो क्या हो जाता था, वो बहुत ज्यादा शांत हो जाता था। तो उनके पास ये पावर थी, ठीक है, उनका कह सकते हैं ये उनका स्पेशलाइजेशन था। अब क्या होता है, तो आप देखोगे तो शाहजहां के थ्रोन के पीछे अच्छे से देखना, अगर मतलब आप वीडियो में देख पा रहे हो तो उसको जूम करके देखना, पॉज करके आप देखोगे शाहजहां के थ्रोन के पीछे ऑरेफस का क्या है, ऑरेफस प्लेइंग ल्यूट की एक इमेज बनाई गई है, पेट्रा ड्यूरा बनाया गया है, एक व्हाइट मार्बल के अंदर उस चीज को चुना गया है। तो ये आपको दर्शाता है क्या, ये फोटो क्या दिखाना चाहता है, ये दिखाना चाहता है कि ऑरेफस को जानता था शाहजहां, ऐसा कुछ नहीं है। ये ये दिखाना चाहता है कि जिस तरह से ऑरेफस जब अपनी लूट बजा के क्या करते हैं कि सबको न्याय दे देते हैं, न्याय दे देते हैं इन द सेंस क्या है कि वो कोई बहुत बड़ा से बड़ा बीस्ट भी होगा ना, जानवर होगा तो वो भी शांत हो जाता है। तो वैसे ही शाहजहां भी ये बताना चाहते हैं कि आप मेरे कोर्ट में आए हो तो ऑरेफस जिस तरह से सबको शांत करके समान नजर मतलब इक्वल फ्रंट पे ला देता है, तो वैसे ही आप क्या है कि आप मेरे कोर्ट में आ गए, आपको रॉयल जस्टिस मिलेगा, आप चाहे कोई भी हो, ठीक है, आप गलत हो सही हो कोई भी हो, सबके बीच में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा जस्टिस का, उस चीज को इंश्योर करता था। और एक और चीज ये भी समझो, ये अब क्या देख रहे हैं आप, तो ग्रीक गॉड है, ठीक है, अलग रिलीजन है, सारी चीजें अलग है। तो ये बताता है कि शाहजहां बहुत ज्यादा औरंगजेब की तरह हार्डकोर इस्लामिस्ट, फंडामेंटल इस्लामिस्ट नहीं था ना, वो क्या है दूसरे रिलीजन के साथ में सिंथेसिस डेवलप करना चाहता था। उसकी आइडियोलॉजी हमें उसके आर्किटेक्चर से पता चलती है। ऐसे पढ़ो हिस्ट्री, मजा आएगा, ठीक है। ये हो गया समझ में, यहां तक क्लियर है चीजें, रिलेट कर पाए हो आप। तो ये हमने क्या देखा, ये हमने देखा कि गार्डन टॉम्स एंड फोर्ट्स में क्या आ, मतलब किस तरह से पैटर्न चलता आ रहा है। तो गार्डन टॉम्स हो गया, फोर्ट्स हो गया। फोर्ट्स में भी मैंने आपको बताया कि शाहजहां ने क्या क्या किया, लेकिन यहां पे नहीं रुके शाहजहां। मैं वही कह रहा हूं कि आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट में शाहजहां का बहुत बड़ा रोल है। तो आगे क्या है देखो, the construction of the construction of Shahjahan's audience hall. तो जैसे जो अभी हमने पढ़ा पूरा उसको एक बार और समाप्त कर लेते हैं। तो वो जो ऑडियंस हॉल जो ऐसा बनाया है ना सारा सब कुछ आप देखोगे ऑरेफस और इन सब की पेट्रा ड्यूरा के साथ में, तो इसका सिंपल सा सटीक सा जो मैसेज है वो ये है कि hall aim to communicate that the king's justice would treat the high and low as equals, creating a world where all would live uh, together in harmony. ठीक है, तो जो ग्रीक uh, माइथोलॉजी के हिसाब से एक मैसेज यही लिया है कि सारे लोग हार्मनी में रह सके, चाहे वो बीस्ट हो चाहे वो गोट हो, मतलब चाहे कितना ही खतरनाक क्यों ना हो। जैसे हमने देखा कि फ्लूट बजा के ग्रीक गॉड जो है वो काबू में कर लेते हैं, वही चीज यहाँ पे होने वाली है कि सबको इक्वली, सबको आ, क्या देखा जाएगा, सबको हार्मनी में रहना होगा, ठीक है, और सबको जस्टिस मिलेगा, वो मैसेज था। आगे देखो और क्या है, तो अब अगर हम देखें तो early years of Shahjahan reign, capital city क्या रही है, आगरा। दो जो शाहजहां जब रूल कर रहे थे तो कुछ समय तक कैपिटल सिटी कहां रही है उनकी, आगरा में रही है, ठीक है। फिर क्या होता है, तो आगरा में देखो उनका जो आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट था, आगरा में जो बिल्डिंग्स थी वो भी चारबाग वाले कंसेप्ट पे बनी थी। जैसे आगरा में क्या है, ताजमहल है, आगरा फोर्ट है, ये सारी चीजें चारबाग वाले कंसेप्ट से बनी हुई है, ठीक है। तो nobility had constructed their homes on the banks of the river Yamuna.
नोबिलिटी ने क्या किया, यमुना रिवर के बैंक पे अपने घर बना लिए। कैसे, तो जरा ये इमेज देखो आप, ठीक है, ये आप देख रहे हो यहाँ पे ताजमहल है मान लो बिल्डिंग, ठीक। अब क्या है, नोबिलिटी ने जैसे आप ये देख रहे हो कि सबको चार बाग दे दिए, ठीक है, फ्लैट काट, मतलब एक तरह से सबके प्लॉट काट दिए और बोल दिया कि बना लो सब। नोबेलिटी कौन है, जो काम करने वाले हैं या फिर कह सकते हैं जो मुगल एम्परर के सगे संबंधी, उस मुगल एम्परर के पास वाले लोग हैं, तो उन सभी लोगों को जगह दे दी है और कह दिया कि आप अपने अपने क्या बना रहे हो, अपने अपने स्ट्रक्चर्स यहां पे बना लेना, अपने अपने घर बना लेना। आपको क्या मिल रहा है, एक तरह से रिवर, रिवर के थ्रू रूट मिल रहा है। आगरा में यह सिस्टम था, समझना आगे, ठीक है। तो आगरा में यह सिस्टम था, तो nobilities had had constructed their homes on banks of the river Yamuna, ये आगरा में चीजें थी। अब यहां पे क्या है, चार बाग फॉर्मेट में तो बनाए ही है उन्होंने। चार बाग फॉर्मेट में मतलब क्या है कि जैसे ये यमुना रिवर है तो यहां पे उनके यहां पे चार बाग आपको देखने को मिल जाएंगे, एक बाग, दो बाग, तीन बाग, चार बाग, इस तरह से चार गार्डन तो देखने को मिलेंगे, जो फॉर्मेट हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था। लेकिन यहां पे एक चीज ये है कि Char Bagh format garden also had a variant in this, ठीक है। तो यहां पे वेरिएंट्स के साथ में मिलेगा आपको, कैसे वेरिएंट के साथ में मिलेगा समझना। तो यहां पे जो वेरिएंट है उस वेरिएंट को कहा जाएगा रिवर फ्रंट गार्डन, ठीक है। तो मुगल नोबिलिटीज जो है, नो डाउट वो जो अपने घर बनाएंगी आगरा में, ठीक है, तो जितने भी मुगल नोबिलिटीज अपने घर बनाएंगे तो वो चार बाग फॉर्मेट में तो बनाएंगे, एक गार्डन, दो गार्डन, तीन गार्डन, चार गार्डन, लेकिन वहां पे वेरिएंट क्या है कि रिवर फ्रंट गार्डन होंगे। रिवर फ्रंट गार्डन मतलब क्या है कि जो घर रहेगा उनका घर रिवर की साइड रहेगा, मतलब जो रेसिडेंस के लिए जो कह सकते हो आप एरिया रहेगा वो रिवर फेसिंग रहेगा, ये सिस्टम रहने वाला है, ठीक है। अब और हमने हुमायूं की टॉम में क्या देखा था कि चार बाग का वहां पे क्या कंसेप्ट था कि स्ट्रक्चर जो है वो बीच में रहेगा और चारों तरफ गार्डन रहेंगे। लेकिन यहां पे एक वेरिएंट देखने को मिल रहा है आगरा में। क्या वेरिएंट? देखो मैं आपको पूरे आर्किटेक्चर को अच्छे से समझाते चल रहा हूं, आप रिलेट करते चलना। अब आपसे पूछ लिया कि what is the variation between, जैसे कॉम्पिटिटिव वाले बच्चे हैं, मैं तो उनको एक पर्सपेक्टिव दे रहा हूं कि ऑप्शन में कुछ ऐसा आ गया कि चार बाग का कौन सा वेरिएंट आपको आगरा में देखने को मिलेगा और चार बाग का कौन सा वेरिएंट आपको हुमायूं की टॉम पे देखने को मिलेगा। तो समझ जाना, ये जो चार बाग का फॉर्मेट में उसमें स्ट्रक्चर बीच में है, लेकिन आगरा में आप देख रहे हो तो वहां पे क्या है, रिवर फ्रंट गार्डन्स है, ठीक है, रिवर फ्रंट गार्डन्स है। तो उस तरह से गार्डन के गार्डन जो है वो, अब ताजमहल को ही ले लो आप फॉर एग्जाम्पल, जैसे यहां पे देखो, ठीक है, यहां पे ताजमहल को देखो आप, रिवर ये जा रही है, ठीक है, चार बाग है तो एक बाग, दो बाग, तीन बाग, चार बाग, इधर भी बाग बाग, बहुत सारे बाग है, दिल बाग बाग हो गया, इतने सारे बाग है। लेकिन आप जो स्ट्रक्चर को देखोगे तो स्ट्रक्चर क्या है, रिवर की तरफ है, ताजमहल रिवर की तरफ है ना, तो यही चीज बताई गई है रिवर और ये। और वहीं पे आप अगर देखोगे हुमायूं टॉम में तो ये चार बाग वाला कंसेप्ट क्या है कि सेंटर में स्ट्रक्चर है और बाकी चारों तरफ आपको क्या देखने को मिल रहा है, बाकी चारों तरफ आपको देखने को मिल रहे हैं गार्डन्स, बाग आपको देखने को मिल रहे हैं। ये चीजें थी। फाइन, आगे देखो और क्या है, तो ये जो चारबाग फॉर्मेट है, जो रिवर फ्रंट गार्डन वाला फॉर्मेट है, वो कैसा है? तो in this the dwelling was not located in the middle of Charbagh but at its edge close to the bank of river. तो इस फॉर्मेट में ड्वेलिंग जो रहती है, जो घर है, जो स्ट्रक्चर बना हुआ है, वो सेंटर में नहीं होता है, वो कहां पे होता है? एज पे होता है, कोने पे होता है, on the bank of river पे होता है। वही चीज जो मैंने आपको इस इमेज में दिखाई है। क्लियर हो गया ये? समझ लेना जरा अच्छे से, क्या कि हम गार्डन टॉम्स पढ़ लिया हमने, अब फोर्ट्स जब पढ़े तो शाहजहां के टाइम पे ये पीक पे था, पिनेकल पे था डेवलपमेंट। हमने देखा किस तरह से शाहजहां जो है वो क्या करता है, अपने आप को, अपनी पोजीशन को किसके साथ रिलेट करता है, गॉड के साथ। वो जस्टिस की बात करता है, वो अलग-अलग आर्किटेक्चर्स को इंक्लूड करता है, अलग-अलग कल्चर्स की बातों को इंक्लूड करता है, ठीक है। अब कंस्ट्रक्शन की अगर बात आती है तो चारबाग फॉर्मेट में कंस्ट्रक्शन होता है, लेकिन एक वेरिएंट लेके आ जाते हैं, कहां पे? आगरा में। वेरिएंट क्या है? रिवर फ्रंट गार्डन्स। तो गार्डन्स में क्या हो रहा है कि जो ड्वेलिंग है वो कहां पे होती है? एज पे होती है, सेंटर में नहीं होती है, रिवर बैंक पे होती है। फाइन, आगे क्या है? तो Shahjahan adapted the river front garden in the layout of Taj Mahal also. वही चीज उन्होंने ताजमहल में अडॉप्ट की है, ठीक है। तो जैसे आप देखोगे तो ये रिवर है और ये रिवर के बाजू में है क्या? रिवर के बाजू में है ताजमहल। तो ये रिवर फ्रंट लेआउट ताजमहल के लिए भी क्या किया है, शाहजहां ने अडॉप्ट किया था। शाहजहां ने जब ताजमहल कंस्ट्रक्ट किया तो उसने चार बाग तो रखे, लेकिन ये रिवर फ्रंट वाला सिस्टम रखा वहां पे कि जो ड्वेलिंग होगी, जो स्ट्रक्चर होगा, जो बिल्डिंग होगी, वो रिवर की तरफ होगी, ठीक है। The white marble mausoleum was, mausoleum मतलब क्या है? तो यहाँ पे मकबरा हो गया। किसका मकबरा है ये जरा बताना मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग, ठीक है। तो अब क्या है, the white marble mausoleum was placed on a terrace by the edge of the river and the garden was to it, to its south, ठीक है। तो वही चीज है कि यहाँ पे क्या है कि एक टेरेस पे थोड़े से एक ऊंचे प्लेटफॉर्म पे आपने क्या बना दिया है, ये मौसोलियम, इस मकबरे को बनाया। और जो गार्डन है तो गार्डन चार बाग तो है लेकिन वो साउथ में है। साउथ में मतलब कहां है? तो उधर साउथ इंडिया में मत पहुंच जाना, साउथ में इन द सेंस कि ये, अ, अ, ड्वेलिंग है, ये स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर के साउथ में इस तरफ, ठीक है। अब देखो क्या है, तो this was same in the new city of Shahjahanabad. अब देखो समझो, यहां पे तो क्या है, यहां पे आपको देखने को मिला कि सभी को, नोबल्स वगैरह को भी क्या हो गया, नोबल्स वगैरह को भी, अ, एक तरह से रिवर फेसिंग, अ, प्लॉट्स मिल गए, वो भी अपने स्ट्रक्चर्स कहां बना सकते हैं, नदी के पास बना सकते थे। लेकिन शाहजहानाबाद की जब बात जाएगी तो शाहजहानाबाद में क्या है, ये चीज तो राजा के लिए तो सेम रहेगी, एम्परर के लिए सेम रहेगी कि वो अपना स्ट्रक्चर जो है वो रिवर फेसिंग ही बनाएगा, क्योंकि शाहजहानाबाद कहां है, तो वो आगरा से जब उठ के दिल्ली जाएंगे, दिल्ली में एक अपना नया कैपिटल बनाएंगे शाहजहानाबाद, तो वहां पे वो सी, अ, जो रिवर फेसिंग पार्ट जो रहने वाला है वो खुद के लिए तो रखेगा। जैसे यहां पे देखो तो in Shahjahanabad Shahjahan used architectural form as a means to control the access that nobles had to the river, ठीक है। शाहजहानाबाद में और आगरा में क्या डिफरेंस है वो समझो जरा, बहुत अच्छी तरह से बताता हूं मैं आपको। शाहजहानाबाद और शाहजहानाबाद के साथ साथ में अगर हम बात करते हैं कहां की, आगरा की, तो दोनों में क्या डिफरेंस है।
इमेज से देखो ज्यादा बेहतर क्लियर होगा। इमेज से देखो तो यहाँ पे क्या है कि आगरा में ताजमहल यहाँ पे, बाकी जो नोबल्स है तो नोबल्स को जैसे जो जगह दी है, तो सारे नोबल्स के पास में क्या है, रिवर के पास एक्सेस है, ठीक है, कि वो रिवर को यूज कर सकते हैं। अब रिवर को कैसे यूज करेंगे, तो अपनी बोट वगैरह लेके वो रिवर में जा सकते हैं, ठीक है। ये आगरा का सिटी स्ट्रक्चर था, आगरा में इस तरह से सारी फैसिलिटीज थी। यही चीज की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो Shahjahan used architectural form as a means to control the access that nobles had to rivers. अब क्या है, यहाँ पे नोबल्स के पास में, नोबल्स मान लो यहाँ पे घर बनाए, ठीक है, नोबल्स कौन है, तो जो राजा के और सगे संबंधी है, राजा के जो सपोर्टर्स है वो लोग, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि उनने, उन्होंने अगर यहाँ पे घर बनाया तो उनके पास में रिवर की एक्सेस है, लेकिन यही चीज कंट्रोल करेगा कौन, शाहजहां। कहां पे, जब वो नई सिटी बनाएगा शाहजहानाबाद में। कैसे कंट्रोल करेगा, तो आर्किटेक्चर स्टाइल के थ्रू ही कंट्रोल करेगा, ठीक है। अब सवाल यह भी आता है कि क्यों कंट्रोल करना है, वाई और कैसे कंट्रोल करेगा, हाउ। तो वाई और हाउ भी समझ लो इस चीज के कि शाहजहां क्या करने वाला है। सबसे पहले तो इन लोगों के पास जो एक्सेस थी उसको रोक लेगा, क्योंकि क्या था, जैसे ऐसा रहता है ना, सी फेसिंग फ्लैट्स जो मिलते हैं, तो सी फेसिंग फ्लैट्स की वैल्यू बहुत ज्यादा रहती है, महँगे रहते हैं, ठीक है। अब वही चीज यहाँ पे, तो शाहजहां ने सोचा कि सभी को रिवर की एक्सेस मिल जाएगी तो मेरे पास जो एक एम्परर होने का जो वो एक एक्स्ट्रा एज है वो तो रह ही नहीं गया, ठीक है। और दूसरी चीज ये थी कि इनके पास में एक रूट रहता था, एक रास्ता रहता था भागने का, कुछ भी करने का। तो अब उसके पर्सनल रीजन से शाहजहां के, तो शाहजहां ने बोल दिया कि नहीं अब रिवर की जो एक्सेस रहेगी सिर्फ मेरे पास रहेगी। और वो रोकता कैसे है, तो शाहजहानाबाद में क्या करता है शाहजहां, ठीक है, the imperial palace commanded the river front. तो अब अगर इधर देखो आप यहां पे इस मैप में, ठीक है, तो इस मैप से समझ में आएगा कि जो इंपीरियल पैलेस है ये वाला, ये इंपीरियल पैलेस जो है तो it commanded the river front. तो यहां से आप रिवर में जा सकते हो, ठीक है। यहां पे जिसका भी जो भी पूरा स्ट्रक्चर है ये, जैसे अगर आप देखेंगे रेड फोर्ट है ये, ठीक है, तो ये रेड फोर्ट जो है पूरा, तो रेड फोर्ट में क्या है, एक्सेस मिल जाएगी आपको आसानी से। लेकिन, लेकिन अगर आप बात करते हैं किसकी, ठीक है, imperial, the imperial palace commanded river front only specially favoured nobles like his eldest son Dara Shikoh. Dara Shikoh कौन है, मैंने बताया था मुगल एम्पायर वाले चैप्टर में अच्छे से। तो एल्डेस्ट सन ऑफ शाहजहां, ठीक है, दारा शिकोह, तो जो जिसको फेवर करेगा शाहजहां कि हाँ, जैसे क्या रहता है कि आपके घर के, आपके पास में एक लंबा सा प्लॉट है, उस प्लॉट में आप, आपके प्लॉट के साथ में क्या है कि तालाब, लेक व्यू आ रहा है मान लो, ठीक है, भोपाल के लोग जानते हैं, तो लेक व्यू आ रहा है वहां पे। तो अब आप क्या करोगे कि वो प्लॉट किसको, आप सबको नहीं देना चाह रहे हो, लेकिन आपका, आपका जो फेवरेट है, ठीक है, आप जिसे फेवर देना चाहो, ओनली स्पेशली फेवर्ड नोबल्स। तो शाहजहां ने भी वैसे ही किया कि उसके पास में क्या है, उसके पास में एक तरह से एक्सेस है। शाहजहां के पास में, शाहजहां ने जो नया प्लान बनाया था, नए प्लान के हिसाब से शाहजहां के पास पूरी एक्सेस है। अब शाहजहां ने बोल दिया चलो इस इस बिल्डिंग में तुम रह लेना। तो वो जिसे चाहेगा उसे दे सकता था। तो फेवरेट जो थे उसके, उसे वो रिवर की एक्सेस दे सकता था। बाकी सारे लोगों को क्या बोल दिया शाहजहां ने, देखो तो बाकी सारे लोगों को क्या बोल दिया, तो all others had to construct their homes in the city away from the river Yamuna. बाकी सारे लोगों को क्या करना होगा, अब ये जो नई सिटी बनाई है आगरा में तो सबके पास रिवर एक्सेस थी, लेकिन यहां पे नहीं होगी। बाकी सभी लोगों को अंदर की तरफ क्या करना पड़ेगा, ये जो नया प्लान है यहां पे अपने घर बनाने होंगे, उनके पास में रिवर एक्सेस नहीं होगी। ठीक है, ये पूरा खेल था दोनों सिटीज में, मैंने आपको बता दिया, आगरा में भी और शाहजहानाबाद दिल्ली में भी। ठीक है, तो अब फोर्ट्स की अगर बात आती है तो ये ध्यान रखना आप, आगरा फोर्ट, आगरा का जो कंस्ट्रक्शन था वो, और ये दिल्ली का आपने कंस्ट्रक्शन देख लिया। शाहजहां के टाइम में फिर रिपीट कर रहा हूं, आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट बहुत पीक पे था मुगल एम्पायर में। फाइन, अब अगर हम दोनों को कंपेयर करें, जैसे ये मैंने आपको पूरी कहानी बता दी है, अब ये जो मैप्स हैं तो अब देखो क्या है, a reconstruction from a map of river front garden city. तो मतलब ऐसा था नहीं, लेकिन ये रिकंस्ट्रक्ट किया गया है कि ऐसी रिवर फ्रंट गार्डन सिटी रही होगी आगरा में। ठीक है, note how the garden palaces of the nobles, ठीक है, यहां पे जैसे एंगल बनता है ना तो दिखता नहीं, रिफ्लेक्शन आता है। तो how garden palaces of nobles are placed on both banks, ठीक है, दोनों बैंक्स पे है। तो आप क्या देखोगे, यहां पे भी है, यहां पे भी, यहां पे भी, यहां पे भी है, और इस तरफ भी, लेफ्ट और राइट, यमुना के लेफ्ट और राइट में दोनों तरफ क्या है कि गार्डन वाले पैलेसेस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, आ, फिर क्या है, on both banks of Yamuna the Taj Mahal is on the left compared the layout of Agra with Shahjahanabad in Delhi. तो आप ये ये लेआउट पूरा देख लिया आपने। अब इस लेआउट को आप शाहजहानाबाद से अगर कंपेयर करोगे तो आपको सीधी चीज समझ में आ जाएगी क्या, कि यहां पे रिवर एक्सेस सबके पास नहीं है, सिटी जो है क्राउडेड है, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा क्राउडेड सिटी है पूरी। और सिटी कहां है, जो शाहजहानाबाद में जो एम्परर ने अपने लिए जगह चुनी है उससे अलग है। यहां पे आपको दो दो इट इज क्राउडेड, लेकिन फिर भी आपको क्या देखने को मिलेंगे, चार बाग देखने को मिलेंगे। तो देखो ये यहाँ पे गार्डन है बहुत सारे, ठीक है, यहाँ पे गार्डन है, फिर ये यहाँ पे भी गार्डन देख सकते हो आप। तो गार्डन यहाँ पे आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे। तो 1850 map of Shahjahanabad, where where is the emperor's resident, तो एम्परर्स रेसिडेंस की बात की जाती तो ये रहा emperor's emperor's resident, Red Fort वगैरह पूरा एरिया। फिर क्या है, the city appears to be very crowded but did you notice the many large gardens, तो गार्डन्स उसके बावजूद भी क्या है यहाँ पे है, तो ये गार्डन्स आपको हुमायूं टॉम्ब वगैरह ये सब कुछ देखने को मिल जाएगी। But did you notice the many large gardens well, can you find the main street and the Jami Masjid. अब आपको दो चीज ढूंढना है इसमें, तो देखो जामी मस्जिद ये रही यहाँ पे, और मेन स्ट्रीट जो है तो ये मेन स्ट्रीट रही, ये दोनों चीजें हमने आइडेंटिफाई कर ली है। अब इसी के साथ फाइनली, ठीक है, हमारा ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक क्या होता है, कंप्लीट होता है। लंबा टॉपिक था, काफी लंबा टॉपिक था, लेकिन हमने क्या किया, हर चीज को कॉम्प्रिहेंसिवली डील किया है। आई होप आपको मजा आया है, ठीक है, चीजें समझ में आई हैं। मजा आने से ज्यादा जरूरी है कि समझ में आना चाहिए चीजें, ठीक है। तो मैंने सारी चीजें आपको अच्छे से समझाई, गार्डन, टॉम्ब्स और फोर्ट्स, एक एक चीज को हमने क्या किया, कॉम्प्रिहेंसिवली डील किया है, सारी चीजें हमारी यहाँ पे होती है complete. I hope you enjoyed it. Clear? किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video में मिलते हैं हम, Next Video में हम जो हमारा अगला टॉपिक है रीजन्स वाला, रीजन्स एंड एम्पायर, उसे डिस्कस करेंगे। क्लियर?
आ, मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे रीजन एंड एम्पायर के बारे में। रीजन एंड एम्पायर, ये टॉपिक को देखो, समझो अच्छे से, ठीक है। यहां पे रीजन का मतलब क्या हो गया? रीजनल। रीजन को रीजनल समझ लो अभी के लिए, ठीक है। और एम्पायर मतलब आपको पता ही है। अब देखो क्या है यहाँ पे, तो rulers and buildings में हम देख रहे थे कि जैसे जैसे rulers आते चले गए, बड़े बड़े rulers, अगर मिडिवल इंडिया की बात करें तो अर्ली मिडिवल इंडिया में कौन थे, तो हम देखते हैं कि इंडिया के जो हिंदू rulers थे तो उनका एक अपना स्टाइल था जिससे उन्होंने Buildings कंस्ट्रक्ट करी। दिल्ली सल्तनत, ठीक है, दिल्ली सल्तनत में जो बाहर से आए, ठीक है, उन्होंने यहाँ पे इंडिया में क्या अपनी सल्तनत स्टैब्लिश करी, तो उन्होंने अपने हिसाब से एक आर्किटेक्चरल फॉर्म डेवलप किया। फिर वहीं पे आप देखोगे मुगल एम्पायर, तो उन्होंने अपना एक अलग क्या किया, आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट दिखाया हमें। तो उसमें गार्डन्स, टॉम्स, ह्यूज टॉम्स बनाना स्टार्ट किया उन्होंने, ठीक है, बड़े बड़े मकबरे बनाए और साथ ही साथ में फोर्ट्स, ये सारा सब कुछ हुआ। अब यहां पे जो मैं आपको बता रहा हूं रीजन एंड एम्पायर, तो मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि बड़े बड़े जो एम्पायर हुए ना, ये दिल्ली सल्तनत देख लो, मुगल एम्पायर देख लो आप, अर्ली अर्ली मिडिवल इंडिया में जो rulers रहे जैसे चोलास, तो ये जो बड़े बड़े एम्पायर हुए, इन एम्पायर्स में कहीं ना कहीं रीजनल जो आर्किटेक्चरल स्टाइल है उसने भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। समझ में आया टॉपिक? रीजनल मतलब जैसे मैंने आपको भी बताया कि मान लो ये क्या है, एक बड़ा सा एम्पायर है, बड़ा सा एम्पायर है, कौन सा है नीचे ये, तो ये बड़ा सा एम्पायर हो गया विजयनगरा किंगडम। अब विजयनगरा किंगडम में क्या हो रहा है कि यहाँ पे बीजापुर जो है, तो बीजापुर ने कहीं ना कहीं एक, एक ये बीजापुर का रीजनल स्टाइल होगा, आर्किटेक्चरल स्टाइल, तो उसने इंफ्लुएंस किया विजयनगर किंगडम को, ठीक है। अब मुगल एम्पायर, तो मुगल एम्पायर का एक अपना आर्किटेक्चरल स्टाइल है, लेकिन मैं आपसे कहूं कि गुजरात की जो कंस्ट्रक्शन की कुछ स्टाइल्स थी, आर्किटेक्चरल स्टाइल जो थी, उसने मुगल एम्पायर में डेवलपमेंट जो हो रहा था उसको इन्फ्लुएंस किया। तो इस तरह से आपको चीजों को समझना है, ठीक है। तो अब देखो क्या है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी जैसे जैसे बढ़ते चले गई ना, तो sharing of ideas across the regions also increased. Increase के लिए ये एरो अपन ने ऊपर कर दिए हैं, ठीक है, कोड वर्ड में समझ लो। अब तो यहां पे क्या है कि कंस्ट्रक्शन बढ़ा, बोलो हाँ, अब कंस्ट्रक्शन तेजी से बढ़ा तो मैं कुछ बना रहा हूं, मुझे पता लगा कि वहां भी कुछ बना है, तो वहां जो बना है मैं उससे देख के आऊंगा तो वो अपने बनाने में भी लगा सकता हूं। जैसे ऐसा होता है कि आपके यहाँ क्या हो रहा है, आपका अगर घर बन रहा है, ठीक है, बहुत सारे बच्चे रिलेट करेंगे, आपके यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है, आप घर बना रहे हैं, तो आप क्या करोगे, आपकी कॉलोनी में, आपके आजू बाजू, आप स्कूल जा रहे हैं, जहां भी जा रहे हैं, आप क्या ऑब्जर्व करोगे, यार इनका घर बन रहा है, इनके घर में ये ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। आप अगर घर नहीं बना रहे होते तो आपको ध्यान नहीं रहता, लेकिन आप भी घर बना रहे हो तो आप आजू बाजू जितने भी कंस्ट्रक्शन हो रहे होंगे ना, उन्हें बहुत केयरफुली देखोगे, आप उन्हें देखोगे, समझोगे कि हाँ मैं भी ऐसा करता हूं। तो वही चीज थी, जब कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी बढ़ रही थी तो उस समय पे क्या है, sharing of ideas across the regions were also increasing, ठीक है। हर तरफ क्या हो रहा था कि एक दूसरे का आइडिया को क्या किया जा रहा था, लिया जा रहा था, दिया जा रहा था, तो वो शेयरिंग हो रही थी, ठीक है, वो शेयरिंग हो रही थी। तो the tradition of one region were adopted by another, तो एक रीजन का जो ट्रेडिशन था, जो आर्किटेक्चरल स्टाइल था, वो दूसरे रीजन के द्वारा क्या किया जा रहा था, कैरी किया जा रहा था, अडॉप्ट किया जा रहा था। फाइन, यहां तक आगे चीजें समझ में। अब एग्जाम्पल के लिए जैसे अगर हम देखें तो अब एग्जाम्पल समझो जरा अच्छे से। दी विजयनगरा, ठीक है, in Vijayanagara the elephant stables of the rulers were strongly influenced by the style of architecture found in the adjoining sultanates of Bijapur and Golconda. अब देखो क्या है बीजापुर एंड गोलकोंडा, तो मैं आपको एक बहुत अच्छी चीज बताता हूं। क्या हो रहा है कि आप हिस्ट्री में अभी जैसे आपने मिडिवल हिस्ट्री पढ़ी ना, तो आपने नॉर्थ इंडिया, नॉर्थ इंडिया की मिडिवल हिस्ट्री पढ़ दी पूरी, आप साउथ इंडिया को भूल गए थोड़ा सा। साउथ इंडिया को भूल गए इन द सेंस कि जब ऊपर मुगल एम्पायर दिल्ली सल्तनत था ना, तो नीचे कौन था? ये नीचे खाली ऐसा थोड़ी ना कि नीचे कुछ हो ही नहीं रहा था। तो नीचे यहाँ पे जो एम्पायर उस समय पे फ्लरिश हो रही थी वो थी जैसे चोला, चोला एम्पायर के बाद में आप देखोगे तो विजयनगर किंगडम फ्लरिश होता है बाद में, ठीक है। चोलास के बाद में एक विजयनगर किंगडम जो रहता है तो बड़ी टक्कर देता है यहाँ पे। अब विजयनगर के ऊपर क्या है, विजयनगर के ऊपर डेक्कन सल्तनत है। तो डेक्कन सल-, डेक्कन सल्तनत में मैंने आपको पिछले चैप्टर में मुगल एम्पायर वाले चैप्टर में जो फिलिप्स में क्वेश्चन आया था, पांच अलग अलग डेक्कन सल्तनत थी, अहमदनगर, बीजापुर, गोलकोंडा, बेदार, ठीक है। तो ये जो सल्तनत थी ना, तो यहाँ पे जैसे बीजापुर है, यहाँ पे गोलकोंडा है, ठीक है। तो ये जो गोलकोंडा मतलब हैदराबाद, तो ये जो किंगडम्स थी, ठीक है, ये जो किंगडम्स थी, तो यहाँ पे एग्जांपल में क्या दिया है, तो इन विजयनगर, ये विजयनगर है, ठीक है, V for Vijayanagar, V for ऐसा साउथ इंडिया भी हो गया हमारा। तो आप देखो क्या है, in Vijayanagar the elephant stables of rulers were strongly influenced by the style of architecture found in the adjoining sultanates of Bijapur and Golconda. तो ये बीजापुर में और ये गोलकोंडा में, ठीक है, तो यहां पे जिस तरह की स्टाइल फॉलो की जाती थी, किसके लिए, एलिफेंट स्टेबल्स के लिए। एलिफेंट स्टेबल मतलब क्या है कि एलिफेंट्स को पार्क करने के लिए, मतलब एलिफेंट उनकी गाड़ी है उस समय पे, तो एलिफेंट्स को रखने के लिए इस तरह से जो ये एलिफेंट स्टेबल्स बनाए गए थे ना, इसकी स्टाइल पता है कहां से कॉपी की गई है, इसकी स्टाइल कॉपी की गई है विजयनगर में। ये एलिफेंट स्टेबल एक बड़ी एम्पायर में एलिफेंट स्टेबल जो बनाए जा रहे थे वो छोटी किंगडम से कॉपी किया गया। तो इस तरह से आप क्या देख रहे हैं, रीजन एंड एम्पायर में आप ये देख रहे हैं कि the tradition of one region were adopted by another. तो क्या हो रहा है कि आर्किटेक्चरल स्टाइल्स कॉपी की जाती थी, वही चीज बताइए। और एग्जाम्पल देखना है, चलो एक और एग्जाम्पल दिखाता हूं। तो इन वृंदावन, ठीक है, in Vrindavan near Mathura, temples were constructed in architectural style that were very similar to the Mughal palaces in Fatehpur Sikri. Fatehpur Sikri Agra के पास में, ठीक है। अब फतेहपुर सिकरी में क्या होता है, फतेहपुर सिकरी में जो मुगल स्टाइल में अलग-अलग क्या किया गया, डेवलपमेंट हुआ, मुगल स्टाइल में जो आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट हुआ, जो भी उन्होंने पैलेसेस बनाए, ठीक है, जैसे जोधाबाई का पैलेस बना, आगे और दिखाऊंगा मैं आपको। तो जो भी पैलेसेस बने, ठीक है, तो उन पैलेसेस को क्या किया गया, उन पैलेसेस को कॉपी किया गया, ठीक है, उन पैलेसेस की स्टाइल को कॉपी किया गया। पैलेसेस की स्टाइल को कैसे कॉपी किया जाएगा, मतलब जैसे पैलेसेस बनाए मुगल रूल के अंदर में, उन पैलेसेस की जो कंस्ट्रक्शन की स्टाइल थी, ठीक है, उन कंस्ट्रक्शन स्टाइल्स को क्या किया गया, मथुरा में, वृंदावन में टेंपल कंस्ट्रक्शन में लगाया गया। अब देखो हमारे देश की, अब जैसे हम देखते हैं ना रिलीजियस कंफ्लिक्ट है, हिंदू मुस्लिम लड़ रहे हैं, लेकिन आपको यहां से सीखना चाहिए कि टेम्पल्स में हमने मुगल एम्पायर से, मतलब इस्लामिक Rulers से क्या किया, उनका जो कंस्ट्रक्शन स्टाइल था उसको हमने इंक्लूड किया। हार्मनी बहुत पहले से रही है हमारे देश में, ठीक है। हम जो है तो हम क्या कर देते हैं, इस हार्मनी को डिस्टर्ब कर देते हैं। इस चीज पे सोचना कभी आराम से बैठ के, ठीक है। अभी यहां ध्यान दो, तो ये क्या है, ये एग्जाम्पल है जो बताते हैं कि हाँ रीजन जो है तो अलग अलग रीजनल आर्किटेक्चर स्टाइल जो थी वो दूसरे एम्पायर्स के द्वारा क्या की जाती थी, एक कॉपी की जाती थी, अडॉप्ट की जाती थी, सिंक्रेटिक ट्रेंड देखने को मिलता था। फाइन, और आगे देखो क्या है, तो क्रिएशन ऑफ लार्ज एम्पायर्स, ठीक है, क्रिएशन ऑफ लार्ज एम्पायर्स क्या है, जब ये बहुत बड़े बड़े एम्पायर्स बन गए, ठीक है, जैसे मुगल एम्पायर, विजयनगर एम्पायर, ये बड़े एम्पायर हैं, ठीक है, दिल्ली सल्तनत। तो क्या होता है, cross fertilization of artistic form and architecture styles were taking place. Cross fertilization of artistic forms मतलब क्या है कि बड़े एम्पायर्स छोटी छोटी रीजन से भी क्या कर रहे थे, सीख रहे थे, ठीक है। तो आर्किटेक्चरल स्टाइल्स और आर्किटेक्चर स्टाइल्स के साथ साथ जो आर्टिस्टिक फॉर्म्स थे ना, उसमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन हो रहा है, मतलब कुछ हम आपसे सीखेंगे, कुछ आप हमें सिखाओ, हम आपके सीखे हुए से कंस्ट्रक्शन करेंगे, आप हमारे सीखे हुए से कंस्ट्रक्शन करो, ऐसी चीजें हो रही थी। तो जैसे for example Mughal rulers were particularly skilled in adapting regional architecture style in construction of their own building. मतलब मुगल एम्परर्स जो थे, ठीक है, मुगल आर्किटेक्चरल स्ट्रक्चर्स अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि उन्होंने क्या किया है कि रीजनल आर्ट जो है, रीजनल रीजनल आर्किटेक्चरल स्टाइल जो है उसको कॉपी किया, ठीक है, रीजनल आर्किटेक्चर स्टाइल को कॉपी किया कहां पे, in construction of their own buildings, उन्होंने अपनी बिल्डिंग्स बनाने के लिए इस चीज को कॉपी किया, ठीक। तो अब देखो क्या है, जैसे अब आप देखोगे for example Mughals like the Bangla dome so much that they used it in their architecture. Bangla dome क्या होती है, देखो बांग्ला डोम इस तरह से क्या होता है, डबल, ये आप आगे और पढ़ोगे चैप्टर्स में, ठीक है, चैप्टर नाइन में, चैप्टर नाइन में आपके, आपको इसके बारे में और जानने को मिलेगा, ये इमेजेस हम वहीं से लाए हैं, ठीक है, अब उधार लेके आए हैं तो चैप्टर नाइन जब पढ़ेंगे तब और अच्छे से समझ लेना क्या होता है। तो बांग्ला डोम क्या होता है, बांग्ला डोम जैसे आप देखो कि हट है ये, ठीक है, एक झोपड़ी है, झोपड़ी के ऊपर क्या है, ये घास से इस तरह से एक डोम शेप में क्या बनाया गया है, रूफ बनाई गई है ऊपर, ठीक है, तो डबल रूफ टेस्ड हट। अब वही चीज आप देखोगे तो बांग्ला डोम के शेप में क्या है, टेम्पल की भी डोम, डोम बनाई गई है। और यही आर्किटेक्चरल स्टाइल आपको मुगल, मुगल एम्पायर में कहां देखने को मिलेगा पता है, तो बांग्लादेश में जो आ, मुगल फोर्ट्स बनाए गए, ठीक है, बांग्लादेश में जो मुगल फोर्ट्स बनाए गए तो वहां पे जो मुगल स्टाइल फॉलो किया जाता था डोम वाला, ठीक है, जो आप देखोगे जैसे कहां पे हुमायूं टॉम वगैरह पे जो डोम है, ताजमहल पे जो डोम है, ठीक है, तो उस तरह के डोम ना फॉलो करते हुए इस तरह के बांग्ला डोम से, अ, मुगल एम्पायर में बांग्लादेश में जो उन्होंने फोर्ट्स वगैरह बनाए थे उस पे यूज किया गया था। तो ये आपको समझ में आती कि अच्छा क्या किस तरह से ये जो क्रॉस फर्टिलाइजेशन की हम बात कर रहे हैं वो हुआ, आया ना समझ में। और देखो तो और कहां पे क्या कॉपीकैट हुआ है ये देखो, तो in Akbar's capital at Fatehpur Sikri, ठीक है, फतेहपुर सिकरी में क्या हुआ, अकबर की कैपिटल थी, many of the building show the influence of architectural style of Gujarat and Malwa, ठीक है। अब architectural style of Gujarat and Malwa क्या है, तो देखो गुजरात एंड मालवा में इस तरह का एक आर्किटेक्चरल फॉर्म चलता है, क्या है ये समझाता हूं मैं। तो the, uh, decorated pillars and struts holding the extension of the roof in Jodhabai palace in Fatehpur Sikri, these follow architectural tradition of the Gujarat region. Gujarat region का जो आर्किटेक्चरल स्टाइल उसमें क्या होता है कि ये डेकोरेटेड पिलर है। अब बोलोगे डेकोरेटेड पिलर है तो क्या, लेकिन डेकोरेटेड पिलर के साथ में जो स्ट्रज है, ठीक है, ये आपको क्या देखने को मिल रहा है, ये जो स्ट्रट्स देखने को मिल रहे हैं आपको बाहर की तरफ निकले हुए, पिलर से निकले हुए इस तरह का एक वी, मतलब एक सपोर्ट है, ठीक है। जैसे ये पिलर है मान लो, अब ये क्या छत यहां तक निकली है, अब छत यहां तक निकली तो छत गिर जाएगी, आगे सपोर्ट नहीं है ना, तो ऐसे स्ट्रट्स लगा दिए जाते हैं इस तरह से। ये, ये डिजाइन जो है, तो ये, ये कंसेप्ट जो है, ये आर्किटेक्चर स्टाइल कहां पे फॉलो की जाती पता है, ये आर्किटेक्चर स्टाइल फॉलो की जाती थी गुजरात में। अब ये कॉपी कर ली कहां पे, जोधाबाई पैलेस। जोधाबाई पैलेस कहां है, फतेहपुर सिकरी में। तो उस तरह से आपको क्या समझ में आया कि हाँ भैया यहां पे भी एक तरह से क्या हो रहा है, अ, सिंक्रेटिक ट्रेंड देखने को मिल रहा है। मतलब बड़े-बड़े एम्पायर्स क्या कर रहे हैं, बड़े-बड़े एम्पायर्स छोटे रीजन के जो आर्किटेक्चर स्टाइल है उसे कॉपी करते हैं, इनकॉर्पोरेट करते हैं अपनी बिल्डिंग्स में, जो हमने पीछे पढ़ा। यही चीज मैंने बताई थी ना कि क्या they were adapting regional architectural styles in construction of their own building. तो अपनी खुद की बिल्डिंग बनाने के लिए मुगल एम्पायर में, इतने बड़े एम्पायर में बिल्डिंग्स बनाने के लिए वो रीजनल आर्ट को इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं। वही चीज मैंने आपको बताई है। क्लियर? तो इसी के साथ हमारा अगर हम देखें तो यार टॉपिक जो है, तो टॉपिक जो बताना चाह रहा था रीजन एंड एम्पायर की, किस तरह से रीजनल एम्पायर्स बड़े एम्पायर में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, किस सेंस में, आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट के फॉर्म में। तो हमारा जो rulers and buildings वाला टॉपिक है, इसके सारे मेन टॉपिक्स कंप्लीट हो गए हैं। Next Video में एक और चर्च वाला और जरूर पढ़ेंगे, क्यों, माना वो हमारी कंट्री से जुड़ा हुआ नहीं है, लेकिन वो आपको एक आर्किटेक्चरल स्टाइल की इंसाइट देगा, ठीक है। अब जैसे अगर हम देखें क्या, तो कंटिन्यूशन ऑफ आर्किटेक्चरल स्टाइल, तो दो इट इज देयर कि एटीन सेंचुरी आते आते क्या होता है कि मुगल एम्पायर जो है खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब मुगल एम्पायर जैसे धीरे धीरे डिक्लाइन होने लगेगा, एम्पायर डिक्लाइन हो जाएगा, लेकिन ये जो चीजें हैं बिल्डिंग्स वगैरह, ये जो, ये जो आर्ट है ना, देखो आर्ट नहीं मरता है, राजा मर जाएंगे, राजा के बेटे मर जाएंगे, रानी मर जाएगी, सब मर जाएंगे, लेकिन आर्ट कभी नहीं मरेगा, आज भी वो चीज चलती रहती है। तो आर्ट फॉर्म है ना वो, तो, तो क्या होता है, Mughal architecture style developed under their patronages were constantly used and adapted by other rulers whenever they tried to establish their own kingdoms. Mughals का ही छोड़ो, दूसरे जितने भी, जैसे दिल्ली सल्तनत का भी अगर कुछ अच्छा है या फिर अर्ली, अ, मिडिवल इंडिया का भी कुछ अच्छा अगर आर्किटेक्चर स्टाइल है तो वो कंटिन्यूसली फॉलो होता रहा है, चाहे उनकी किंगडम रही हो या नहीं रही हो। तो ये वही बताया गया है क्या कि जो दूसरे rulers आए तो whenever they try to establish their kingdom, their own kingdoms, they have adopted this style. इसका एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं बहुत अच्छा। जैसे आप क्या है, राष्ट्रपति भवन देखोगे आप, ठीक है, तो ये आपको मुगल रूल और मुगल रूल से पहले का भी सारा सब कुछ कनेक्ट करवा देगा। जैसे राष्ट्रपति भवन देखोगे आप, राष्ट्रपति भवन में जो ऊपर डोम है तो वो डोम किसके, किससे सिमिलर है, किस स्टाइल से मिलता है पता है? तो सांची स्तूप जो बना है सांची में, ठीक है, मध्य प्रदेश में सांची स्तूप, ये सिक्स क्लास में पढ़ के आए हो आप, तो वो सांची स्तूप के डोम के साथ रिलेट होता है। फिर वहीं पे आप देखोगे तो वो क्या है, किसने बनवाया, ब्रिटिश ने, तो उन्होंने अपनी गोथिक स्टाइल यूज करी उसमें कहीं ना कहीं, लेकिन गोथिक स्टाइल हो या फिर कह सकते हैं जो, अ, यूरोपियंस की जो वेस्टर्न, अ, स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है ना, वो उन्होंने क्या किया है, वो उन्होंने फॉलो किया है उसमें। लेकिन उसी के साथ साथ आप देखोगे मुगल स्टाइल का भी, मुगल आर्किटेक्चर स्टाइल का भी उसमें क्या है, ब्लेंड है। कहां है तो आप देखोगे राष्ट्रपति भवन में भी क्या आपको मिलेंगे, चार बाग वाला कंसेप्ट मिलेगा आपको, ठीक है, गार्डन्स बने होंगे चार बाग वाले कंसेप्ट के हिसाब से, जिसमें आर्टिफिशियल चैनल्स वगैरह बनाई गई होगी, डिवाइड कर दिए गए होंगे अलग-अलग पोर्शन। तो क्या है कि एक आपको देख, देखने को मिलेगा धीरे-धीरे जैसे जैसे डेवलपमेंट होते जाएगा ना, तो सिंक्रेटिक ट्रेंड, मतलब आप हमारी स्टाइल से कुछ लो, आपको हमारी, आप आपकी स्टाइल से हमें कुछ दो, ये चीजें आपको देखने को मिल ही जाएगी, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा यह टॉपिक क्या होता है, कंप्लीट होता है। I hope concept समझ में आ गए। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज सिस्टमेटिक वे में इसी तरह के वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है। आपको क्या करना है, आपको घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी Magnet Brains के बारे में बताइए। Next Video लेक्चर में मिलते हैं। अ, एक जो एक्स्ट्रा डिटेल है चर्च वाली वो हम पढ़ेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे churches that touches the sky, last topic आपके चैप्टर का। जी हाँ, class 7 history का chapter, chapter rulers and buildings. तो इस पूरे चैप्टर में हमने मिडिवल पीरियड में इंडिया में किस तरह से आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट हुआ, Buildings कौन-कौन सी बनी, क्या स्टाइल रहती थी, क्या इंजीनियरिंग स्किल्स रहती थी, वो सारी चीजें डिस्कस करिए। तो हमारा चैप्टर जो है थ्योरी पार्ट पे कंप्लीट हो गया है, सारे टॉपिक्स हम पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं बहुत ही बेहतर तरीके से। अभी क्या है, अभी जो लास्ट टॉपिक है आपका, ये जो बॉक्स में कंटेंट दिया है, ठीक है, आपकी बुक में जैसे आप देखोगे चैप्टर खत्म हो रहा है, नीचे बॉक्स में कंटेंट दिया है। यूजुअली हम ये एल्सवेयर वाला जो टॉपिक होता है इसे नहीं पढ़ते हैं, लेकिन अब आप बोलोगे why this topic, इस चैप्टर में क्यों पढ़ रहे हैं हम, क्योंकि इसकी सिग्निफिकेंस समझो। देखो बच्चों, आप तो class 7th में है, ठीक है, आप जानोगे भी ज्यादा चीजें तो आपको आगे फायदा मिलेगा, लेकिन जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज्यादा जरूरी टॉपिक हो जाता है। क्या तो ये हमने आर्किटेक्चरल स्टाइल्स देखे हैं अभी अलग अलग, ठीक है। तो आर्किटेक्चरल स्टाइल्स में हमने क्या देखा, मुगल्स के टाइम पीरियड में एक उनका अलग आर्किटेक्चरल स्टाइल डेवलप हुआ, जिसमें वो क्या करते थे, गार्डन्स वगैरह डेवलप करते थे, ये सारी चीजें। उससे पहले जैसे आप देखोगे तो, अ, टेम्पल कंस्ट्रक्शन में जो अर्ली मिडिवल rulers थे, जो रा-, अ, कह सकते हैं क्या कि 750 के बाद से अगर आप देखो 1200 तक, तो जो इंडिया के इंडिजीनियस rulers थे उन लोगों का एक अलग स्टाइल था। दिल्ली सल्तनत के टाइम कुछ चीजें और अलग इवॉल्व हुई है, ठीक है। तो अलग अलग आर्किटेक्चरल स्टाइल है। अब क्या होता है, मिडिवल इंडिया में अगर आप बात करोगे तो इंडिया में तो जो आर्किटेक्चरल स्टाइल डेवलप हुआ वो ठीक है, लेकिन वर्ल्ड वाइड और कहां क्या चल रहा था, तो आप अगर यूरोप की बात करते हो तो वहां पे गोथिक स्टाइल डेवलप हुआ। ये गोथिक स्टाइल पढ़ना क्यों जरूरी बताऊं, क्योंकि आप अगर देखोगे तो हमारे यहां जब मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं हम, और ब्रिटिश ने जो डेवलपमेंट किया, तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश ने जो डेवलपमेंट किया तो वो डेवलपमेंट, उनके डेवलपमेंट में गोथिक स्टाइल का हमें एक टच देखने को मिलेगा, ठीक है। वो बात अलग है, एक सिंथेसिस देखने को मिलेगा जहां पे आपको, अ, मुगल गार्डन्स भी देखने को मिल जाएंगे, साथ ही साथ में आपको एंशिएंट इंडिया का आर्किटेक्चर स्टाइल भी देखने को मिल जाएगा, गोथिक स्टाइल भी, सारी चीजें ब्रिटिश टाइम पीरियड में जो डेवलपमेंट होगा उसमें सब कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो गोथिक स्टाइल जो है वो गोथिक स्टाइल क्यों पढ़ना जरूरी है, क्योंकि ये अभी मिडिवल टाइम पीरियड में यूरोप में डेवलप हो रहा है, बाद में मॉडर्न टाइम पीरियड में इंडिया में भी आएगा, ठीक है। मतलब इस स्टाइल से डेवलपमेंट इंडिया में भी होगा, कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स जो होगी वो इस स्टाइल से बनेगी इंडिया में भी, ठीक है। चलो तो देखो क्या है, uh, from the twelfth century, uh, onwards attempts began in France to build churches, ठीक है। ट्वेल्थ सेंचुरी से एक चीज बताता हूं इंटरेस्टिंग, ये ट्वेल्थ जब हम लिखते हैं तो उसमें एफ आता है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कूद जाते हैं, मैं भी कूद जाया करता था पहले, तो इस चीज को ध्यान रखना आप, ट्वेल्थ की स्पेलिंग में एफ भी आता है, क्लियर। तो from the twelfth century onwards attempts began in France to build churches, ठीक है। अब चर्च बनने लगे, आप बोलोगे चर्च तो पहले भी बन रहे थे, ट्वेल्थ सेंचुरी से पहले बन रहे थे, ठीक है, चर्च पहले भी बन रहे थे, लेकिन what was new in these churches, ठीक है, जो बाद में ट्वेल्थ सेंचुरी से बनना चालू होता है, तो उन चर्चेस में कुछ नई बातें थी। क्या नई बातें थी? तो these buildings were taller and lighter than earlier buildings. Earlier buildings, पहले जो बिल्डिंग्स बनाई जाती थी बहुत भारी भरकम बिल्डिंग्स बनाई जाती थी, कंस्ट्रक्शन बहुत हैवी होता था, ठीक है। लेकिन अब जो बिल्डिंग बन रही थी, मतलब ट्वेल्थ सेंचुरी में जो बिल्डिंग्स बन रही थी वो क्या थी, टॉलर, ऊंची थी वो बिल्डिंग्स और हल्की थी, मतलब उतना ज्यादा क्या कह सकते हैं रोबस्ट स्ट्रक्चर नहीं बनता था, बहुत भारी भरकम स्ट्रक्चर नहीं बनता था, ठीक है। अब क्या होता है, तो ये जो आर्किटेक्चरल स्टाइल डेवलप हो रही थी ट्वेल्थ सेंचुरी में यूरोप में, ठीक है, टू बी मोर स्पेसिफिक जैसे हम क्या देख रहे हैं फ्रांस में, तो फ्रांस और इंग्लैंड में जो आर्किटेक्चर स्टाइल डेवलप हो रहा था उसे गोथिक स्टाइल कहा गया है। ये गोथिक स्टाइल आप बाद में देखोगे तो जैसे क्या होता है गोवा में, गोवा के अलावा फिर आप कहां चले जाओ बंगाल वगैरह में, कोलकाता में, तो जब चर्चेस यहां पे बने इंडिया में तो इसी स्टाइल के थ्रू चर्चेस बनाए गए, और इसीलिए मैं पढ़ा भी रहा हूं आपको, ठीक है। तो जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं इस चीज को ध्यान रखना, आप अलग अलग इन स्टाइल्स को पढ़ के रखना भैया, विनम्र निवेदन है, आर्ट एंड कल्चर में क्वेश्चन यहीं से आते हैं इसी तरह से, ठीक। तो अब देखो क्या है, आपको एक फाउंडेशन बन जाएगी ना, उसके बाद में फिर अपने हिसाब से पढ़ने में मजा आएगा आपको, ठीक है। तो अब गोथिक स्टाइल क्या है, गोथिक स्टाइल देखो तो distinguished by high pointed arches, the use of stained glass, ठीक है। यहां पे क्या होता था गोथिक स्टाइल में, जब आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हो तो यूजुअली पहले कंस्ट्रक्शन जैसे टेम्पल्स वगैरह बनते थे, तो वैसे ही क्या होगा क्रिश्चियनिटी में आप देखोगे चर्चेस बनेंगे, वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप क्या होगी, हर रिलीजन के अलग अलग हो सकती है। इस्लाम में हमने देखा मॉस्क बनाए थे, तो वैसे ही क्रिश्चियंस क्या बनाएंगे, चर्च बनाएंगे। तो चर्च बनाते समय क्या करते थे, they use to make pointed arches. Pointed arches क्या होता है, ये देखो यहां पे पॉइंटेड आर्चेस, ये चीज आपको समझ में आएगी, ठीक है। तो पॉइंटेड आर्चेस में आप क्या देखेंगे, पॉइंटेड आर्चेस में इस तरह से ये पॉइंटेड आर्च, आर्च जो हमने देखा था तो हमने कॉर्बेल्ड और उसके बाद में आर्क्वेट टेक्निक्स ये सब देखी थी, तो उसमें क्या है कंप्लीट ट्रू आर्च बनाने की कोशिश की जाती थी ऐसा। लेकिन गोथिक स्टाइल में आर्च जो बनेंगे तो ऐसे पॉइंटेड आर्च रहेंगे, ये देखो पॉइंटेड है तो ऐसे पॉइंटेड आर्चेस बनाए जाते थे। कहां पे पॉइंटेड आर्चेस बनाए जाते थे, गोथिक स्टाइल में। ऐसे रिलेट करो, कंपैरिजन करते आना चाहिए आपको, सिर्फ पढ़ लेने से कुछ नहीं होगा। जो आप पढ़ रहे हो उसको इधर उधर क्रॉस आपको क्या करना है, जैसे हमने पढ़ा था ना कि सिंक्रेटिक ट्रेंड देखना होगा, क्या लिया क्या दिया, कैसे आप कंपेयर करोगे, वो सीखना जरूरी है। तो distinguished by high pointed arches and the use of stained glass. Stained glass क्या होता है, कलरफुल ग्लास होते हैं। कलरफुल ग्लास, वो वो मूवी देखी आपने, कौन सी वाली, मिस्टर इंडिया वाली, उसमें वो जैसे रेड ग्लास होता है तो दिख जाता है, ठीक है, वो रेड ग्लास लगा के देखते हैं ना, तो वो स्टेन ग्लास मतलब ऐसे कुछ भी लाल पीला हरा नीला कोई से भी कलर का कलरफुल ग्लास जो होते हैं। बीच बीच में एक ट्रेंड चला था, लोग अपने घरों को सजाने के लिए उन्हें लगाया करते थे, अभी भी लगाते हैं। तो वो स्टेन ग्लास मतलब ऐसे कलरफुल ग्लास। तो चर्चेस में क्या किया जाता था, तो चर्चेस में इस तरह से स्टेन ग्लासेस को यूज किया जाता था। आप देखो यहाँ पे विजिबल नहीं होता, तो यहाँ पे स्काई ब्लू और थोड़ा सा डार्क ब्लू कलर के ग्लासेस लगाए जाते थे चर्चेस में, ठीक है। तो इस तरह से चर्चेस में ये यूज किया जाने लगा। फिर क्या है, often painted with scenes drawn from Bible. तो अब क्या है, अब देखो क्रिश्चियनिटी से जुड़ा हुआ कंस्ट्रक्शन हो रहा है, तो बाइबल के जो सीन है, बाइबल के सीन्स जो रहते हैं, तो उन्हें क्या किया जाता है, चर्च में पेंट किया जाता था। गोथिक स्टाइल में एक चीज ये आ गई अब, तो पॉइंटेड आर्च रहने वाले हैं, स्टेन ग्लासेस रहेंगे, उन ग्लासेस के ऊपर इस तरह की पेंटिंग बनाई जाती थी, वॉल्स के अंदर पेंटिंग बना दी जाती थी। अब पेंटिंग में कुछ भी नहीं बना रहे, फूल गुल मतलब फूल गुलदस्ता ये सब कुछ नहीं बनाएंगे, क्या बनाएंगे पेंटिंग में, तो बाइबल से जो सीन्स हैं उन्हें प्रिंट किया जाएगा, ठीक है, उन्हें पेंट किया जाएगा। फिर क्या है, drawn from the Bible and flying buttresses. Flying buttresses क्या होता है ये भी समझ लो, ये चीज मैं आपको समझा देता हूं। तो गोथिक स्टाइल में फ्लाइंग बटरेसेस वाला कंसेप्ट होता था। ये आप देख रहे हैं तो ये बटरेस है, ठीक है। बटरेस का एक तरह का बिम समझ लो, एक तरह का कॉलम समझ लो। अब ये कॉलम में क्या होता है, फ्लाइंग बटरेस जब बोल रहे हैं तो आप देखो एक दीवार ये है चर्च की, दूसरी दीवार जो ये है, तो इन दोनों को जोड़ने के लिए, इन दोनों को जोड़ने के लिए ऐसे बीच में से क्या किया जाता है, बीच में से बिम टाइप से कंस्ट्रक्शन किया जाता था, फ्लाइंग बटरेसेस। इसका काम क्या होता है, तो वो दोनों दीवालों को सपोर्ट दे रही है। मान लो एक दीवार ये खड़ी, एक दीवार ये खड़ी, अब डर लग रहा है कि ये दीवार ना गिर जाए, ये दीवार ना गिर जाए, तो आप क्या करते हो, इन दोनों के बीच में एक तरह से ऐसे फ्लाइंग बटरेस बना देते हो, ठीक है। तो ये ये कंसेप्ट जो है ये गोथिक स्टाइल में फॉलो किया जाता था कि दो वॉल्स के बीच में इस तरह के फ्लाइंग बटरेस बना दिए जाते थे।
पूरा मिस्त्री बना दूंगा मैं तुम्हें, ठीक है, कंस्ट्रक्शन का। चलो आगे क्या है और, तो अब देखो टॉल स्पाइंस, ठीक है, tall spires and bell towers which were visible from a distance, distance view added to the church. अब क्या होता है कि यहाँ पे इस तरह से आप जैसे देखोगे तो बेल टावर्स बनाए जाते थे। बेल टावर्स आपने देखा होगा बहुत सारे चर्च में क्या होती है, घंटी की आवाज आती है ना, टन संडे संडे मॉर्निंग के दिन जो आवाज आने लगती है, तो उस तरह से बेल टावर्स बनाए जाते थे। बेल टावर, बेल टावर्स का देखो दो ऑब्जेक्टिव, एक तो आवाज और दूसरा क्या दूर से विजिबल हो जाए। तो इसके, इसके चलते क्या टॉल स्पायर्स बहुत ऊंचे ऊंचे इस तरह के, और उसमें बेल लगा दी जाती थी, तो बेल टावर्स बनाए जाते थे ताकि चर्च को दूर से ही विजिबल कर सके, इंसान आ सके। जैसे क्या है, अब देखो रिलीजन है ना, हम इंसानों ने क्या करा है, रिलीजन को अलग-अलग रास्तों पे पहुंचा दिया, लेकिन कंसेप्ट वही रहता था। यहां पे भी क्या है, वही कंसेप्ट फॉलो किया जा रहा है कि दूर से कोई राहगीर देख ले कि हाँ ये क्या है, एक धर्म की जगह है, तो वो आके यहां पे आश्रय ले सकता है, रुक सकता है। वही चीज आप देखते हो हिंदू माइथोलॉजी में भी क्या होता है, ऊंचे ऊंचे बहुत ऊंचे ऊंचे पताके लगाए जाते हैं। पताके समझते हो, पटाखे नहीं बोल रहा हूं, पताके मतलब झंडे बहुत ऊंचे लगाए जाते हैं। आप देखोगे मंदिर है, मंदिर के गुंबज के ऊपर या फिर मंदिर का जो भी शिखरा है, ठीक है, तो उस शिखरा के ऊपर क्या है, बहुत ऊपर जाने पे आप देखोगे तो, अ, शिखरा इतना, मतलब मान लो जैसे एक मंदिर है ये, ठीक है, ये एक मंदिर है। अब मंदिर के शिखरा के ऊपर आप देखो एक बड़ा झंडा लगा दिया, पताका लगा दी, ताकि क्या हो कि दूर से विजिबल हो। तो ये सारी चीजें रहती है, हर धर्म में आपको देखने को मिलेगी। वही कंसेप्ट यहाँ पे भी कि दूर से एक राहगीर कोई भी, ठीक है, कोई भी मुसाफिर देख सके उस चीज को। Fine, so this was all about. I hope you got the concept churches that touches the sky. क्यों? क्योंकि वो ऊंचे ज्यादा होते थे। तो वो सारी चीजें हमने यहां पे देखी, समझी। इसी के साथ में हमारा चैप्टर जो है ये पूरी तरह से कंप्लीट होता है अब, ठीक है। तो पूरी तरह से मतलब सारे थ्योरी पार्ट पे हमने सारे टॉपिक्स पढ़ लिए, कुछ भी नहीं छोड़ा है। तो हमारे सारे टॉपिक्स पढ़ लिए हैं। आ, आशा करता हूं कि आपको सारे टॉपिक्स समझ भी आए हैं, जैसे मैंने समझाने की कोशिश करी है। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. अभी भी आप क्या कर सकते हैं, अपने डाउट्स कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, किसी प्रकार का कंफ्यूजन हो। देखो पॉसिबल हो सकता है कि हर क्वेश्चन का आंसर देना मेरे लिए, आ, मतलब मैं नहीं दे सकता हूं, प्रैक्टिकली वो पॉसिबल नहीं है। लेकिन क्या है कि आप आपके क्वेश्चंस डाल दोगे ना, तो आप ही की तरह दूसरे स्टूडेंट्स भी देख रहे हैं वीडियो, तो उन्हें अगर आंसर आता होगा तो बड़े दयालु होते हैं सब, तो वो आंसर दे देंगे। तो इस तरह से कम्युनिटी बिल्डअप तो कर ही सकते हैं हम कम से कम, ठीक है। तो अपने क्वेश्चंस, अपने आंसर, सारी चीजें चलती रहेगी। Fine, I hope you enjoyed the chapter. Chapter समझ में आया। इससे, इस चैप्टर से जुड़े हुए जितने दूसरे, uh, जो भी इश्यूज हैं, जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं खास करके, मतलब जो देखो ncert में लिमिटेड होता है, हम कोशिश करते हैं कि उसे कॉम्प्रिहेंसिव कवर करें, ठीक, लेकिन आपको और भी पढ़ना रहता है, तो और जो स्टैंडर्ड बुक्स वगैरह है उनसे पढ़ो और इस पार्ट को अच्छे से कवर करना, ठीक है। बिल्डिंग आर्किटेक्चर वाला ऐसा इशू है, मतलब ऐसा टॉपिक है जिसमें से क्वेश्चन आना तय रहते हैं। फाइन, तो इसी के साथ हमारा चैप्टर होता है पूरी तरह से कंप्लीट। अब 7th क्लास के बच्चों के लिए एक और चीज क्या है कि Next Video लेक्चर में हम क्या करेंगे, इसके क्वेश्चन आंसर भी डिस्कस कर लेंगे। तो वो जो थ्योरी पार्ट के साथ साथ में थ्योरी प्लस क्वेश्चन आंसर वाली बात होती है तो वो भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। फाइन, मिलते हैं Next Video लेक्चर में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम NCERT सोल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं। किस चैप्टर के? तो जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं, class 7th history का चैप्टर, चैप्टर है rulers and buildings. तो इस चैप्टर को हमने थ्योरी पार्ट पे जितने भी टॉपिक्स थे, ठीक है, सारे पार्ट्स को, सारे टॉपिक्स को कॉम्प्रिहेंसिवली डील कर चुके हैं, सारी चीजें मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं। I hope आपने वाले पार्ट देख चुके हैं। अब क्या है अगली चीज, अगली चीज इंपॉर्टेंट ये है कि क्वेश्चन आपके पास भी है, क्वेश्चन मेरे पास भी है, लेकिन उन क्वेश्चंस का आंसर सिर्फ मेरे पास है, ठीक है। तो वो सारे आंसर मैं आपको बताऊंगा, चिंता ना करो, ठीक है। तो अब देखो क्या है NCERT सोल्यूशन में पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास। पहला क्वेश्चन जो है वो ये है कि how is the trabeate principle of architecture different from the arcuate. Arcuate और ट्रेबिएट दो फॉर्म ऑफ आर्किटेक्चर आपने देखे थे, दो आर्किटेक्ट, मतलब आर्किटेक्चरल स्किल्स की जब बात करते हैं तो दो तरह के आर्किटेक्चरल स्किल्स देखी थी आपने, ठीक है। अब आपको ये बताना है ट्रेबिएट और आर्क्यूएट दोनों जो है वो एक दूसरे से अलग कैसे हैं। आंसर लिखना है, सिंपल सी चीज है। तो trabeate, the trabeate principle of architecture is different from arcuate. बोलोगे सर यही तो पता है हमें, क्यों है ये बताओ। चलो, तो because क्या है, because in the trabeate principle of architecture, ठीक है, in the trabeate principle of architecture roof, doors and windows were made, made by, uh, placing a horizontal beam across two vertical columns. दो वर्टिकल, uh, दो वर्टिकल कॉलम्स होंगे, ठीक है, ये वर्टिकल कॉलम्स हैं दो, इन दो वर्टिकल कॉलम्स के ऊपर क्या करेंगे आप, हॉरिजॉन्टल बीम्स रखेंगे, इस तरह से हॉरिजॉन्टल बीम्स रखेंगे और फिर आप क्या करते हो, फिर आप कंस्ट्रक्ट करते हो, अ, जो स्ट्रक्चर, तो वो ट्रेबिएट बनता है, ठीक है, वो ट्रेबिएट हो गया। आर्क्वेट में क्या है, आर्क्वेट में, आर्क्वेट में but in the arcuate principle of architecture the weight of the super structure above the door and window was carried by arches, ठीक है, फुल स्टॉप लगाओ यहां। क्या है कि यहां पे अगर आप बात करते हैं किस चीज की, अगर आप बात करते हैं आर्क्वेट की, तो आर्क्वेट में क्या बताया था हमने आपको कि आर्क्वेट में इस तरह से देखो भैया ड्राइंग में है ना बहुत हाथ टाइट है थोड़ा सा, तो समझ जाना। इस तरह से आप देखते हैं आर्च जो बनती है, तो आर्च के ऊपर क्या है, ऊपर का जो सुपर स्ट्रक्चर बनने वाला है पूरा, उसका वजन किसके ऊपर आ जाता है, आर्च के ऊपर। और यहां पे element of keystone is present. एक पॉइंट ऐड करना चाहो तो ऐड कर लो, the element of keystone is present in arcuate principle of architecture, arcuate style of construction, ठीक है। तो ये आर्क्वेट और ट्रेबिएट मैंने आपको दोनों बता दिए। ट्रेबिएट को क्या भी कहा जाता है, कॉर्बेल्ड, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन क्या है, what is a shikhara, ठीक है, शिखरा क्या होता है बताओ। तो a shikhara is the top most pointed portion of Hindu temple. The, the Raja Rajeshwar temple at Thanjavur had the tallest shikhara among temples of its time, ठीक है। तो शिखरा क्या होता है, टॉप मोस्ट पॉइंट जो होता है, टॉप मोस्ट, टॉप मोस्ट पॉइंट जो होता है किसका, हिंदू टेम्पल का, उसे शिखरा कहा जाता है। तो ये शिखरा होता है। शिखरा को साउथ इंडिया में जो द्रविडियन स्टाइल है, तो शिखरा को एक और शब्द से जाना जाता है। मैंने आपको थ्योरी पार्ट पे बताया था, जब ये टॉपिक समझा रहा था तो मैंने बताया था कि शिखरा को ये भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है आप जरा मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में, चलो बताइएगा। तो अब क्या है देखो, तो ये हो गया शिखरा वाली कहानी। अब आगे क्या है, constructing it was not easy because There were no cranes in those days and the 90 ton stone for the top of the shikhara was too heavy to lift manually. ठीक है, और ये जो शिखरा बनाए जाते थे, जो टॉप मोस्ट पीक जो होती थी, तो their construction was not easy at that time. Why? Because at that time we were not having cranes and such technologies. ठीक है, तो आप एक 90 टन का पत्थर, कोई बाहुबली नहीं है ना वहां पे कि उठा के ले जाओगे पूरा का पूरा, तो वो कैसे ले जाओगे? तो उस समय पे क्या है, बहुत डिफिकल्ट होता था कंस्ट्रक्शन करना। फाइन, आगे देखो क्या है, अगली चीज है व्हाट इज पेट्रा ड्यूरा। ये क्वेश्चन आ गया। पेट्रा ड्यूरा जब मैं आपको समझा रहा था तो उस समय पे भी डाउट था, अभी इसको क्लियर कर देते हैं। पेट्रा ड्यूरा क्या है, देखो नाम ऐसा है ना कि जो सुना नहीं है कभी तो इस कारण से कंफ्यूजन होता है, इस कारण से डर लगता है, लेकिन समझ लो तो कंसेप्ट इजी है। मतलब जैसे क्या होता है कि नाम डिफिकल्ट सा है क्योंकि हमने कभी नहीं सुना है, ठीक है, पता नहीं कौन सा पिटारा खुलने वाला है यहाँ पे, लेकिन कंसेप्ट तो इजी है ना, कंसेप्ट समझो क्या। Petra dura is coloured hard stones placed in depression, या फिर कह सकते हो Petra dura is a style of construction, Petra dura is a art form, एक आर्ट फॉर्म है, ठीक है, जिसमें क्या हो रहा है आप कि कलर्ड हार्ड स्टोन्स जो रहते हैं, कलरफुल हार्ड स्टोन, जैसे अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये रेड कलर का स्टोन लगा है, यहाँ पे ब्लू कलर का स्टोन लगा है, यहाँ पे ऑरेंज कलर का स्टोन लगा है। तो एक कलर्ड हार्ड स्टोन को क्या किया जाता था, placed in the depression. Depression मतलब क्या है कि जैसे एक सरफेस है, ये सरफेस है मान लो पूरा बोर्ड सरफेस है, अब बोर्ड को ऐसे मैं खोद देता हूं यहाँ पे, ठीक है, खोदूंगा नहीं, नहीं तो टीम वाले पता नहीं क्या करेंगे। अब क्या है, तो बोर्ड को अगर ऐसे खोद देते हैं हम और एक गड्ढा बना देते हैं तो गड्ढा क्या बनेगा, तो वो डिप्रेशन बन गया। तो जब ये कलर्ड हार्ड स्टोन को उस डिप्रेशन में लगाओगे आप, तो when the coloured hard stone are placed in depressions, ठीक है, कार्व्ड इनटू द मार्बल और सैंडस्टोन। तो जैसे यहाँ पे हम बोर्ड में गड्ढा कर रहे थे, बोर्ड में नहीं करते हैं, ये देखो ये एक मार्बल एक सैंडस्टोन है, तो इसमें क्या किया गया, पहले ऐसे गड्ढा किया गया होगा और फिर ये जो कलरफुल आपको डिजाइन दिख रही है तो ये कलर से नहीं बनाई है, ये क्या है, इसके अंदर स्टोन्स लगाए गए हैं, कलरफुल स्टोन्स, ये होता है पेट्रा ड्यूरा, ठीक है। तो sandstone creating beautiful ornate pattern, तो ये सुंदर सा ऑर्नेट पैटर्न बन गया, इससे क्या कहते हैं, पेट्रा ड्यूरा कहते हैं। फाइन, ये पेट्रा ड्यूरा कहां पे मिला पेट्रा ड्यूरा देखना को, तो आप देखेंगे कि मुगल आर्किटेक्चर जो था वो जो पूरा डेवलप हुआ तो उसमें पेट्रा ड्यूरा बहुत ज्यादा डेवलप होता है, ठीक है। तो behind the emperor Shahjahan throne was a series of petra dura inlays that depicted the legendary Greek god Orpheus playing the lute. तो शाहजहां के थ्रोन के पीछे कहां पे, दिल्ली में, ठीक है, पेट्रा ड्यूरा का इस्तेमाल किया गया, ताजमहल में पेट्रा ड्यूरा का इस्तेमाल किया गया, तो जगह जगह पेट्रा ड्यूरा की जो स्टाइल है उसे लगाया गया है। क्लियर? चलो आगे अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, तो what are the elements of a Mughal Charbagh garden. Mughal Charbagh garden की जब आप बात करते हो तो मुगल चारबाग गार्डन के क्या एलिमेंट्स हैं, क्या क्या देखने को मिलता है मुगल चारबाग में। देखिए तो, तो Charbagh gardens were garden placed within rectangular walled rectangular walled enclosures and divided into four quarters by artificial channels.
आर्टिफिशियल चैनल्स के द्वारा डिवाइड किया जाता था। एक रेक्टेंगुलर वॉल के अंदर क्या किया जाता था जब आप गार्डन बनाते हो, ठीक है, रेक्टेंगुलर एनक्लोजर, ये रेक्टेंगुलर एनक्लोजर है, उसके अंदर आपने क्या कर दिया है, चार अलग अलग गार्डन बना दिए और यहाँ पे आर्टिफिशियल चैनल्स चला दी पानी की। तो ये हो गया चार बाग कंस्ट्रक्शन का कंसेप्ट। कंसेप्ट आया समझ में, ठीक है। तो देखो समझा तो पहले दिया, यहाँ तो मैं आंसर बता रहा हूं, एक बार तो फिर से हम डिस्कस करते चले, चले जा रहे हैं चीजों को, तो एक रिविजन हो जा रहा है आपका। क्या है, Charbagh gardens were garden placed within rectangular walled enclosures and divided into four quarters by artificial channels. Okay, what's next? तो these gardens were called Charbagh. In gardens को चार बाग कहा जाता था। गिनती में भी देख लो क्या है, चार है ना, क्योंकि ये गिनती में कितने, एक दो तीन चार, तो गिनती में चार है इसीलिए चार बाग कहा जाता है। क्लियर। आगे क्या है, these gardens were called Charbagh. Example given four gardens because of their symmetrical division into quarters. तो आप डिवाइड करोगे तो चार बन जाएंगे, इसके लिए चार बाग। तो वो स्पेलिंग में सी एच चार बाग जैसा लग रहा है, लेकिन वो है चार बाग, ठीक। The Charbagh garden also had a variation that historians describe as the river front garden. अब चार बाग गार्डन में भी एक रिवर फ्रंट गार्डन वाला वेरिएशन है जो हम कहां देखने को मिलता है, ताजमहल में, कि स्ट्रक्चर जो है, जैसे अब ये पूरा गार्डन है मान लो, यार मेरे से ड्राइंग सीधी बनती नहीं है, चलो ये क्या है, ये जैसे पूरा पूरा क्या है आपके पास में गार्डन है, तो इस गार्डन में आप क्या देखते हो कि जो गार्डन वाला पार्ट है, चैनल्स वाला पार्ट है, वो इधर हो जाता है और स्ट्रक्चर जो बिल्डिंग रहती है तो बिल्डिंग यहां पे बन जाती है। और क्यों? क्योंकि इधर से रिवर जा रही है, तो जैसे ताजमहल का ही हो गया, तो रिवर फ्रंट वेरिएशन भी होता है, हिस्टोरियंस ने उसे डिस्क्राइब किया है, ठीक है। आगे देखो क्या है, अब ये क्वेश्चन नंबर 5 है हमारे पास में। क्वेश्चन नंबर 5 क्या बोलता है, how did a temple communicate the importance of a king. Temple जो होता है ना, टेंपल मंदिर जो होता है, तो मंदिर किसी भी राजा की इंपॉर्टेंस को कैसे कम्युनिकेट करता था, बताओ। मतलब टेंपल बना देने से राजा अपने आप को महान कैसे बता देता था, ऐसा क्वेश्चन आ गया अगर, क्या लिखेंगे, ये है हमारे पास आंसर। तो temples were constructed as places of worship and meant to demonstrate and meant to demonstrate power, wealth and devotion of the patron. जो बनवा रहा है उसकी पावर, उसकी वेल्थ को दर्शाते थे क्या, टेंपल। ये भी दर्शाते थे कि वो इंसान उस भगवान से क्या करता है, लगाव रखता है, ठीक, ये हो गया। फिर क्या है, the temples were miniature models of the world ruled by king and his allies. सारी चीजें मैंने एक्सप्लेन करी है, तो वो उसी तरह से मेन भगवान किसके रहेंगे, किंग के रहेंगे, बाकी दूसरे भगवान उसके अलाइज के रहेंगे। फिर क्या है, फॉर एग्जाम्पल जैसे देखें हम तो दी राजा राजेश्वर टेम्पल, राजा राजेश्वर टेम्पल किसने बनाया था, ठीक है, राजा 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 देव ने। तो अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो Raja Rajeshwar temple was built by king Raja Raja Deva, ठीक है, for the worship of his god Raja Rajeshwaram, भगवान शिव जो है, तो उनके लिए क्या किया गया था, ये टेम्पल बनवाया राजा राजा ने, राजा राजा देव ने क्या किया, राजा राजेश्वरम टेम्पल बनवाया, ठीक। Generally the name of the ruler and the god, name game मैंने समझाया था, वर सिमिलर। क्यों होते थे, दोनों के नाम, राजा के नाम और मंदिर के नाम, भगवान के नाम सेम कर दिए जाते थे।
वो intentionally the king took the god's name because it was auspicious, पवित्र होता था बहुत ज्यादा कि भगवान, जैसे हम रहते हैं ना, हमारे घरों में भी क्या किया जाता है, बच्चे होते हैं बड़े लाड़ के रहते हैं बच्चे, तो हम क्या करते हैं, बच्चे का नाम क्या रख देते हैं, मेरा कृष्ण कन्हैया, ठीक है। कितने लोगों का कृष्ण नाम है घर पे, कान्हा नाम है, इस तरह से कुछ नाम है, कान्हा है, कानू है, ठीक है, तो बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। तो क्या होता है, generally the names of the ruler and the gods were similar होते थे, तो इस कारण से क्या होता था, king took God's name because it was auspicious and he wanted to appear like a god, ठीक है, वो भगवान की तरफ दिखना भी चाहता था। And, and through the rituals of worships in the temple, uh, one god Raja, Raja Rajadev, ठीक है, ऑनर्ड अनदर। और ऐसा बताया जाता था कि पूजा पाठ रिचुअल्स के थ्रू एक भगवान जो है, जो राजा हो गया, राजा राजा देव जो है, तो वो क्या कर रहा है, दूसरे भगवान को, अनदर मतलब राजा राजेश्वरम जो सच में भगवान है, ये नकली भगवान है, तो वो क्या कर रहा है, वो कोश-, ये ऐसा दिखाना चाह रहा है लोगों को कि हम दोनों ही भगवान हैं, ठीक है। अब मूर्ति के सामने करने की कोशिश कर रहा है, मूर्ति बोलेगी नहीं कुछ, तो वो चीजें चल रही है। अब देखो क्या है, क्वेश्चन नंबर 5 हो गया, मतलब ये उनका तरीका होता था, समझाया था मैंने आपको थ्योरी पार्ट पे। आगे क्या है क्वेश्चन नंबर 6, तो an inscription in Shahjahan Diwan Khas in Delhi stated, ठीक है, if there is a paradise on earth it is here, it is here, it is here. एको नहीं किया है, 3 बार लिखा है, ठीक है, इसीलिए it is here, it is here, it is here हुआ है। अब देखो क्या है, तो एक इंस्क्रिप्शन मिलता है, एक पत्थर मिलता है, उस पर क्या लिखा है, दीवाने खास, जो मतलब कह सकते हैं कि, अ, अपनी प्राइवेट ऑडियंस के लिए उसने जो हॉल बनवाया था शाहजहां ने, तो वहां पे एक इंस्क्रिप्शन पे क्या लिखा है कि if there is paradise on earth, अगर जमीन पे, धरती पे अगर कहीं पे जन्नत है तो वो कहां है, वो यहां है, वो यहां है, वो यहां है, यहां है मतलब उसके फोर्ट में है शाहजहां के। ऐसा क्यों लिखा है, ठीक है। तो how was this image created, ये किस तरह से, मतलब ये क्या इमेज कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश की जा रही है। इमेज मतलब ऐसे ड्राइंग वाली नहीं, इमेज मतलब क्या शाहजहां क्या बताना चाह रहा है, किस तरह की छवि बनाना चाह रहा है वो, ठीक है। देखो तो during Shahjahan reign the different element of Mughal architecture were fused, were fused together in a grand harmonious synthesis. Shahjahan के टाइम पे बहुत ज्यादा क्या हुआ, अलग-अलग आर्किटेक्चर स्टाइल को फ्यूज किया गया ताकि कुछ बहुत बेहतर बनाया जा सके, ठीक है। देखो क्या है, his reign witnessed a huge amount of construction activity specially in Agra and Delhi, खूब कंस्ट्रक्शन हुआ था। तो the ceremonial hall of public and private audience जो था, दीवाने खास एंड दीवाने आम जो थे, दे वर केयरफुली प्लान्ड, बहुत केयरफुली प्लान किया जाता था, ठीक है। These courts were placed with large courtyards, बड़े-बड़े कोर्टयार्ड होते थे, एंड वर डिस्क्राइब्ड एज, uh, चेहल सुतन। चेहल सुतन मतलब क्या है कि 40 पिलर्ड हॉल, तो बड़ा सा हॉल बनाया जाता था जिसमें सभी लोग आ सके। अब ये बड़ा सा कोर्टयार्ड इतना ग्रैंड कह सकते हैं कि कंस्ट्रक्शन करने की जरूरत क्यों थी, ताकि वो ये जो स्टेटमेंट लिखा ना, if there is any paradise, ठीक है, if there is paradise on earth, paradise है कहीं पे तो वो यहीं पे है, तो वो स्वर्ग जैसे बनाने की कोशिश कर रहा है, जन्नत बनाने की कोशिश कर रहा है शाहजहां, ठीक है। The audience hall were specially constructed to resemble a mosque. अब ये भी मैंने बताया था कि ऑडियंस हॉल को क्या किया जाता था, मॉस्क की तरह बनाया जाता था, उसमें एक डायरेक्शन जो होता था तो उसको किबला का नाम दिया जाता था, जहां पे उसका पेडिस्टल रखा जाता था। The pedestal on which Shahjahan throne was placed was frequently described as qibla. क्या है किबला? The direction faced by Muslim at prayers, ताकि राजा अपने आप को आ, क्या कर सके, मतलब अपने आप को भगवान की उपाधि दे सके, अल्लाह की उपाधि दे सके, तो वो चीज थी। तो वो पूरा जन्नत वाला क्या कह सकते हैं, फील देने की कोशिश कर रहा था। कहां पे? अपने फोर्ट में। क्या होता है, the idea of the king and as a representative of God on earth was suggested by these architectural features, ठीक है। तो ये आर्किटेक्चरल फीचर्स के द्वारा राजा यही बताना चाहता था। और अगली इंपॉर्टेंट चीज जो राजा ने बताई तो वो ये बताई है कि ये सब कुछ एकदम जन्नत की तरह है, तो इसीलिए मतलब ये इमेज कंस्ट्रक्ट करना चाह रहा था, वो अपने आप को भगवान बताना चाह रहा था, ठीक है। आगे क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो how did how did the Mughal court suggested that everyone, the rich and the poor, the powerful and the weak, received justice equally from the emperor. अब आप मुझे बताओ कि मुगल कोर्ट, मुगल कोर्ट जो था वो मुगल कोर्ट ही अपने आप में ये मैसेज कैसे पहुंचा रहा था? तो शाहजहां के टाइम पे की अगर हम बात करें तो शाहजहां ने इस तरह से कंस्ट्रक्ट करवाया चीजों को कि मैसेज अपने आप ये पहुंच जाए। क्या मैसेज पहुंच जाए अपने आप? कि ये जो कोर्ट है, ये कोर्ट के अंदर सारी चीजें हैं। कोर्ट के अंदर सारी चीजें मतलब क्या है कि ये कोर्ट के अंदर आपको जस्टिस मिल ही जाएगा। आप आ गए ना एक बार, बस जस्टिस मिल जाएगा आपको। तो यहां पे क्या है, the Mughal court suggest that everyone, the rich and the poor, the powerful and the weak, received justice equally from the emperor in the following ways. किस तरह से? तो the connection between royal justice and the imperial court was emphasized by Shahjahan in the newly constructed court in Red Fort in Delhi. जब नया कोर्ट बनाया उन्होंने रेड फोर्ट दिल्ली में, तो उन्हें रॉयल जस्टिस और इंपीरियल इंपीरियल कोर्ट, मतलब कि यहां जो न्याय मिलेगा वो सर्वोच्च न्याय होगा, न्यायालय जो है इंपीरियल कोर्ट है, सबसे ऊपर कोर्ट है, इस मैसेज को पहुंचाने की कोशिश करी। कैसे पहुंचाया? तो behind the emperor Shahjahan throne was a series of petra dura inlays that that depicted the legendary god Orpheus playing the lute. It was believed that Orpheus music could calm uh, uh, ferocious beast until they coexisted together peacefully. तो अब जैसे क्या है कि जो ऑर्फस की पेट्रा ड्यूरा बनाई गई थी तो उसके थ्रू मैसेज पहुंचाया गया क्या कि ऑरेफस क्या करता, मैंने बताया था आपको, अपनी ल्यूट बजा के सबको क्या कर सकता था, शांत कर सकता था। भयंकर से भयंकर बीस्ट जो रहेगा, जानवर रहेगा, उसे भी क्या कर सकता वो वो शांत कर देगा। को एग्जिस्ट टुगेदर पीसफुली, मतलब जब तक सभी वो दूसरे जानवरों के साथ में पीसफुली नहीं रहेगा तब तक क्या है, ऑरेफस उसे कंट्रोल में कर सकता है। तो वो पेट्रा ड्यूरा बनाने के पीछे लॉजिक क्या था बताया था ना मैंने आपको। वो लॉजिक ये था कि the construction of Shahjahan audience hall, audience hall में वो Petra Dura aimed to communicate that the king's justice would treat the highest and high and low as equal, creating a world where all could live together in harmony. तो मतलब जैसे ऑरेफस की ल्यूट बजाने के बाद हार्मनी बन जाती है, तो वैसे ये बताया गया है कि राजा का जो दरबार है, ठीक है, शाहजहां का जो ऑडियंस हॉल है, वहां पे क्या होगा कि हर चीज को इक्वली ट्रीट किया जाएगा, सबको हार्मनी में रखा जाएगा। ये आइडिया सिंपल सा दिया गया, ठीक है। आगे देखो, अब ये लास्ट क्वेश्चन है। आप बोलोगे सर 9 और 10, तो 9 और 10 क्वेश्चन आप खुद देखो जरा, आप सेवंथ क्लास में आ गए हो। क्वेश्चन नंबर 9 और 10 जो है तो वो क्या है, वो ऐसे क्वेश्चन है जो आप खुद से कर सकते हो। एक में ये पूछा है क्या कि जो राजा राजेश्वरम टेंपल जो है, तो राजा राजेश्वरम टेंपल का वो जो शिखरा है, ठीक है, वो कैसे बनाया गया है, तो वो मतलब आज के समय में कैसे बनाएगा, बनाया जाएगा। अगर पहले तो हमने देखा कि एक इंक्लाइन पाथ बनाया था, तो आज के समय में क्या है, मॉडर्न मैकेनिकल मशीन्स वगैरह जो है, जैसे क्रेन्स वगैरह, तो उनकी मदद से बन जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 9 जो है, तो क्वेश्चन नंबर 9 को जरा पढ़ो और समझो और फिर मुझे बताना बनेगा कि नहीं आपसे, क्यों? क्योंकि ये ऐसी चीजें जो आपको खुद से करना होगी, ठीक है। तो वो, वो दो क्वेश्चन हम स्किप कर रहे हैं। अब यहां पे देखो क्वेश्चन नंबर 8 क्या है, तो what role, what role did the Yamuna play in the layout of Mughal city at Shahjahanabad. अब क्या होता है, शाहजहानाबाद आगरा से कहां जाते हैं, उठ के दिल्ली जाते हैं, नया सिटी नया फोर्ट वगैरह सब कुछ बनाते हैं शाहजहानाबाद। तो वहां पे यमुना ने क्या रोल प्ले करा, ठीक है। यमुना क्योंकि आगरा में भी थी और यमुना दिल्ली में भी है, तो दोनों जगह जब यमुना है तो दोनों जगह यमुना को कैसे डिफरेंटली ट्रीट किया गया, ठीक है। तो the river Yamuna played a major role in the layout of new Mughal city at Shahjahanabad, fine. Shahjahan adapted the river front garden in the layout of Taj Mahal. तो ताजमहल में रिवर फ्रंट लेआउट था, ठीक। क्या होता है जिसमें हमने क्या देखा, the grandest architectural accomplishment of his reign Taj Mahal जो है, तो ताजमहल जो उसके समय का सबसे बड़ा आर्किटेक्चरल अचीवमेंट है, आज भी सबसे बड़ा आर्किटेक्चरल अचीवमेंट माना जाता है, वो सेवन वंडर्स ऑफ वर्ल्ड में आता है। तो वो क्या है, वो यमुना रिवर के साथ बनाया गया, मतलब यमुना रिवर के फ्रंट पे बनाया गया, ठीक है। तो वो वहां पे चीज हो गई है। बाकी but the same architectural design was not followed in the construction of Shahjahanabad. अब शाहजहानाबाद जहां बनाया है वहां से भी रिवर यमुना निकल रही है, लेकिन ठीक वैसी ही आर्किटेक्चरल स्टाइल शाहजहानाबाद में फॉलो नहीं की गई है, ठीक है। क्यों? क्योंकि Shahjahan developed this architecture form as a means to control access the nobles had to the river. यहां पे इसने क्या किया, यहां पे जैसे आप देखोगे तो मैं आपको एक एग्जांपल, एक विजुअल बता देता हूं फिर से एक बार कि ये रिवर है, तो आगरा में क्या हुआ था कि रिवर फ्रंट पे ऐसे उनके पार्क्स बना दिए गए थे, मतलब जगह दे दी गई थी कि आपको रिवर की एक्सेस मिल रही है। लेकिन बात करते हैं शाहजहानाबाद की, तो शाहजहानाबाद में क्या सिटी को इधर डेवलप कर दिया, राजा ने पूरा रिवर फ्रंट अपने लिए रख लिया और सिटी को इधर डेवलप किया था, बोला कि यहां पे घर बनाओ जाओ अपने चुपचाप, ठीक है। तो वो चीज है। तो दोनों में क्या है, ये जो सेम आर्किटेक्चरल डिजाइन की हम बात कर रहे हैं, ऊपर जो स्टाइल था रिवर फ्रंट पे देने का, ठीक है, रिवर फेसिंग फ्लैट नहीं दिए थे बाद में उनको, तो वही चीज है यहाँ पे, फाइन। तो Shahjahan developed the architectural form as a means to control the access the nobles had to the river. अब नोबल्स के पास में रिवर की एक्सेस नहीं है, सिर्फ कुछ ही नोबल्स जो क्या है स्पेशली फेवर्ड रहते थे, तो only the exceptionally favoured nobles like his Eldest son Dara Shikoh, जैसे दारा शिकोह को क्या थी, एक्सेस थी, तो were given access to the river. All others had to construct their homes in the city away from the river Yamuna. ठीक है, तो बाकी सबको क्या करना होगा कि रिवर से दूर अंदर सिटी में अपने घर बनाने होंगे बाकी सारे नोबल्स को। ये कंसेप्ट था पूरा कहां पे, ये कंसेप्ट था पूरा शाहजहानाबाद की सिटी में। और रिवर यमुना का कितना इंपॉर्टेंट रोल है कि आगरा में सब कुछ यमुना के किनारे था, यहां पे हम यमुना से दूर कर दिया। फाइन। अब इसी के साथ अल्टीमेटली हमारा चैप्टर जो है वो क्या होता है, पूरी तरह से कंप्लीट होता है। मतलब थ्योरी पार्ट पे भी और क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट पे भी चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हुआ। हमने सारी चीजें डिस्कस कर ली है। I hope you enjoyed it, सब कुछ समझ में आया है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. अब पूर्ण आहुति देते हैं, स्वाहा। ठीक है, तो चैप्टर हमारा कंप्लीट हुआ है। Next Video लेक्चर से नया चैप्टर, अगला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अ, तब तक आपको क्या करना है, तब तक आपको ये करना है कि आपको एक बार पूरी बुक रीड करना है। बुक रीडिंग इज मस्ट, आपको बुक जरूर पढ़ना है। ठीक है, मैंने आपने आपको कहानी सुना दी, आपने सुन ली, बड़े मजे आ गए। ठीक है, तो कहानी खत्म, पैसा हजम वाली कहानी नहीं है। यहां पे क्या है कि कहानी खत्म और पढ़ाई चालू, मतलब आपको एक बार बुक रीड जरूर करना है। फाइन, चलो तो मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.